किस तरफ पहले शुरुआत करेंगा मैं तो यह देखो प्यार महबत की बात से सुरू करूंगा और मुझे अलोग जी से बहुत प्यार है और मेरी बात भी मानते हैं, पिछले बार जब वो आए थे जीडियू से तो मैंने का आप जलदी भाजपा में जाने वाले हैं और वो चले गई अप है浪 भाट है यह केराँ सर अलोग जी यह कह रहे थी क्यों चले के व्या चले के क्या बात है मैंने कि यारब वोई जगे ऐसी है कैसी हर आदमी को पता होता है अपने कर्मों का बरना गंगा में भीड़ ऐसी थोड़ी होती है अच्छा है अलोग जी गहन विचार मुद्राम चलें मैं खोल देता हूं इसके कली युग में भाजपा का रामरा जी आया है पिटने को चूज एक डौन कर लीजिए पिटने को चूज एक डौन कर लीजिए दौन बहुत है बाजपा तुम चाहो तो अकेले अकेले भी पिट सकते हूं पिटने को चूज एक डौन कर लीजिए और धरती का निरीय प्राणी खुद को समझिए मांगते विकारी वाली टौन कर लीजिए आँ बहुत है कि आख बंद करो यहां कुछ नहीं देखना है बोल यह भी नहीं पूरा मौन कर लीजिए और जेल नहीं जाना है तो फटा पट बीजे पी जॉन कर लीजिए और यह एक ही जगह है यह कैसी कि घूटा लों की बैतरनी से पार लगाने वाला और यही सुरक्षा का बच्चा है प्यारे जान बचाने वाला आप तो खुद डॉक्टर हैं मैं वही कह रहा हूं कि अब थोड़ा इंका इलाज करते हैं यह सुदीब से बोलते हैं करने के लिए आपने भाई सब मैं एक खतम कर लूँ आपने कहा कि यहां पर आकर बिलकुल चुप हो जाई है है ना मुझे तो बोलने के लिए लाए गया है तो चुप भी नहीं आपने कहा एक डॉन चूस कर लीजिए आप देखिए देश भर में कितने डॉन चूस कर लिए हमारी पार्टी ने कहां से कहां चले गया उतर प्रदेश बिहार अब बिहार तो अगरवडा रहा है उसको भ अब बचना हो तो यहां आजाईए घूटाले वाले तो जपनी जगर पे जा रहे हैं जेल यहां कहां कोई आरा गोटाले वाला अब इसके आगे जंता को तैक करने दीजिए एक बेरोजगार की चंता आप भी कर लीजिए वह विचाए सचिन पाइलेट घूम रहे हैं राज उनको कम से कम एक छोटी मुटी रेवडी दे दे ते तो कम से कम इस लेवल पर ना आते वो मैं सुनाता हूं एक आरती सुना देता हूं तो नहीं घुरूली आरती गाते हैं हमारे भी कम होंगे तो पाइलट बोले जनाव आली गहलोत लेकर थाली किसकी उतारें देखो आरती हो मैया भाती वे रोधी उनने पारती उनका बयान है कि गहलो जी किसको ज़्यादा मान सम्मान देते हैं सौनिया जी को दे रहे हैं बसंद्रा जी को बेगाने अपने लगते हैं और अपने बेगाने जिसको छपन भोगते मिलने मिले न सूखे दाने याने मारें वो फूक करारी हो मैया जोत पेमारी दुश्मन से आरी बनता धारती हो मैया देखो ओतारें किसकी आरिश्वंचे गहलोजी ने भी कुछ कमी नहीं छोड़ रखी कभी कहें गदार निकमा कभी कहें कोरोना अर जादू गर पे किया है जाने कैसा जादू तोना है रोना मैडम उनको ना भाती रानी मा लागे साथी सी एम की कुरसी नहारती हो मैया देखो ओतारें किसकी आरिश्वंचे और आखरी देखेगा वो अब क्या करने जा रहे हैं कि जनसंग घर्ष करेंगे और अभी क्या बतलाएं क्या आगे वर्ष करेंगे जन्ता इतनी ना भोली भाली रोटी पलटने वाली कुरसी पलट के है तारती हो मैया देखो ओतारें किसकी आरिश्वंचे अगर कुछ युझा जाने दावा किया है। मत्रदेश के दीपक जोशी kई बढ़े नेता बड़े बाकि जा रहे हैं और जिस तरह जा रहे हैं मुझे क्या लग राए सुनियेगा बीजेपी के घर संकट आने वाले है, सब धीरे धीरे छोड़ के जाने वाले है, बीजेपी के घर संकट आने वाले है क्यों? कहते कि आए बाजपा तो हर जाई है, अपनों के लिए ही खाई है, बाहर वाले को मलाई है, अंदर वाले को खटाई है इसलिए राहुल के घर पे खाट बिचाने वाले है, सब धीरे धीरे छोड़ के जाने वाले है सब दीरे दीरे छोड़के जाने और यह सब वोता क्यों है बाजबा को भी देखना चाहिए सिंधिया पे आँख लगाए थे बंगाल में इड़ी फसाए थे अब आपके नेता बहके हैं तुमने उनके बहकाए थे तुमने उनके बहकाए थे जो बोया वो ही काटके खाने वाले हैं सब दीरे दीरे छोड़के और यहीं प्रणाम करणाटक की तस्वीर बता रही है चौभिस की तस्वीर लेगिन क्या ना कॉंग्रेस बहुत हो्ट होशियार हो गई साब कैसे होस्यार हो गई है बता रहों पंक्तिया, सुनना आब कि कॉंग्रेस गठबंधन का गोला देकर सब को भरमा रही है पीम तो बनाईगी अपना और मेहनत नितीश कुमार से करवा रही है और नितीश जी ने क्या कहा है मुझे पीम नहीं बनना तब पंक्तियां कहता हूं आनन लेना कौन सत्ता में आएगा नहीं आएगा ये तो किस्मत का लेखा है कुछ बनने के लिए कोशिश करना तो सुना था कुछ नहीं बनने के लिए मेहनत करना पहली बार देखा है पहली बार देखा है अरे बता रहे ना भी पटनायक जी ने इंट्रेस्ट नहीं दिखाया क्यों नहीं दिखाया होगा पंक्तियां सुनना कुछ लोग अपनी बात पे कायम रहने वालों पर विश्वास जताते हैं और अगली पंक्ति आ रही है बात पसंद आजा तो उठा लेना कुछ लोग अपनी बात पे कायम रहने वालों पर विश्वास जताते हैं सिमरन भी दो बार पलट पलट बोलने पर पलटी थी ये तो बिना बोले ही पलट जाते हैं पलट जाते हैं और कॉंग्रेस का शाही अंदाज कम नहीं हुआ आखिर दशकों शासन का स्वाद चखा हुआ है लोगों के घर घर जाके बतियाने के लिए पार्टी ने सीम रखा हुआ है पार्टी ने सीम रखा हुआ है लेकिन एक बात तो सिद्ध हो गई के महत्त्य कांग्षा पूरी हर एक नहीं हो सकती है जब तक अपना स्वार्थ सिद्ध नहों विपक्ष की पार्टीयां एक नहीं हो नितिश जी बन सकते हैं या नीगूदी मधे इस देष में प्रधान बंतरी बन सकता है यह भी बन सकते हैं अब भी बन सकते हैं यहाँ बैठे एक एक कवी बन सकते और मुझे समझ नहीं आता कि नितिश जी से इनको प्रॉब्लम क्यों हो रही है और आपने जैसा कहा कि पहली बार आप देख रहे हैं कि कोई बिर कुछ नहीं बनने के लिए महनत कर रहा है क्यों हमारे देश में लाखों लोगों ने अपनी जान दे दी ताकि आज हम लोग को ऐसे राज से हटाने के लिए जो बार-बार दबाए जा रहा है जहां पर अर्थवेवस्ता गिर रही है गरीबी बढ़ रही है बेरोजगारी बढ़ रही है जूटों की जुम्लों की बारेश हो रही है तो इसमें बुरा क्या है और आखिर में बात भूनोंगी श्री कृ कि इच्छा मत करो तो काफकारी ने रहा है कि अच्छा है कॉंग्रेस के लिए और राहूल गांधी जी के लिए एक लाइम पढ़ना चाहूंगी एक अकेला पार्थ खड़ा है एक अकेला पार्थ खड़ा है भारत वर्ष बचाने को एक अकेला पार्थ खड़ा है भारत वर्ष बचाने को सभी कौरव साथ खड़े हैं केवल उसे गिराने को वा क्या बाकि सब पांडवों के साथ है महाबारत आपने अच्छे से पड़ी नहीं लग मेरी भी सुन लीजिए भक्त दिन को कहें रात तो रात कहो तुम उनिसे बहस की तो पस्ताओगे जरूर कि शब्जी को कहें भात तो भात कहो तुम यह होता है चार राइना आपको उना रहे हैं राजस्थान की चुनाओं में क्या चलना है पाइलट गहलो उतना आपस में लड़ाई चलना है यह करा कौन रहा है केवल पाइलट नहीं है कई सारे से हो रहा है कई लोग है केवल पाइलट नहीं है कई सारे से हो रहा है फलाने हैं तो मुम्किन है इन्हीं नारे से हो रहा है यह राजस्थान का रायता यूही नहीं पहला यह सब चाड़क जी कई सारे से हो रहा है कि हाथ की उंगलियों को बांधनी थी मुठी जब मुठी नहीं बांधी बस अंगूटे ही दिखाए हूँ और प्रयोग देखना हाथ को ना सूज रहा हाथ और इसमें भी कई हाथ वालों ने ही हाथ आजुमाई है कांग्रेस के बीदे को ऐसे दिन आए है और पाइलट जी भी इसमें सही योग कर रहे हैं लास्ट में फसाने वाला नी बुले के आए तो अच्छा है और जो चिंता कर रहे है बाजपा के तरफ से अजय जी को चिंता नहीं मुझे भी ज्यादा चिंता नहीं है कि कांग्रेस के क्या करेगी क्या करेगी मैं फिर से वही बात कहता हूं कि कांग्रेस सच्छम है अपने आप में हार के लिए होता क्या है हर बार चुना जीत यह समोसा नहीं इडली न दोसा है कांग रेसियों ने कई बार भाजपाईयों को अपने ही हातों से लड़ू जीत का परोसा है और कयास तोड़ हवा मोड बयान वीर नया नेता उमीद है कि जरूर आपने पाला और पोसा है तैयार हो रहा होगा कोई इलेक्शन से ठीक पहले भाजपा जिताउ टाइप देगा वो बयान हमें पूरा यह भरोसा है यह तो फैक्ट है यह कई बयान ऐसे आ जाते हैं जो ऑपोजिशन या मतलब बीजेपी अपने साथ अपने फिवर मिले जाती है देखिए बयान तो दोनों तरफ से होते हैं ऐसा नहीं है कि भारतिय जंता पार्टी के नेता आप उनको भुना नहीं पते अब जूट को भुनाना तो जैसे अब धाली में चला प्रधान मंत्री जी ने इतना बड़ा जूट बोला कि सोनिया गांधी जी ने रैली में जाके एसे ऐसे कहा है कहीं पर वो वीडियो नहीं है मैं चैलेंज करती हूं और हर रोज हर टीवी चैनल पर जाके मैं बोलती हूं कि कोई तो वीडियो दिखा दो ट्वीड तो आपके इता इसमें लिखा था देखिए अब बयान की बात होरी है ना मोधी जी ने अब यहीं कहते जिनके सबसे बड़े भग्त हनुमान जी है उन्होंने बदला राम जी की उपर राजनीती करने का भी ले लिया करनाटक से शुरुवात हो गई है ऐसी पूरा देश भी एक एक करके सारे प्रदेश हमाई पास आएगा और सरकार भी सेंटर में ये तो बस जाकी है आने वाली आ प्रियंका जीने कहा मुझे लगता है दादी की तरह मुझे भी बड़ी जिम्मेवारी मिलने वाली है लगता है लोगोंने मान लिया कि राहूल गांधी पासार चुनाग नहीं लड़पाएंगे अयोग हो जाएगे इसलिए देश इंतसार करेगा राहूल कि आंधी का यहार जीत तो होती रहती है, मुझे पता है, पहले कांगरे जीतेगी, फिर सरकार आपकी बनेगी, यह तिम्हों भी जामता है, इस बात पर एक बात कहूंगा, कि 2018 में सबसे बड़े दल में हम उभड़े थे, चाहे करनाटका हो, महारास्ट्रा हो, 104 भारती जंता पार्टी के आए थ कौन कितना फिरी दे रहा है, अभी क्या है, हजार रुपे दे रही थी बाज़पा सरकार यहां पर, मद्द बर्देश में, कांगरेस करी हम 1500 देंगे, कोई वहां पर भी यही हुआ, करनाटक में भी यही हुआ, बाज़पा कुछ दे रही थी, उनके हम और ज़्यादा दें स्कूटी लैप टॉप गैस भी मिलेगी मुफ्त लंबी होती जाती है लिष्ट ना सिमटती है यह लंबी होती जाती है लिष्ट ना सिमटती और बोट बैंक खिसका तो भटने लगी है चाहती बोट बैंक खिसका तो भटने लगी है चाहती चाहती नहीं भटती तो यह सोगात नहीं भटती हाँ बात है यह थाली लोटा बजाए मन की भी बात सुनी थाली लोटा खूब बजाए मन की भी बात सुनी फिर भी यह सोतन महंगाई नहीं गटती हाँ फिर भी यह सोतन महंगाई नहीं गटती और जनता भी तो लाल ची गरल फ्रेंड हो चुकी है जनता भी तो लाल ची गरल फ्रेंड हो चुकी है बीना गिफ्ट दिये अब यह भी नहीं पटती के मुफ्त खोर तुम्हें हमें बना कर ऐसे न भरमाओ और यह चुनाव जयाद है प्यारे इससे हमें बचाओ आपके फ्री और दूसरों के फ्री में फर्क है देखिए सबसे पहली बात कि फ्री रेवडी कल्चर हमारा नहीं है इंपावर्मेंट का कल्चर है हमारा आज की तारीक में अगर असी करोड लोगों को पिछले तीन साल से अनाज दिया जा रहा है पांच किलो तो वह इसलिए नहीं कि उस अनाज की उनको जरुरत है वो इसलिए कि उनको एक मजबूत एक संबल मिले कि आपके पीछे सरकार खड़ी है कोरोना हुआ तीन महीने लोग हर चीज बंद रहा फर्स्ट वेव में सेकेंड वेव में फिर तीन महीने बंद रहा इमाजिन कि यह वो रेडी पट्री वाला जो घूम रहा है वो क्या खात है वो उसको खाना खर्चा कैसे चलता होगा उसको मने continue क्या तो यह free नहीं है बस सरकार का संबल है पांच किलो में कोई अमीर नहीं बन जाता है घर अगर हम दे रहे हैं बेघरों को अभी तक सवाचार करोड़ घर दे चुके हैं पूरे देश भर में औरतों के नाम से registry हो र पूशना करते हैं कि यह 3,000 रुप्य भत्ता देंगे बेरोजगारी भत्ता किस बात का भत्ता भई अगर हमारी नीतिया इतनी खराब होती नौ साल से देश बरबाद हो गया था लोगतंत्र खतम हो गया था मीडिया गोदी मीडिया हो गई थी जैसा ही लोग कहते हैं अगर जिनी के इसाब से चले तो भाईया पांचनी अर्थवेवस्था कैसे बनके जर्मनी को पीछे हाचार के कैसे बन गया है एवडिया रिकॉर्ड हमारे हां कैसे आ गया जरा बताइए तो आज तक हम एक बंदूक नहीं बनाते थे आज हम AK-47 कैसे बना रहे है आज हम यह सवाल है कवियों निकालिए इसको हवाई फाहर को आगे ले जाते हैं अगर जूट बोलना पाप है तो आत्म विश्वास से जूट बोलना मोदी नीती है अब यह कह रहे हैं कि यहां पर आपने फ्री की बात करी इनको बड़ा दुख था यह भूल जाते हैं प्रदान मं को जरूद भी नहीं है उनके घर पर और यह च Mystery पहुंचाने का काम किया उनके घर पे अलग अलग फ्रीवी से पहुंचाने का काम किया और वादों में भी बड़ी बातrahantic आपको कहां समझ आएगा जी बेरोजगारी आप लोगों ने बेरोजगारी का बजार तो लगा दिया है करनाटक में बोल रहे थे कि यहां पे सब के पास रोजगार है रोजगार है दो दिन पहले की खबर है बेंगलूरू में कॉगनिजिंट कंपणी ने 36 लोगों को बेरोजगार कर दिया तो बेरोजगा के दम कम हो जाएंगे इतनी फैक्टरी लग गई ये हो गई लेकिन नौकरी के लिए तो लोग आज भी घूम रहे हैं दो करोड नौकरी देने का वादा था आज तक आप हिसाब नहीं दे पाए आप ही के लोग पार्लेमेंट में जवाब देते हैं कि नहीं दी गई फिर बोलो उस पार्टी के जो राष्ट्री अध्यक्ष हैं आदर्णी नितिश कुमार जी इस समय वो अच्छा अभी ललन सिंग जी के जो पार्टी है आपके मुख मंत्री जो रहे वो अभी भुबनेश्वर गए नवीन पतनाइक जी इसको मनाने के लिए कि वही एक प्रधान मंत्री केंडिडेट में भी हूँ इसमें भी पे जा गौर लगाया किदिएगा जोंकि बहुत सारे गूम रहे हैं नवीन जी ने क्या संदेश दिया नितिश जी को वो सुनिएगा पतना और भुबनेश्वर प्रतीक हैं के पतना से मैं नहीं पतना ओय हतना तो आप समर्चन बढ़ पतना से मैं नहीं पतना ओय हतना चल हतना पतना यक नहीं रपतना ओय पतना ओय पतना हम मोदी के कायल हैं मत समझो हम पागल हैं यार आसा नहीं ने पतना पतना से नहीं मैं पतना ओय हतना चल हतना पतना से मैं नहीं पतना ओय हतना चल हतना पतना से मैं नहीं पतना ओय पतना कि यारी की सवारी मेरी गारी में न कर बेकार लटकना गठ बंधन की राह में घट नहीं जाए दुर घटना अभी दूर बहुत है दिली मत उड़वा लेना खिली तुम्हारा काम है पलटना नवीन जी ने कहा कि ये अपने बिहार भवन के लिए जमीन खोजने आये हैं अब मुझे ये नहीं पता कि वो बिहार भवन के लिए जमीन खोजने आये थे अपनी जमीन तरसने के लिए आये आए हैं जमीन को तलाशने तो प्लीज करें कोई खट पटना, नाच नहीं जाने और आंगन भी तेड़ा हो तो काहे का मटकना, अरे नाच नहीं जाने और आंगन भी तेड़ा हो तो काहे का मटकना, हम तो एग्नूर करेंगे, फो कतना शोर करेंगे, कतक वालों से ना अतक ना पतना से मैं नहीं पतना, वे पतना, पतना यक नहीं रह पतना. देखे हमारा स्टांड बिल्कुल फ्लियर है, कॉंग्रेस पार्टी हर उस पार्टी के साथ लड़ेगी जो देश के लिए सबसे पहले लड़ेगे, जो देश में अभी अत्याचार हो रहा है तो देश में भ्रहष्टाचार हो रहा है इस बात पर मैं भी कुछ लिखके लाईू कि आज देश की स्थिती क्या है जूटी योजनाओं के नाम पर माया जाल बुना जा रहा है बेरुजगारी के बजार का मुनाफा बढ़ता जा रहा है महंगाई के दलदल में आम इंसान फस्ता जा रहा है सत्ता की लालश के चक्कर में सरकार का रुप्य से भी जादा इमान गिरता जा रहा है देश की अर्थफ्यवस्था का काम तमाम है, मुद्दों की बात दूर, जुम्लों का आलम सरयाम है, धरम के नाम पर शोर सुभा शाम है, बेरुजगारी, ब्रश्टाचार है हर जगा, बड़ी बातों का ताम जाम है, तो इन मुद्दों को मद्दे नजर रखते वे जो साथ मिलकर देश को सबसे पहले रखकर देश की जनता को सबसे पहले आगे रखकर साथ मिलकर लड़ना चाहेगा उन सबका स्वागत है और जो मोदी सरकार जो बार बार कहा जाता है कि हमें मोदी जी से नफरत है हमें किसी से सभय तरफ नहीं हमें किसी से problem निया हमें प्यार सिर्फ की जन्ता से है और उनका रखा। रहे हैं को देश की जन्ता को हित और इन मुद्दो के खिलाफ जो लड़ेगा उनके साथ हम मिलकर सरकार के लिए लड़ेंगे अ अ दो, काम, बँगड़ जाएं, सुनिए, चाप सभीभी पक्षी एक हुए है, इनकी मीटिंग से डरीो, अगले बंग्दी! सभीभी पक्षी एक हुए है, इनकी मीटिंग से डरीो यह मिलके बहुमत पालेंगे, तुम देखते रहियो ये मिलके वहमत पालेंगे तुम देखते रहें अखलेस का गुसा भारी है हर दल से मिलना जारी है पटना वाले बाबुजी की पटना एक से भी यारी है NCP की शिव सेना से मिलकर अच्छी तैयारी है प्लानिंग रेडी अब सारी है गठ बंदन लगता भारी है और जिसको समझ रहे हो धुलमुल ऐसे राहुल से डरियो ये मिलके वहमत पालेंगे तुम देखते रहें ये मिलके वहमत आंध्रा मेरे ड केसी यार तूफान बनाए बैठे हैं चेन नई वाले स्टालिन जी लुंगी को उठाए बैठे हैं इडी के सताए बैठे हैं सब शक्ति जुटाए बैठे हैं और यह पंग्दी कम कर देना छमता ऐसी माया ममता से डरियो ये मिलके वहमत पालेंगे तुम देखते रहें इसका इलाज है कुछ सर आपके बैठे हैं इडी के सताएं सारे बहुमत क्या हुआ है क्या कि मिलके बना लेंगे सब खालेंगे आप चुदाव में जाते हैं और उसके बाद लड़ते हैं किस मामले में लडियेगा क्या बोलके लड़ी गया हां जी हम रिष्टा चार कर रहे थे इन्होंने इडी हमारे पीछे लगा दी इसले में बहुमत दे दो आप आप दो तीन बाते देखो जहां पर बैठें उससे ठीक 10 किलोमेटर दूर दिली शुरू हो जाता है हां म했는데 कसम खाते हैं जी दो रूम सें यदा के अ कमरे में नहीं रहेंगे जी घंडिया-जण करपशण हैं रेविलुशंट के पाटि हम निखले हैं जन में पैदा हैं करप्शन और छाथि पे कि अन्ना की कमाई खाने वाले आज एक वहीं को तर करोड़ के बग़ रहे हैं कंग्रेस ने बोला तो कॉंग्रेस सब्सक्राइब करोड़ा का इस देश में इंस्पिरेशन सब्सक्राइब के लिए गलतकारण में रही है इसमें राजस्थान पर सबकी नजर है सचिन पाइलेट अशोक गहलोत के बीच में खीचा तानी चल रही है सचिन जी ने अपना एक मोर्चा खोल लिया है अब कविता सुनिया आनन लीजिए कि लगता है अपने लिए कुरसी का रास्ता खोज करके मानेंगे एक सचिन वो हैं जो ओपनिंग करते थे एक ये हैं जो कांगरेस का दफ्तर क्लोज करके मानेंगे और अभी एक बयान उन्होंने दिया है कि मेरे नेता जो है वो राहुल सुनिया गांदी है तब सुनिएगा ये बयान सुनकर खड़गे जी सोचते होंगे कि जान बूज कर मुझे चिड़ाया है क्या अगर नेता राहुल सोनिया ही है तो मुझे एकजीट पोल के फोटो के लिए द्यक्स बनाया है क्या और एक मजे की पंग्ति आलोक सर दाली बजाईएगा आप इस पे बनाया है क्या शायद दोनो नेता अशोक जी सची नहीं शायद दोनों नेता बीजेपी से प्रभावित होकर मचल रहे हैं दोनों एक दूसरे के लिए ना खाऊंगा ना खाने दूंगा की थेयोरी पे चल रहे हैं ना खाऊंगा ना खाने दूंगा की थेयोरी पे चल रहे हैं इस तरह तो बना बनाया प्रेस्टीज खो जाएगा ऐसे आपसी संघर्ष से विकास का तो पता नहीं पर सत्ता वापसी के सपने का ना सो जाएगा ना सो जाएगा और राजस्थान में चुनाओ है आप सोचेंगे की विरोधियों के चक्के छुडा देंगे पर गहलोजी जादूगर हैं उन्हें अपना पत्ता साप होने का शक भी हुआ तो पार्टी का कबूतर बनाके उडा देंगे जो परिवर्तन चा रहा वो जनता बहुत गुनी होगी सोच समझ के लोगों ने अपनी सरकार चुनी होगी आप सोच रहे करनाटक ने क्यों कांग्रेश को जिता दिया क्योंकि वहां के लोगों ने साइद मन की बात सुनी होगी चार पंक्तिया आपका और सुना रहा हूँ बीजेपी की खिड़की और बंद किया है फाटक को जनता ने इग्नोर किया भक्तों के हर नाटक को बहुत रहे लिया कि तुमने जोक दिया सब ताकत को फिर भी बोलो कैसे तुम हार गए करनाटक बहुत बाद बताई को अच्छा आजए वैसे परिणाम को लेकर जो भी चुनावी राजनिती में होता है तो हार जीत लगे जती है अटल जी की यह कविता है ना हार में ना जीत में किंचित नहीं भैवीत में संगर्षपत पे जो मिला ये भी सही वो भी सही इसे हम तो संग बच्छत हैं पिछले बार भी करनाठ कान नहीं लोगों ने मिलके सब्सक्राइब अलोग जी अभी यूपी में एक स्टेटमेंट आया सफार सरकार से शिवपाल सिंग जी का चाचा जी का कि यूपी में जो मंत्री है ना उनकी इतनी भी हैसियत नहीं कि बाबु ये चपरासी क तो मुझे एकदम से उनके कारेकाल में चाचा जी की सक्तियों का एहसास हुआ मैंने देखी बड़े करीब से देखी उनके पास इतनी सक्तियां थी कि अकेले नहीं समलती थी उनके कई बतीजे समालते थे जितने भी यूवा नेता सब उनको सगा चाचा बताते थे खुद को बतीजा बताते हैं अब ऐसे ही दो बतीजे आपस में टकराए एक चौराये पे मिले उनके बीच में क्या बात्ची दो ही सुनिए कि तीन लड़कों को जब पुलिस ने रोका तब एक बोला आज तेरी आफ़त ही आई है ये है असनी शक्ति पुलिस वाले को अड़का दिया तीन लड़कों को जब पुलिस ने रोका तब एक बोला आज तेरी आफ़त ही आई है चाचा जी का हूँ सगा बतीजा जानता नहीं क्या बाइक भी ये खुद चाचा नहीं दिलवाई है तो पुलिस वाला बोला चल साइड में लगा ले बाई जानता हूँ तूने सारी बा पुलिस वाला बाई तो नहीं को जाता हूँ चोटा सुनिए कई बार गटबंदन बने और हर बार फेल हो जाते हैं जैसे आजकल क्या होता ना IPL पर टीम बनती हैं ऐसे हम कई लोग बनाते हैं उसमें प्लेयर और कैप्टन चुनते हैं लेकिन कोई जीता नहीं जानकारी में तो कोई नहीं जीतता ऐसे ही कई बार हुआ सुनिए बुआ बबुआ नहीं चलते यूथ आइकन नहीं चलता भाजपा के आगे कोई बिगटबंधन नहीं चलता बनाते हैं यह हर सीजन में टीम आईपी एलसी पर कभी प्लेयर नहीं चलते कभी कैप्टन नहीं चलता कभी प्लेयर अब प्लेयर और कैप्टन हम भी टीम बदल सें जल्दी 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 यह सब बॉस्टिं में जा रहा है ते घृत है ठारी बाते हुँ ही लेकिन करनाटक चूनाब ने बता दिया किया जनता का क्या देश का क्या मूड़् है 24 का इशारह है कि सुनो सुनो BJP वालो हाँ हाँ सुनो सुनो BJP वालो चाहे जितना जोड लगा लो सबसे आगे होंगे राहुल गांधी अरे हमने कहा है तुम भी सुनो हमने सहा है तुम भी सुनो के 24 एलेक्षन का केवल इशारा है समझो ना कमजो अच्छा इतनी जल्दी पलट आपने किसी को देखा है के 24 एलेक्षन का केवल इशारा है समझो ना कमजोर है दो दिन की सत्ता से इतने ना फूलो तुम अपने रहे दौर है लोट कर आये थे लोट कर फिर से आएंगे अब ये कर नाटका से ही करके दिखाएंगे तब भी कहा था अब भी सुनो अरे सुनो सुनो भी जेती वालो चाहे जितना जोड लगा लो सबसे आगे होंगे राहुल के सबसे पुराने हैं दलोक शाही के यूही बेखरते नहीं तबते नहीं आच मैं जो कभी सोने जैसे निखरते नहीं ना डरे थे कभी आगे भी डर न पाएंगे वक्त की आच से हम तब के निखरते जाएंगे तब भी कहा था अब भी सुनो तो यह पॉजिटिविटी कॉंग्रेस के अंदर है जो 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 तो लगाया काफी लगाना भी चाहिए मताब मान रहे कि पहले जोर ही नहीं लगाते थे अब लगाने लगे लेकिन वो जो अब जो उस जोर का ये इस बार वैसा रिजल्ट क्यों नहीं देखी ऐसा है कि पिछले बार भी मैंने कहा कि सबसे बड़ी पार्टी हम लोग बने थे लेकिन सरकार इन लोग ने बना ली उसके एक साल के बाद लोग सभा चुना हुए हमारा 38 परसेंट से वोट चला गया 51 परसेंट 28 में से 26 हम ले गए बाकी जो राज्य में रिजल्ट आता है फिर वो पलड़ जाता है लोग सभा वे एसके उपर कुछ नि बह लूआए क्योंके ज्यूचीzh वोनीनी है उस मÏ इनकी सरकार बननी नहीं है नेगेटिव बातर करनी नहीं इस जो चीज होनी नहीं है, सब के पता है कि सरकार हमारी बन रही है, इनको थोड़ा सार उम्मीद थी कि शायद इनकी बन जाएगी, जो मैं बात पर क्लियर हूँ, जब जो चीज होनी नहीं है, उस पर बात पर चर्चाई क्या करने हैं, यह लपेटे में नेता जी कारकरम है, और आप परताब फोझदार से उत्तर पुंच्छे के निकाय चुनावों के परिणाम सुनी को शाय किल-किल रहे गई पर किल-किल बहुत है, किल अट गई कि साय किल-किल सपापे रह गई योगी जी, निकाल साय किल की साही ले गई साइकल की किलकिल सपा पर रह गई योगी जी निकाल साइकल की साइ ले गई और उसके हैंडल पर तांगा है कमंडल मित्र और उसके हैंडल पर तांगा है कमंडल केरियर पर बिठा के बावा गाय ले गए आ पाजी वावid का हैंड पंप हाती हाथ हात्मलते रहे रहा हाताओ हात्मलते रहे जूरजार जीत करके बावा ले गए जोरदार जीत करके बाई बाई ले गए और लगता है चौबीस में ऐसे ही जीतेंगे यह जैसे अब जीत करके निकाहे ले गए यह चंद भी मुझसे चिड कर बोला बंद करो यह लिखना और जिन पर लिखते उनका खुद ही बंद हो गया देखना अभी पीछे क्या हुआ आपने देखा होगा कि बीजेपी के बहुत सारे भाशन आपको सुनने को मिले होंगे उनको जरा ध्यान से उसकी समीक्षा कीजिए तो आप क्या पाएंगे बीजेपी के भाशनों में क्या होता है वही कवीता सुनना आप बीजेपी के भाशन में क्या होता है इतिहास की बात विपक्ष पर आरोप बयानों पर हाई हाई खुशहाली का वादा जैसे कोई चिप्स का पैकेट हो काम की चीज कम और हवा सबसे ज़्यादा हाँ हवा सबसे ज़्यादा ठीक है राजनीती है गर्म तवे पर दो रोटियां फाल्तू भी सेक लीजिए सस्ते डाटा की चर्चा तो हो गई अब महंगा दूद तेल आटा भी देख लीजिए पर फुरसत कहां होगी जीत के तरीके खोजने में लगे होंगे 24 वाले चुनाओं के लिए राइमिंग वर्ड्स वाले नए नारे सोचने में लगे होंगे क्योंकि अच्छे दिनों वाली गठरी अब खोल नहीं सकते और अगली पंक्ती लोजिकल लग जाए तो एक बार दोरदार ताली बजाना क्योंकि अच्छे दिनों वाली गठरी अब खोल नहीं सकते और पुराने नारों में से एक भी नारा दो बारा बोल नहीं सकते यह मरिया है बहुत अच्छे दो बारा बोल नहीं सकते हैं और रहा सवाल बार-बार क्या कहते हैं तो जनता हमको क्यों जिता रही है तो हम कैसे जीत रहे हैं तो उस पे कहता हूं रहा सवाल बार-बार जीतने का तो कमल कोई अपने आप नहीं खिल रहा है बस कोई विकल्प तैयार होने तक टेंप्रोरी ब कल्प ही नहीं है अब आपने जीरो कर दी है यार कॉंगरेस पार्टी सारे विपक्ष को इसी दुखरते आगरेस वाले हैं यहीं करते खुछ एक नारा ऐसा है ना जिसको आप भी मरते वक्त तक लेते जाएंगे और मैं भी मरते वक्त लेके जाऊंगा ऑव नारा दूबारा क् जै श्रीराम जै बजरंग लिए चौबिस पे जो नजर है ना जनता बहुत समस्दार है और जनता आजकल यही गाना गा रही है रब ने भी खूब जोड़ी बनाई है जनाब मोदी भिला जबाब है योगी भिला जबाब और देखो सत्ता के बन के रोगी हर बार हार भोगी मुश्किल बहुत ही होगी मोदी के बाद योगी और कांग्रेश क्या किये अपनी सुना ना पाए मुद्दे भुना ना पाए जब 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 जुबान भटकी मोदी से खाई पटकी इसलिए 24 का पल खिलेगा भगवे का दल खिलेगा भारत अटल खिलेगा फिर से कमल खिलेगा और ये जो ना गठ बंधन गठ बंधनों के मुख से हाए गठ बंधनों के मुख से हट जाएंगे नकाब मोदी भीला जवाब है योगी भीला जवाब और यही प्रणाम हुआ कि उत्तर पुदेश में निकाय चुनाओ योगी जी जीत गई और उसके बात क्या हुआ? सुनो विपक्षी अब जिद छोड़ो सुनो विपक्षी अब जिद छोड़ो मालो मेरी बात यूपी की जनता है योगी बाबा के साथ कब से बीमार बैठा हाती बेचैन है अपने पहियों में उलजी साइकिल की चैन है अब केवल कोस ना ही इन सब का काम है जनता के होटों पे तो जैजैश्रीराम है राहुल जी भी घुम रहे है अरे राहुल जी भी घुम रहे है लेकर खाली हाथ यूपी की जनता है योगी बाबा के साथ तो बाबा करते क्या है होता इलाज अब तो गुंडों का रोज है बाबा के पास में हर दम बुल्डो जर्डोज है और तुमके वल माफिया के मरने पे चीख लो कैसे सरकार चलाते बाबा से सीख लो चौबिस में फिर करेगी जनता और चौबिस में फिर करेगी जनता वोटों की बरसात यूपी की जनता है योगी बाबा के साथ बाबा धन्यवाद शुक्रिया थैंकि की स्टंपिंग के चांस हैं सम्हाल कर खेलिएगा लांगी नहीं जाए ऐसी क्रीज की जरूरत है निचले और सीर्स नेत्रत्य के बीच अब संबाद वाले किसी ब्रिज की जरूरत है करना स्टोर सीखो अपने नेताओं को गैरों से भी जादा अब निज की जरूरत है बोशिंग मशीन के भरोसे मत बैठो अब 24 में बाजपा को फिरिज की जरूरत है 24 में बाजपा को फिरिज की जरूरत है सर आखरी मुक्तक मैं सुना रहा हूं इतनी देर से करनाटक करनाटक न हो गया जिसे ब्रह्मांड जीत लिया हो तुम कुछ नहीं है उत्तर प्रदेश ही प्रधान मंत्रित है करता है असी लोग सबाह है यूपी में कांग्रेश का ना पूछो किस पार गए हैं आये थे चौ सोथे नंबर पे वैसे ही इस बार गए हैं यह कंडीशन है इनकी मत पूछो तो अच्छा है कल रात में सपना देखा था उसमें भी आर गए कर्nantक पर क्यों चर्चा हो रही है क्यूंकि जैसा मैं ने कहा था संकट मोचन का अपमान किया बजरंग बली जी का अपमान किया कर्naक में सब्रमा रा मुं कि यूपी का फुल फॉर्म भूल गया आप प्यारेंगे लोग सवाजी तेंगे लिए राम भगवान का अपमान किया तो एक वेक्टी अमेठी से वाइनाट पहुंच गया बजरंग बली का तपमान इनुन बजरंग दल के साथ जोड़ के किया जो मान सीकता हिंदू विरोधी आप और मैरी बात भी मानते हैं पिछले बार जब वो आय थे जे-डी-उ से तो मैंने का आप जल्दी बाजबा में जाने वाले और वो चले गई कि या या बाद है कैसी हर आदमी को पता होता है अपने करमों का बरना गंगा में भीड़ ऐसी थोड़ी होती है अच्छा है अलोग जी गहन विचार मुद्राम चलेंगे मैं खोल देता हूं इसके कल यूग में भाजपा का रामरा जी आया है पिटने को चूज एक डॉन कर लीजिए पिटने को चूज एक डॉन कर लीजिए और धरती का निरीय प्राणी खुद को समझिए मांगते विकारी वाली टॉन कर लीजिए कर दो आंग बंद करो यहां कुछ नहीं देखना है आख बंद करो यहां कुछ नहीं देखना है बोल ये भी नहीं पूरा मौन कर लीजिए और जान भी बचानी आए और जेल नहीं जाना है तो फटापट बीजेपी जॉन कर लीजिए यह जगे है यह कैसी के घूटा लो की बैतरनी से पार लगाने वाला गोटा लो की बैतरनी से पार लगाने वाला यह पार लगाने वाला और यही सुरक्षा का बच्छा है प्यारे जान बचाने वाला आप तो खुद डॉक्टर हैं मैं वहीं कह रहा हूं कि अब थुड़ा इंका इलाज करते हैं यह सुदीब से बोलते हैं करने के लिए आपने भाई सब मैं एक खतम कर लूँ आपने कहा कि यहां पर आकर बिलकुल चुप हो जाई है है ना मुझे तो बोलने के लिए लाए गया है तो चुब भी नहीं आपने कहा एक डॉन चूज कर लीजिए आप देखिए देश भर में कितने डॉन चूज कर लिए हमारी पाटी ने कहां से कहां चले गए उत्तर प्रदेश बिहार अब बिहार तो अगरवडा रहा है उस को यारा घुटाले वाला अब इसके आगे जंता को टैक करने दीजिये एक बेरोजगार की चंता आप भी कर लीजिए विचाय सचिन पाइलेट घूम रहे हैं राजस्थान में तमाम रेवरी कल्चर की बात हुई तमाम रेवरी कल्चर की हमारे यहां तो मंदिर में पूजा करते हैं आरती होती है उसके बार प्रशाद चड़ाते हैं रेवरी उनको कम से कम एक चोटी मुटी रेवरी दे देते तो कम से कम इस लेवल पर ना आते हूं मैं सुनाता हूँ एक आर्ती सुना देता हूँ आर्ती गाते हैं पाप अमारे भी कम होंगे तो हो पाइलट बोले जनावे आली गहलोत लेकर थाली किसकी उतारें देखो आर्ती ओ मैया भाती वे रोधी उने पारें उनका बयान है कि गहलो जी किसको ज़्यादा मान सम्मान देते हैं सौनिया जी को दे रहे हैं अब सुन्द्रा जी को बेगाने अपने लगते हैं और अपने बेगाने जिसको छपन भोगते मिलने मिले न सूखे दाने जिसको छपन भोग थे मिलने मिले नसुके दाने याने मारें वो फूक करारी हो मैया जो तपे मारी दुश्मन से आरी बनता धारती हो मैया देखो ओतारें किसकी आरिश्मन गैलो जी ने भी कुछ कमी नहीं छोड़ रखी के कभी कहें गदार निकमा कभी कहें को रोना अर जादू घर पे किया है जाने कैसा जादू तो ना है रोना मैडम उनको नाभाती रानी मा लागे साथी सी एम की कुरसी निहारती ओ मैया देखो उतारें किसकी यारती और आखरी देखिएगा वो अब क्या करने जा रहे हैं कि जनसंग घर्ष करेंगे और अभी क्या बतलाएं क्या आगे वर्ष करेंगे जन्ता इतनी नाभोली भाली रोटी पलटने वाली रोटी पलटने वाली कुरसी पलट के है तारती ओ मैया देखो उतारें किसकी यारती बोल सेरा बाली मैया की आलोग जी सर कांग्रेस के एक नेता ने दावा किया है कि भाजपा के कई नेता संपर्क में है और जैसे मद्द परदेश के दीपक जोसी कई-कई बड़े नेता बड़े भाजपा के जा रहे हैं और जिस तरह जा रहे हैं मुझे क्या लग रहा है सुनिएगा बीजेपी के घर संकट आने वाले है सब धीरे धीरे छोड़ के जाने वाले है बीजेपी के घर संकट आने वाले है क्यों? क्या आते क्या आएं भाजपा तो हर जाई है अपनों के लिए ही खाई है बाहर वाले को मलाई है अंदर वाले को खटाई है इसलिए राहुल के घर पे खाट बिछाने वाले है सब धीरे धीरे छोड़ के जाने वाले हैं सब धीरे धीरे छोड़ के जाने और ये सब होता क्यों है बाजबा को भी देखना चाहिए सिंधिया पे आँख लगाए थे बंगाल में इडी फसाए थे अब आपके नेता बहके हैं तुमने उनके बहकाए थे तुमने उनके बहकाए थे जो बोया वो ही काटके खाने वाले हैं वह सब दीरे दीरे छोड़े और यही प्रणाम करनाटक की तस्वीर बता रही है 24 की तस्वीर लेगिन क्या है ना कॉंग्रेस बहुत हो सियर हो गई है है ऑप बतारों पंक्तिया सुन ना कि कॉंग्रेस गठबंधन का गोला देकर सब को भरमा रही है PM तो बनाएगी अपना और मेहनत नितीश कुमार से करवा रही है नितीश कुमार से करवा रही है और नितीश जी ने क्या कहा है मुझे PM नहीं बनना तब पंक्तियां कहता हूं आनद लेना कौन सत्ता में आएगा नहीं आएगा ये तो किसमत का लेखा है कुछ बनने के लिए कोशिश करना तो सुना था कुछ नहीं बनने के लिए मेहनत करना पहली बार देखा है पहली बार देखा है अरे बता रहे ना भी पटनायक जी ने इंट्रेस्ट नहीं दिखाया क्यों नहीं दिखाया होगा पंक्तियां सुनना कुछ लोग अपनी बात पे कायम रहने वालों पर विश्वास जताते हैं और अगली पंक्ती आ रही है बात पसंद आजा तो उठा लेना कुछ लोग अपनी बात पे कायम रहने वालों पर विश्वास जताते हैं सिमरन भी दो बार पलट पलट बोलने पर पलटी थी ये तो बिना बोले ही पलड जाते हैं और कॉंग्रेस का शाही अंदाज कम नहीं हुआ आखिर दशकों शासन का स्वाद चखा हुआ है लोगों के घर घर जाके बतियाने के लिए पार्टी ने सीम रखा हुआ है पार्टी ने सीम रखा हुआ है लेकिन एक बात तो सिद्ध हो गई के महत्व कांख्षा पूरी हर एक नहीं हो सकती है जब तक अपना स्वार्थ सिद्ध न हो विपक्ष की पार्टी यां एक नहीं हो नितिष जी पीएम बन सकते हैं यह नहीं देखिए इस देश में कोई भी प्रधानमंतरी बन सकता है यह भी बन सकते हैं यहां पर बैठे एक-एक कवी बन सकते हैं आपर बैठे बच्चे हैं कि यहाँ पर डिमोकरीसी है, वह है डिमोकरीसी जिसको यह दबाने की कोशिश कर रहे हैं। वह डिमोकरीसी जिसके साथ भारतिय जन्तापाटी खिलवाड कर रही है। और मुझे समझ नहीं आता कि नितिश जी से इतनी इनको प्राब्लोम क्यों हो रही हैं। और आपने जैसा कहा कि पहली बार आप देख रहे हैं कि कोई बिरकुछ नहीं बनने के लिए मेहनत कर रहा है क्यों, हमारे देश में लाखों लोगों ने अपनी जान दे दी ताकि आज हम लोग खुले आसमान के नीचे स्वतंतता से बोल सके और हमें आजादी मिले, उनको क्य वेवस्ता गिर रही है, गरीबी बढ़ रही है, बेरोजगारी बढ़ रही है, जूटों की जुम्लों की बारिश हो रही है, तो इसमें बुरा क्या है? और आखिर में एक बात भूनोंगी, श्री कृष्ण ने भी तो कहा है कि कार्य करे जाओ, फल की इच्छा मत करो, तो का प्रूंग और आखिर में और यह, तो कांग्रिस के लिए और राहूल गांदी जी के लिए एक लाइं पढ़ना चाहूं है, एक अकेला पार्थ खड़ा है, भारत वर्ष बचाने को, एक अकेला पार्थ खड़ा है भारत वस्च बचाजे को, सभी कौरव साथ खड़े है, केवल उसे गिराने को का बात था हुए तो लात कहो तुम, इनसे बहस की, तो पस्ताओगे जरूर, कि सब्जी को कहे भात, तो भात कहो तुम, यह होता है, चार लैनाप को उसमा रहे हैं, राजस्थान की चुनाओं में क्या चलना है, पाइलेट गहले हैं, आपस में लड़ाई चलना है, यह करा कौन रहा है, केवल नहीं है, कई सारे से हो रहा है, कई लोग हैं, केवल पाइलेट नहीं है, कई सारे से हो रहा है, फलाने हैं तो मुम्किन है, इन्हीं नारे से हो रहा है, यह राजस्थान का रायता यूहीं नहीं फैला, यह सब चाड़क जी कई सारे से हो रहा है, यह सब चाड़क जी के सार पूटे ही दिखाए हैं और हाथ और प्रयोग देखना हाथ को ना सूज रहा हाथ और इसमें भी कई हाथ वालों ने ही हाथ आजुमाई है और अच्छी कई हाथ गन्ने की मसीन से गुजरता है गन्ना कोई कांग्रेस के बीदे को ऐसे दिन आये हैं और पाइलेट जी भी इसमें सही योग कर रहे हैं लास्ट में फसाने वाला नी बुले के आये हैं और ज्यादा अच्छा है और जो चिंता कर रहे हैं बाजपा के तरफ से अजय जी को चिंता नहीं मुझे भी ज्यादा चिंता नहीं है कि कांग्रेस के क्या करेगी क्या करेगी मैं फिरसे वही बात कहता हूं कि कांग्रेस सच्छम है अपने आप में हार के लिए होता क्या है हर बार चुनाओ से पहले कोई ना कोई एक ऐसा बयान आता है एक ऐसा statement आता है वहीं से पूरा रुख पलट जाता है तब सुनिए क्या है कि स्वाद जीत का तो सदा महनस से मिलता है जीत ये समोसा नहीं इडिली न दोसा है कांग्रेसियों ने कई बार भाजपाईयों को अपने ही हातों से लड़ू जीत का परोसा है और कयास तोड़, हवा मोड, बयान वीर नया नेता उमीद है कि जरूर आपने पाला और पोसा है तैयार हो रहा होगा कोई इलेक्षन से ठीक पहले भाजपा जिताउ टाइप देगा वो बयान हमें पूरा यह भरोसा है यह तो फैक्ट है कि कई बयान ऐसे आ जाते हैं जो ऑपोजिशन या बीजेपी अपने साथ अपने फिवर मिले जाती है देखिए बयान तो दोनों तरफ से होते हैं ऐसा नहीं है कि भारतिय जन्ता पार्टी के नेता आप उनको भुना नहीं पते अब जूट को भुनाना तो अब जैसे अब धाली में चला प्रधान मंत्री जी ने इतना बड़ा जूट बोला कि सोनिया गांधी जी ने रैली में इन्फोमेशन दे रहा है या उनको जो फीडबैक दे रहा है वो गलत तरीके से दे रहा है देखो सारा कुछ उन्होंने किया कब इतने गोल पोस्ट बढ़ले कि नतीजा क्या हुआ इस बार करनाटक हार गया आखिर में इनोंने दाव खेला बजरंग बली जी के उपर बजर करनाटक से शुरुवात हो गई है ऐसी पूरा देश भी एक एक करके सारे प्रदेश हमाएं पास आएंगे और सरकार्वी सेंटर में यह तो बस जाकी है आने वाली आंधिय भी बाकी है मुझे भी इंतार रहेगा राहूल की आंधी का देश को बी इंतार रहेगा प्रियंका की आंधी का अचकल दोनों में कॉंपेटिशन होगी करनाटक का चुनाओं में बोला तुनी ओकशुन Night यह तो बयान है यह ट्वीट नहीं था प्रियंका जी ने कहा मुझे लगता है दादी की तरह मुझे भी बड़ी जिम्मेवारी मिलने वाली है लगता है लोगों ने माल लिया है कि राहूल गांधी पांसाल चुनांग नहीं लड़ पाएंगे अयोग हो जाएगी इसलिए सबसे बड़े दल में हम उभड़े थे चाहे करनाटका हो महराष्ट्रा हो एक सचार भारती जंता पार्टी के आया थे कॉंग्रेस 78 थी सरकार कॉंग्रेस की बनी ऐसा नहीं है हम जीते हैंगे तभी हमारी सरकार बनती है हमने क्या कहा हमने इन से सीखा है लेकिन गुरू तो करनाटक में बह ağत कुछ दे रही थी इनके यह कोटल और गैस भी मिलेगी मुफ्त हाह इस कूटी लैप टॉप गैस भी मिलेगी मुफ्त लबी होती जाती यह लिश्टन है यह लिश्टना सिमटती है लिश्टना शिमटती और भोट बेंक खिसका तो भटने लगी है चाती बोट बैंक खिसका तो भटने लगी है चाती चाती नहीं भटती तो ये सोगात नहीं भटती येस खाती नहीं भटती के ठाली लोटा बजाए मन की भी बात सुनी थाली लोटा खूब बजाए मन की भी बात सुनी फिर भी ये सोतन महगाई नहीं गटती और जनता भी तो लालची गरल फ्रेंड हो चुकी है जनता भी तो लालची गरल फ्रेंड हो चुकी है बिगना गिफ्ट दिये अब ये भी नहीं पटती के मुफ्त खोर तुम्हें हमें बना कर ऐसे ना भरमाओ और ये चुनाव जयाद है प्यारे इससे हमें बचाओ आपके फ्री और दूसरों के फ्री में फर्क है बात तो सही है देखिए सबसे पहली बात कि फ्री रेवडी कल्चर हमारा नहीं है इंपावर्मेंट का कल्चर है हमारा आज की तारीक में अगर असी करोड़ लोगों को पिछले तीन साल से अनाज दिया जा रहा है पांच किलो तो वो इसलिए नहीं कि उस अनाज की उनको ज़रुत है वो इसलिए कि उनको एक मजबूत एक संबल मिले कि आपके पीछे सरकार खड़ी है कोरोना हुआ तीन महीने लोग हर चीज बंद रहा फर्स्ट वेव में सेकेंड वेव में फिर तीन महीने बंद रहा इमाजिन कीजिए वो रेडी पट्री वाला जो घूम रहा है वो क्या खाता होगा जो दुकान पर कुक्ष का बेचता है जो हम लोग खाते हैं व कि आप घर के मालिक बन गे उस घर पर आप लोन ले सकते हो उस घर से विवसाई कर सकते हो चार करोड सवा चार करोड लोन अगर हमने घर दिये हैं बेघरों को घर तो यह फ्री नहीं है लेकिन अगर आप घोशना करते हैं कि अन तीन जार रुप्य भत्ता देंगे खतम हो गया था मीडिया गोदी मीडिया हो गई थी जैसा यह लोग कहते हैं अगर इनी केसा आप से चले तो भाईया पांचनी अर्थवेवस्था कैसे बन के जर्मनी को पीछे हाचार के कैसे बन गया है एक बंदूक नहीं बनाते थे आज हम एक एक फॉटी सेवन कैसे बना है वो किसको नहीं पच रहा है यह सवाल है कवियों निकालिए इसको हवाई फाहर को आगे ले जाते हैं अगर जूट बोलना पाप है तो आत्म विश्वास से जूट बोलना मोदी नीती है अब यह कह रहे हैं कि यहां पर आपने फ्री की बात करी इनको बड़ा दुख था यह भूल जाते है प्रदान मंतरी जी ने किस तरीके से रेवडी कल्चर के उपर हमला किया था और कितनी रेवडी यह उन्होंने करनाटक में बांटी हैं और कितने इनके मेले और उनके साथी पकड़े गए हैं और क्या-क्या बांटा है जाके देखिए करनाटक की अगर लगा दिया है करनाटक में बोल रहे थे कि यहां पर सबके पास रोजगार है रोजगार है दो दिन पहले की खबर है बेंगलूरू में कॉग्निजिंट कंपणी ने 36 लोगों को बेरुजगार कर दिया तो बेरुजगारी का बजार ही लगाया है और यह कहते हैं हम गन बना अजी गन से क्या हमारे घर में राशन आ जाता है यह गोली चलाते है तो क्या उससे हमारे वहां पे घर में जो आटा है उसके दाम कम हो जाएंगे सिलिंडर के दम कराम कम हो जाएंगे इतनी फैक्टरी लग गई यह हो गई लेकिन नौकरी के लिए तो लोग आज भी घूम है दो करोड नौकरी देने का वादा था आज तक आप हिसाब नहीं दे पाए आभी के लोग पार्लेमेंट में जवाब देते हैं कि नहीं दी गई फिर बोलोगी महंगाई चरम पे है क्या फायदा उस देश में अगर गन बन रही है यह बन रही है अगर आम जनता को रोटी स जबजी तेल गैस खरीदने के लिए नॉर्मल जिंदेगी जताने के लिए भी संघर्ष करना पड़ रहा है वह गन से पेट भरा जाएगा क्या अभी आप जिस पार्टी में पहले से सर उस पार्टी के जो राश्ट्री अध्यक्ष है आदरणी नितिश कुमार जी इस समय व नवीन पतना एक जी इसको मनाने के लिए कि एक प्रधान मंत्री पत्र का कैंडिडेट मैं भी हूँ इसमें भी पेजा गौर लगाया करकि दिएगा क्योंकि बहुत सारे गूम रहे हैं नवीन जी ने क्या संदेश दिया नितिश जी को वो सुनिएगा पतना और भोगनेश अचा है लंसे में नहीं पत्ना पतीगेगी मंत अचइब दिल्ली के यारी की सवारी मेरी गारी में नकर बेकार लतकना गठ बंधन के राह में घट नहीं जाये दुर घटना अभी दूर बहुत है दिल्ली मत ओड़वा लेना खिली मैं तुम्हारा काम है पलटना तुम्हारा काम है पलटना पटना से मैं नहीं पतना वे पतना चल हटना नवीन गैखने हैं ऑप मुझे यह नहीं पता कि विबयार भवन के लिए जमीन ख्लब स्थने के लिए आये हैं कुछ TIMS 4000ो पेली देखने बुझत दूसरी में भूता हुआ जिना इे जिना неп選 फाकर का है। में किस्ना सुप है। इसमय भी है क्वेति खातते है। वाहा Анग क कॉट्छ मात अख करना हुए। उदर से लिए नवीन जी ने भी इग्नोर कर दिया है इस पूरी मुहिम को देखे हमारा स्टैंड बिल्कुल फ्लियर है कॉंग्रेस पार्टी हर उस पार्टी के साथ लड़ेगी जो देश के लिए सबसे पहले लड़ेगे जो देश में अभी अत्याचार हो रहा है तो देश में भ्रहष्टाचार हो रहा है इस बात पर मैं भी कुछ लिखके लाईऊ कि आज देश की स्थिती क्या है जोटी योजनाओं के नाम पर माया जाल बुना जा रहा है बेरुजगारी के बजार का मुनाफा बढ़ता जा रहा है महंगाई के दलदल में आम इंसान फस्ता जा रहा है सत्ता की लालश के चक्कर में सरकार का रुप्य से भी जादा इमान गिरता जा रहा है देश की अर्थ्विवस्था का काम तमाम है मुद्दों की बात दूर जुमलों का आलम सरयाम है धरम के नाम पर शोर सुभा शाम है बेरुजगारी ब्रश्टाचार है हर जगा बड़ी बड़ी बातों का ताम जाम है तो इन मुद्दों को मद्दे नजर रखते वे जो साथ मि कि जनता को सबसे पहले आगे रख साथ मिलकर लडबना चाहें का उन सब का स्वागत है और जो मोदी सरकार भार बार कहा जाता है कि हमें मोदी जी से नफरत है हमें किसी से नफरत नहीं है हमें किसी से प्रॉब्लम नहीं हमें प्यार सिर्फ देश की जनता से है और उनका हिट सर्वो परे है तो देश की जनता का हिट और इन मुद्दों के खिलाफ जो लड़ेगा उनके साथ हम मिलकर सरकार के लिए लड़ेंगे कि यह जो मीटिंग हो रहे हैं इनको हलके मतलों बहुत हलके मिले रहे हैं काम बिगड़ जाएगा भाई साब सुनिए गालोग जी सभी विपक्छी एक हुए हैं इनकी मीटिंग से डरियो ये मिलके बहुमत पालेंगे तुम देखते रहे हैं अखलेस का गुसा भारी है हर दल से मिलना जारी है पटना वाले बाबुजी की पटना एक से भी यारी है एनसीपी की शिव सेना से मिलकर अच्छी तैयारी है प्लानिंग रेडी अब सारी है गठ बंदन लगता भारी है और जिसको समझ रहे हो धुलमुल ऐसे राहुल से डरियो यह मिलके बहमत पालेंगे तुन देखते रही है यह मिलके बहमत आंध्रा मेरे डी के सी यार तूफान बनाए बैठे है चैन नई वाले इस्टालिन जी लुंगी को उठाए बैठे है इडी के सताए बैठे है सब शक्ति जुटाए बैठे है और यह बंग्दी कम कर देना च्छमता ऐसी माया ममता से डरियो यह मिलके बहमत पालेंगे तुम देख दे रही हो इसका इलाज है कुछ सरा आपके इडी के सताएं सारे बहुमत क्या हलुआ है क्या कि मिलके बना लेंगे सब खालेंगे अच्छा आप चुनाओं में जाते हैं और उसके बाद लड़ते हैं किस मामले में लड़िएगा क्या बोलके लड़िगया हां जी हम रिष्टा चार कर रहे थे इन्होंने इडी हमारे पीछे लगा दीसले में बहुमत दे दो आप आप दो तीन बाते देखो यहां पर बैठे हैं उससे ठीक 10 किलोमेटर दूर दिली शुरू हो जाता है कि हाँ जी हम कसम खाते हैं जी दो रूम से जादा के कमरे में नहीं रहेंगे जी आजी हम इंडिया घंस करप्शन है रेवलूशन के पाटी हम निकले हैं जन में पैदा है करफशन के अन्न की छाती पर बैट कि अन्नी कमाई अब सोचिए फोर सबके लिए इस देश में इंस्पिरेशन पोस्पिरेशन पोस्पिरेशन फोर सबके लिए सची जी ने अपना एक मुर्चा खोल लिया है अब कविता सुनिया आनन लीजे लगता है अपने लिए कुरसी का रास्ता खोज करके मानेंगे एक सचिन वो हैं जो ओपनिंग करते थे एक ये हैं जो कांगरेस का दफतर क्लोज करके मानेंगे जवाब नहीं तुम्हेरा यार तो क्लोज करके मानेंगे और अभी एक बयान उन्होंने दिया है कि मेरे नेता जो हैं वो राहुल सोनिया गांधी हैं तब सुनिये आप ये बयान सुनकर खड़गे जी सोचते होंगे कि जान बूज कर मुझे चिढ़ाया है क्या अगर नेता राहुल सोनिया ही हैं तो मुझे एकजिट पोल के फोटो के लिए अद्यक्ष बनाया है क्या अद्यक्ष बनाया है क्या और एक मजे की पंग्ति आलोग सर दाली बजाईएगा आप इस पे बनाया है क्या शायद दोनों नेता शायद दोनों नेता बीजेपी से प्रभावित होकर मचल रहे हैं दोनों एक दूसरे के लिए न खाऊंगा न खाने दूंगा की थेओरी पे चल रहे हैं इस तरह तो बना बनाया प्रेस्टीज खो जाएगा ऐसे आपसी संगर्स से विकास का तो पता नहीं पर सत्ता वापसी के सपने का ना सो जाएगा ना सो जाएगा और राजस्थान में चुनाओ है आप सोचेंगे कि विरोधियों के छक्के छुडा देंगे पर गहलोजी जादूगर हैं उन्हें अपना पत्ता साप होने का शक भी हुआ तो पार्टी का कबूतर बनाके उडा देंगे जो परिवर्तन चा रहा वो जनता बहुत गुनी होगी सोच समझ के लोगों ने अपनी सरकार चुनी होगी आप सोच रहे करनाटक ने क्यों कांग्रेश को जिता दिया क्योंकि वहां के लोगों ने सायद मन की बात सुनी होगी चार पंक्तिया आपका और सुना रहा हूं बीजेपी की खिड़की और बंद किया है फाटक को जनता ने इग्नोर किया भक्तों के हरनाटक को बहुत रह लिया कि तुमने जोक दिया सब ताकत को फिर भी बोलो कैसे तुम हार गए करनाटक हार गराए LE devam determ सेन विश्ne परिणम जो भी चुनावी राजनिती में होता हैं तो अठल जीक की जित में ना हार ना जीत में किंचित नहीं भैबीथ म में संगर्ष्पत पर जह मिला यह भी सही वह भी तहीं इससे हम personally बार्द का नोगों ने इन लोगों मिलकर Bialand अलोग जी अबि यूपी में एक statement आया सफार सरकार से शियुपाल सिन्जी का चाचा जी का कि यूपी में जो मंत्री ना उनकी इतनी भी हैसियत नहीं कि बाबू या चपरासी का ट्रांसफर करा सका है तो मुझे एकदम से उनके कारेकाल में चाचा जी की सक्तियों का एहसास पास इतनी सक्टियां थी कि अकेले नी समलती थी उनके कई बतीजे समालते थे जितने भी युवानेता सब उनको सगा चाचा बताते थे खुदको बतीजा बताते हैं अब ऐसे ही दो बतीजे आपस में टकराए एक चौराये पे मिले उनके बीच में क्या बातचीद भी सुनिय कि तीन लड़कों को जब पुलिस ने रोका तब एक बोला आज तेरी आफ़त ही आई है ये असली शक्ति पुलिस वाले को अड़का दिया तीन लड़कों को जब पुलिस ने रोका तब एक बोला आज तेरी आफ़त ही आई है चाचा जी का हूं सगा बतीजा जानता नहीं क पुलिस वाला बोला चल साइड में लगा ले बाई जानता हूँ तूने सारी बात ये बनाई हैं तेरे जैसा ही बतीजा चाचा जी का मैं भी तो हूँ मेरी नौकरी भी चाचा ने ही लगवाई अगल जाता हूँ चोटा साथ सुनिये कई बार गटबंदन बने और हर बार फेल हो जाते हैं जैसे आज कल क्या होता ना IPL पर टीम बनती हैं ऐसे अम कई लोग बनाते हैं उसमें प्लेयर और कैप्टन चुनते हैं लेकिन कोई जीता नहीं जानकारी में तो कोई नहीं जीता ऐ है ऐसे ही कई बार हुआ सुनिये 선생ा वोगनि चलते यूथ कन नहीं चलता भाजपा के आगे कोई भीगठ बन नहीं चलता बनाते हैं ये हर सीजन में teem IPLC पर बनाते हैं ये हर सीजन में टीम IPLC पर कभी प्लेयर नहीं चलते, कभी कैपटन नहीं चलता, कभी प्लेयर अब प्लेयर और कैपटन हम भी टीम बदलें जल्दी जल्दी ये सब बस्ट मशीन में तुरू बश्ट मशीन करना टक चुनाव ने बता दिया किया जंता का क्या देश का क्या मूड़ है 24 का इशारा है कि सुनो सुनो भी जई-पी वालो हां सुनो सुनो भी जई-पी वालो चाहे जितना जोड लगा लो सबसे आगे होंगे राहुल गान्धी आरे हमने कहा है तुम भी सुनो के 24 एलेक्शन का केवल इशारा है समझो ना कमजो अच्छा इतनी जल्दी पलट हुआ आपने किसी को देखा है के 24 election का केवल इशारा है समझो ना कमजोर है दो दिन की सत्ता से इतने ना फूलो तुम अपने रहे दौर है लोट कर आए थे लोट कर फिर से आएंगे अब ये कर नाटका से ही करके दिखाएंगे तब भी कहा था अब भी सुरू अरे सुनो सुनो भी जेपी वालो चाहे जितना जोड लगा लो सबसे आगे होंगे राहुल गांधी के सबसे पुराने हैं दलोक शाही के यूही बेखरते नहीं तपते नहीं आच मैं जो कभी सोने जैसे निखरते नहीं ना डरे थे कभी आगे भी डर न पाएंगे वक्त की आज से हम तब के निखरते जाएंगे तब भी कहा था अब भी सुनो वाँ तो ये पॉजिटिविटी कॉंग्रेस के अंदर है जोर तो लगाया काफी लगाना भी चाहिए लेकिन वो जो अब उस जोर का ये इस बार वैसा रिजल्ट क्यों नहीं देखी ऐसा है कि पिछले बार भी मैंने कहा कि सबसे बड़ी पार्टी हम लोग बने थे लेकिन सरकार इन लोग ने बना ली उसके एक साल के बाद लोगसभा चुना हुए हमारा 38% से वोट चला गए 51% 28 में से 26 हम ले गए बाकी लोग टापते रहे गए यह भी फैक्ट है कि वो जो राज्य में रिजल्ट आता है फिर वो पलड़ जाता है लोगसभा में प्रताब फोजडार कुछ नहीं बोलूग कि जो चीज होनी नहीं उस पर बोलना क्या है Low और औरहने परता है रहे इंको थोड़ा सार उमीद थी कि शायद इनकी बन जाएगी जो साइकल की किल-किल रह गई है सपा पर किल-किल अट गई साइकल की किल-किल सपा पर रह गई योगी जी निकाल साइकल की साइ ले गई साइकल की साइ ले गई साइकल की साइ ले गई साइकल की किल-किल सपा पर रह गई योगी जी निकाल साइकल की साह ले गए और उसके हैंडल पे तांगा है कमंडल में त्रम और उसके हैंडल पे तांगा है कमंडल केरियर पर बिठाके बावा गाय ले गए है है पाजी वक्ति रहा है कि हैंड़ पंप हाती हाथ हात मलते रहे हैंड़ पंप हाती हात मलते रहे जोरदार जीत करके बाय बाय ले गए जोरदार जीत करके और अब ताजीदाना जोरदार जीत करके बाय बाय ले गए और लगता है चौबीस में ऐसे ही जीतेंगे यह जैसे अब जीत करके निकाह ले गए यह जीत कर बोला बंद करो यह लिखना चंद भी मुझसे चिड़ कर बोला बंद करो यह लिखना और जिन पर लिखते उनका खुद ही बंद हो गया देखना अब अभी पीछे क्या हुआ आपने देखा होगा कि बीजेपी के बहुत सारे भाषन आपको सुनने को मिले होंगे उनको जड़ा ध्यान से उसकी समीक्षा कीजिए तो आप क्या पाएंगे बीजेपी के भाषनों में क्या होता है वही कवीता सुनना आप बीजेपी के भाषन में क्या होता है इतिहास की बात विपक्ष पर आरोप बयानों पर हाई हाई खुशहाली का वादा जैसे कोई चिप्स का पेकेट हो काम की चीज कम और हवा सबसे ज़्यादा हाँ हवा सबसे ज़्यादा ठीक है राजनीती है गर्म तवे पर दो रोटियां फालतू भी सेक लीजिये सस्ते डाटा की चर्चा तो हो गई अब महंगा दूद तेल आटा भी देख लीजिये बड़िया बड़िया है डाटा भी देख लीजिये पर फुर्सत कहां होगी पर फुर्सत कहां होगी जीत के तरीके खोजने में लगे होंगे 24 वाले चुनाओं के लिए राइमिंग वर्ड्स वाले नए नारे सोचने में लगे होंगे क्योंकि अच्छे दिनों वाली गठरी अब खोल नहीं सकते और अगली पंक्ती लोजिकल लग जाए तो एक पर दोरदार ताली बजाना क्योंकि अच्छे दिनों वाली गठरी अब खोल नहीं सकते और पुराने नारों में से एक भी नारा दो बारा बोल नहीं सकते यह बढ़िया है बहुत अच्छे बिल्कु उस्टाइब बार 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 जीतने का तो कमल कोई अपने आप नहीं खिल रहा है बस कोई विकल्प तैयार होने तक टेंपरोरी बेनिफिट मिल रहा है बहुत बढ़ी है बहुत बहुत धन्यवाद क्या कवी सहाब कि स्विकार रोकती है कोई विकल्प ही नहीं है मतलब आपने तो जीरो कर दी आयार कॉंग्रेस पार्टी यह सारे विपक्ष को एसी दुखरते कांग्रेस वाले आप भी मरते वक्त लेके जाएंगे और मैं भी मरते वक्त लेके जाऊँ आप वो नारा कि आप बार बार बोलेंगे रोज बोलेंगे वह जैश्री राम जैबजरंगली क्या बाद 24 पे जो नजर है ना जनता बहुत समस्दार है और जनता आजकल यही गाना गा रही है रब उने भी खूब जोड़ी बनाई है जनाब मोदी भिला जवाब है योगी भिला जवाब और देखो राहूल हो या हो खडगे मोदी पे रोज भड़के पहले तो गाली काफी फिर मांगते हैं माफी फिर मांगते हैं माफी सत्ता के बन के रोगी हर बार हार भोगी मुश्किल बहुत ही होगी मोदी के बाद योगी मोदी के बाद योगी मोदी के बाद योगी मोदी के ब्रस्टों के हाल होंगे फिर ज्यादा और खराब मोदी बिला जबाब है योगी बिला जबाब और कांग्रेश क्या किये अपनी सुना ना पाए मुद्दे भुना ना पाए जब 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 जुबान भटकी मोदी से खाई पटकी मोदी से खाई पटकी इसलिए 24 का पल खिलेगा भगवे का दल खिलेगा भारत अटल खिलेगा फिर से कमल खिलेगा फिर से कमल खिलेगा और ये जो ना गठ बंधन गठ बंधनों के मुख से हाए गठ बंधनों के मुख से हट जाएंगे नकाब मोदी भी लाजवाब है योगी भी लाजवाब और यही प्रणाम हुआ कि उत्तरप देश में दिखाय चुनाओ योगी जीत गए और उसके बात क्या हुआ है मिधी सुनो विपक्षी अब जिद छोड़ो सुनो विपक्षी अब जिद छोड़ो मालो मेरी बात यूपी की जनता है योगी बाबा के साथ कबसे बीमार बैठा हाती बेचैन है अपने पहियों में उलजी साइकिल की चैन है अब केवल कोसना ही इन सब का काम है जनता के होटों पे तो जैजै श्री राम है राहुल जी भी घूम रहे है अरे राहुल जी भी घूम रहे है लेकर खाली हाथ यूपी की जनता है योगी बाबा के साथ होता एलाज अब तो गुंडों का रोज है बाबा के पास में हर दम बुर्डो जर्डोज है और तुम केवल माफिया के मरने पे चीख लो कैसे सरकार चलाते बाबा से सीख लो 24 में फिर करेगी जनता और 24 में फिर करेगी जनता वोटों की बरसाथ यूपी की जनता है योगी बाबा के साथ बाबा धनिवाद शुक्रिया कि स्टंपिंग के चांस हैं समाल कर खेलिएगा लांगी नहीं जाए ऐसी क्रीज की जरूरत है निचले और सीर्स नेत्रत्य के बीच अब संबाद वाले किसी ब्रिज की जरूरत है करना स्टोर सीखो अपने नेताओं को गर्मी का मौसम इसलिए हो रही करना स्टोर सीखो अपने नेताओं को गैरों से भी ज्यादा अब निज की जरूरत है अपने गैरों से भी ज्यादा अब निज की जरूरत है बौशिंग मशीन के भरोसे मत बैठो अब में बाजपा को फिरिज की जरूरत है आघ्री मुक्तक मैं सुना रहा हूं इतनी देर से करनाटक करनाटक न हो गये जिसे ब्रह्मांड नंबर पे वैसे ही इस बार गए हैं ये कंडीशन है इनकी मत पूछो तो अच्छा है कल रात में सपना देखा था उसमें भी आर गए है करनाटक पर क्यों चर्चा हो रही है क्योंकि जैसा मैंने कहा था संकट मोचन का अपमान किया बजरंग बली जी का अपमान किया करनाटक में जवाब मिला और बजरंग बली जी किसके सबसे भड़त भक्त है रामलला के है ना अब उसके बाद अगला जवाब राम जी देंगे और उत्तरप्रदेश से आएगा तो देखते जाएए करनाटक से शुरुवात हुई है उत्तरप्रदेश पे जाएगी कॉंग्रेस की मेमरी ऐसी हो गई है कि यूपी का फुल फॉर्म भूल गया आप कहा रहेंगे लोग सभाजी तेंगे देखिए राम भगवान का अपमान किया तो एक वेक्टी अमेठी से वाइड़नाट पहुंगे अब बजरंग बली का अपमान इनुम बजरंग दल के साथ जोड़के किया जो मान सिकता हिंदू विरोधी मान सिकता इसो लेगे कब तक ढोएंगे ढोते रहने लीजे किस तरफ पहले शुरुआत करेंगा मैं तो यह देखो प्यार महबत की बात से सुरू करूंगा और मुझे आलोग जी से बहुत प्यार है और मेरी बात भी मानते हैं पिछले बार जब वो आए थे जे डियू से तो मैंने का आप जल्दी भाजपा में जाने वाले और वो चले गए तो यह कह रहा हूं सर अलोग जी यह कह रहे थे क्यों चलेगे क्यों चलेगे क्या बात है मैंने कि यारब वही जगे ऐसी है कैसी हर आदमी को पता होता है अपने कर्मों का बरना गंगा में बीड़ ऐसी थोड़ी होती है अब बड़े अपन की है अच्छा है अच्छा है अलोग जी गहन विचार मतरा में चलेगे मैं खोल देता हूं इसके के कल यूग में भाजपा का रामराज जी आया है पिटने को चूजिए कडोन कर लीजिए पिटने को चूज एक डौन कर लीजिए और धरती का निरीय प्राणी खुद को समझिए मांगते विकारी वाली टौन कर लीजिए कि आख बंद करो यहां कुछ नहीं देखना है आख बंद करो यहां कुछ नहीं देखना है बोल यह भी नहीं पूरा मौन कर लीजिए पूरा मौन कर लीजिए और जान भी बचानी है और जेल नहीं जाना है तो फटा फट बीजे पी जॉइन करें लीजिए और जान भी यह जगह है यह कैसी के घूटा लों की बैतरनी से पार लगाने वाला घूटा लों की बैतरनी से यह पार लगाने वाला और यही सुरक्षा का बच्छा है प्यारे जान भचाने वाला आप तो खुद डॉक्टर हैं मैं वही कह रहा हूं कि अब थुड़ा इंका इलाज करते हैं यह सुदीब से बलते हैं करने के लिए आपने भाई सब मैं एक खतम कर लूँ आपने कहा कि यहां पर आके बिलकुल चुप हो जाईए है ना मुझे तो बोलने के लिए लाए गया है तो चुप भी नहीं आपने कहा एक डॉन चूस कर लीजिए आप देखिए देश भर में कितने डॉन चूस कर लिए हमारी पार्टी ने कहां से कहां चले गए उत्तर प्रदेश बिहार अब बिहार तो अगर बड़ा रहा है उसको भी ठीक कर लेंगे अब पाइवड़ी कल्चर की बात हुई ओक हमारी हां तो मंदिर में पूझा करतें हैं आर्थी होती है उसकी और प्रशाद चड़ाते हैं रेवड़ी उनको कम सेकंके चोटी मुटी रेवरी दे देते तो कम से खम इस लेविल पर ना आते वो मैं सुनाता हूं एक आर्ठी देता हूं तुछ वह वह अर्टी काते हैं हां हाँ हमारे भी कम हो पाइलट बोले जनावे आली गेहलोत लेकर थाली किसकी उतारें देखो और ती ओ मया भाती वे रोधी उने पारे उनका बयान है कि गैलो जी किसको ज़्यादा मान सम्मान देते हैं सौनिया जी को दे रहे हैं अब सुन्द्रा जी को बेगाने अपने लगते हैं और अपने बेगाने जिसको छपन भोगते मिलने मिले न सूखे दाने जिसको छपन भोगत मिलने मिले नसुके दाने याने मारें वो फूक करारी हो मैया जो तपे मारी दुश्मन से आरी बनता धारती हो मैया देखो उतारें किसकी आरें कभी कहें गदार निकमा कभी कहें और जादूगर पर किया है जाने कैसा जादू तो ना और आखरी देखिएगा वो अब क्या करने जा रहे हैं कि जन संग घर्ष करेंगे और अभी क्या बतलाएं क्या आगे वर्ष करेंगे इतनी नाभोली भाली रोटी पलटने वाली रोटी पलटने वाली कुरसी पलट के है तारती ओ मैया देखो उतारें किसकी यारती बोल सेरा भाली मैया की अलोग जी सर कांग्रेस के एक नेता ने दावा किया है कि भाजपा के कई नेता संपर्क में हैं और जैसे मद्द प्रदेश के दीपक जोसी कई-कई बड़े नेता बड़े भाजपा के जा रहे हैं और जिस तरह जा रहे हैं मुझे क्या लग रहा है सुनिएगा बीजेपी के घर संकट आने वाले हैं सब धीरे धीरे चोड के जाने वाले हैं क्यों रहल के घर पे खाट बिचाने वाले हैं सब धीरे धीरे छोड़के जाने वाले हैं सब धीरे धीरे छोड़के जाने और यह सब उता क्यों है बाजबा को भी देखना चाहिए सिंधिया पे आँख लगाए थे बंगाल में इडी फसाए थे अब आपके नेता बहके हैं तुमने उनके बहकाए थे जो बोयावो ही काटके खाने वाले हैं सब धीरे धीरे छोड़के जाने और यही प्रणाम देख करनातक की तस्वीर बथारी है 24 की तस्वीर कांग्रेस बहुत होशियार हो गई है साब कैसे होशियार हो गई है बतारों, पंक्तिया कॉंग्रेस गठबंधन का गोला देकर सबको भर्मा रही है पी-म तो बनाएगी अपना और मेहनत नितीश कुमार से करवा रही है और नितीश जी ने क्या कहा है मुझे पी-म नहीं बनना तब पंक्तियां कहता हूं आनन लेना कौन सत्ता में आएगा नहीं आएगा ये तो किसमत का लेखा है कुछ बनने के लिए कोशिश करना तो सुना था कुछ नहीं बनने के लिए मेहनत करना पहली बार देखा है पहली बार देखा है और बता रहना भी पटनायक जी ने इंट्रेस्ट नहीं दिखाया क्यों नहीं दिखाया होगा पंक्तियां सुनना कुछ लोग अपनी बात पे कायम रहने वालों पर विश्वास जताते हैं और अगली पंक्ति आ रही है बात पसंद आजा तो उठा लेना कुछ लोग अपनी बात पे कायम रहने वालों पर विश्वास जताते हैं सिमरन भी दो बार पलट पलट बोलने पर पलटी थी ये तो बिना बोले ही पलट जाते हैं पलट जाते हैं और कॉंग्रेस का शाही अंदाज कम नहीं हुआ आखिर दशकों शासन का स्वाद चखा हुआ है लोगों के घर घर जाके बतियाने के लिए पार्टी ने सीम रखा हुआ है पार्टी ने सीम रखा हुआ है लेकिन एक बात तो सिद्ध हो गई कि महत्त्य कांक्षा पूरी हर एक नहीं हो सकती है जब तक अपना स्वार्थ सिद्ध नहों विपक्ष की पार्टी यां एक नहीं हो सकती है निरध जीन बन सकते हैं या नि देखिये इस देश में कोई भी प्रधानमंतरी बन सकता ये भी बन सकते आप भी बन सकते हैं आप हैं कल का भविश्य है कोई भी बन सकता यही थो हमारे देश की खुब सूरति है कि यहाँ पर डिमॉक्रीशी है वह डिमॉक्रिसी जिसको यह दबाने की कोशिश कर रहे हैं वह डिमॉक्रेशी जिसके साथ भारतिय जंता पार्टी खिलवाड कर रही है और मुझे समझ नहीं आता कि नितिश जी से इनको प्रॉब्लम क्यों हो रही है और आपने जैसा कहा कि पहली बार आप देख रहे हैं कि कोई कुछ नहीं बनने के लिए महनत कर रहा है क्यों हमारे देश में लाखों लोगों ने अ पैसे राज से हटाने के लिए जो बार-बार दबाए जा रहा है जहां पर अर्थवेवस्ता गिर रही है गरीबी बढ़ रही है बेरोजगारी बढ़ रही है जूटों की जुम्लों की बारेश हो रही है तो इसमें बुरा क्या है और आखिर में बात भूनोंगी श्री इसमें पर दोखाने को फूल मिल जाता है कर दो अधिक लाइम पढ़ना चाहूंगी एक अकेला पार्थ खड़ा है एक अकेला पार्थ खड़ा है भारत वर्ष बचाने को सभी कौरव साथ खड़े है केवल उससे गिराने को है की सब पर्णों के साथ है महाबारत आपने अच्छे से पड़ी नहीं लगता है। पाइलेट गये लोगता आपस में लड़ाई चल लगता है। मुठी नहीं बांदी बस अंगूठे ही दिखाए हूं। हाथ को न सूज रहा हाथ और इसमें भी कई हाथ वालों ने ही हाथ आजुमाई। कई हाथ गन्ने की मसीन से गुजरता है गन्ना कोई। कांग्रेस के बीदे को ऐसे दिन आए है और पाइलेट जी भी इसमें सही योग कर रहे हैं। अच्छा और जो चिंता कर रहे हैं। बाजपा के तरफ से अज़य जी को चिंता नहीं है। कि कांग्रेस क्या करेगी हैं। अपने आप में हार के लिए होता क्या है हर बार चुनाओं से पहले कोई न कोई एक ऐसा बयान आता है कैसा स्टेटमेंट आता है वहीं से पूरा रुख परट जाता है तब सुनिए क्या है कि स्वाद जीत का तो सदम महनत से मिलता है जीत ये समोसा नहीं इडली न डोसा है कांगरेसियों ने कई बार भाजपाईयों को अपने ही हाथों से लड़ू जीत का परोसा है और कयास तोड हवा मोड बयान वीर नया नेता उमीद है कि जरूर आपने पाला और पोसा है तैयार हो रहा होगा कोई इलेक्शन से ठीक पहले भाजपा जिताओ टाइब देगा वो बयान हमें पूरा ये भरोसा है ये तो फैक्ट है कि कई बयान ऐसे आ जाते हैं जो ऑपोजिशन या बीजेपी अपने साथ अपने फिवर में ले जाती है देखिए बयान तो दोनों तरफ से होते हैं ऐसा नहीं है कि भारतिय जन्ता पार्टी के नेता आप उनको भुना नहीं पते अब जूट को भुनाना तो अब जैसे अब धाली में चला प्रधान मंत्री जी ने इतना बड़ा जूट बोला कि सोनिया गांधी जी ने रैली में इन्फोमेशन दे रहा है या उनको जो फीडबैक दे रहा है वो गलत तरीके से दे रहा है देखो सारा कुछ उन्होंने किया कब इतने गोल पोस्ट बड़ले कि नतीजा क्या हुआ इस बार करनाटक हार गया आखिर में इनोंने दाव खेला बजरंग बली जी के उपर बजर आटक से शुरुवात हो गई है ऐसी पूरा देश भी एक एक करके सारे प्रदेश हमाएं पास आएंगे और सरकार्वी सेंटर में यह तो बस जाकी है आने वाली आंधिय भी बाकी है अजक्ता है यह तो बयान है यह ट्वीट नहीं था प्रियंका जी ने कहा मुझे लगता है दादी की तरह मुझे भी बड़ी जिम्मेवारी मिलने वाली है लगता है लोगों ने माल लिया है कि राहूल गांधी पांसार चुनांग नहीं लड़ पाएंगे अयोग हो जाएगी इस लिए इस इंतजार करेगा राहूल की आंधी का यहार जीत तो होती रहती है मुझे पता है पहले कांगरे जीतेगी फिर सरकार आपकी बनेगी इस बात पर बात कहूंगा कि 2018 में सबसे बड़े दल में हम उभड़े थे चाहे करनाटका हो महराश्ट्रा हो 104 भारती जंता पार्टी क काया थे कांग्रेस 78 थी सरकार कोंग्रेस की बनी ऐसा नहीं है कि हम जीतेएंगे तभी हमारी सिरकार बनती है हमने क्या कहा हमने इंसे सीखा ए लेकिन गुरु तो यहीं है ना एक एक बड़ा टेंड शुरू हो गया है कि चुनाव में कौन कितना फिरी दे रहा है अभी क्या है हजार रुपे दे रही थी बाज़पा सरकार यहां पर मद्ध परदेश में कांग्रेस करी अम पंदरह सो देंगे कोई वहां पे भी यही हुआ करनाटक में भी यही हुआ बाज़पा कुछ दे रही थी उनके हमें और ज्यादा देंगे इसकूटी, लैपटॉप और गैस भी मिलेगी मुफ्त लंबी होती जाती है लिश्ट ना सिमटती है लिश्ट ना सिमटती और बोट बेंक खिसका तो भटने लगी है चाती बोट बेंक खिसका तो भटने लगी है चाती चाती नहीं भटती तो ये सौगात नहीं भटती बात है येस खाती नहीं भटती कि फाली लोटा बजाये मन की वी बात सुनी फिर भी ये सोतन महगाई नहीं गटती पिर भी ये सोतन महगाई नहीं घटती और झनता तो लाल्ची गरल फ्रेंड हो चुकी है यह जनता भी तो लाल ची गरल फ्रेंड हो चुकी है बिगना गिफ्ट दिये अब यह भी नहीं पटती के मुफ्त खोर तुम्हें हमें बना कर ऐसे ना भरमाओ और यह चुनाव जयाद है प्यारे इससे हमें बचाओ सबसे पहली बात कि फ्री रेवडी कल्चर हमारा नहीं है इंपावर्मेंट का कल्चर है हमारा आज की तारीक में अगर असी करोड़ लोगों को पिछले तीन साल से अनाज दिया जा रहा है पांच किलो तो वो इसलिए नहीं कि उस अनाज की उनको जरुरत है वो इसलिए कि उनको एक मजबूत एक संबल मिले कि आपके पीछे सरकार खड़ी है कोरोना हुआ तीन महीने लोग हर चीज बंद रहा फरस्ट वेव अभी तक सवा चार करोड घर दे चुके पूरे देश भर में औरतों के नाम से रेजिस्ट्री हो रही है यह सोची एक घर ओन करने की फिलिंग क्या होती है कि आप घर के मालिक बन गए उस घर पर आप लोन ले सकते हो उस घर से आप विवसाई कर सकते हो चार करोड सवा चार करोड लोन अगर हमने घर दिये हैं बेघरों को घर तो यह फ्री नहीं है लेकिन अगर आप घोशना करते हैं कि अंतीन जार रुप्य भत्ता देंगे बेरोजगारी भत्ता किस बात कभत्ता भई अगर हमारी नीतिया इतनी खराब होती नौ साल से देश बरबाद हो गया था लोगतंत्र खतम हो गया था मीडिया गोदी मीडिया हो गई थी जैसा ही लोग कहते हैं अगर इनी केसा आप से चले तो भाईया पांचनी अर्थवेवस्था कैसे बनके जर्मनी को पीछे हचार क अगर जूट बोलना पाप है तो आत्म विश्वास से जूट बोलना मोदी नीती है अब यह कह रहे है कि यहां पर आपने फ्री की बात करी इनको बड़ा दुख था यह भूल जाते हैं प्रदान मंत्री जी ने किस तरीके से रेवडी कल्चर के उपर हमला किया था और कितनी रेवडिया इनोंने करनाटक में बांटी है और कितने इनके मेले और उनके साथी पकड़े गए हैं और क्या-क्या बांटा है जाके देखिए करनाटक की अगर आप कैमपेंड में जाते तो जिन लोगों को जरूद भी नहीं है उनके घर पे इनोंने टीवी पहुंचाने का काम किया उनके घर पे अलग-अलग फ्री बीस पहुंचाने का काम किय और वादों में भी बहुत बड़ी-बड़ी बात है और आपको कहां समझ आएगा जी बेरोजगारी आप लोगोंने बेरोजगारी का बजार तो लगा दिया है करनाटक में बोल रहे थे कि यहां पे सबके पास रोजगार है रोजगार है दो दिन पहले की खबर है कम हो जाएंगे, सिलिंडर के दम कम हो जाएंगे, इतनी फैक्टरी लग गई यह हो गई, लेकिन नौकरी के लिए तो लोग आज भी घूम रहे हैं, दो करोड नौकरी देने का वादा था, आज तक आप हिसाब नहीं दे पाए, आप ही के लोग पार्लिमेंट में जवाब द जाएगा क्या? अभी आप जिस पार्टी में पहले से सर, उस पार्टी के जो राश्ट्री अध्यक्ष हैं अदर्णी नितिश कुमार जी, इस समय वो, अच्छा, अभी ललन सिंग जी है, वो भी थे होगी, ललन सिंग जी के जो पार्टी है, आपके मुख मंत्री जो रहे, वो अभी भुबनेश्वर गए, नवीन पतनाएक जी इसको मनाने के लिए कि एक प्रधान मंत्री पत्र का केंडिडेट मैं भी हूँ, इसमें भी पे गौर लगाया कर कीदिएगा, जोंकि बहुत सारे गूम रहे हैं, नवीन जी ने क्या संदेश दिया, नितिश जी को सुन हुआ ह अपाद्रा सुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुisug पतना से मैं नहीं पतना पतना प्रतीक देखी का ध्रश बनाया है के यारी की सवारी मेरी गारी में न कर बेकार लटकना गठ बंधन की राह में घठ नहीं जाए दूर घठना अभी दूर बहुत है दिल्ली मत ओरवा लेना खिली तुम्हारा काम है पलटना तुमारा काम है पलतना, पतना से मैं नहीं पतना, ओए पतना, चल हटना नवीन जी ने कहा कि ये अपने बिहार भवन के लिए जमीन खोजने आये हैं अब मुझे ये नहीं पता कि वो बिहार भवन के लिए जमीन खोजने आये थे, अपनी जमीन तरसने के लिए आये आए हैं जमीन को तलाशने तो प्लीज करें कोई खट पटना नाच नहीं जाने और आंगन भी तेड़ा हो तो काहे का मटकना अरे नाच नहीं जाने और आंगन भी तेड़ा हो तो काहे का मटकना हम तो इग्नोर करेंगे फो कतना शोर करेंगे कटक वालों से ना अटकना नवीन जी ने इग्नॉर कर दिया है इस पूरी महिम को देखे हमारा स्टांट बिल्कुल फ्लियर है कॉंग्रेस पार्टी हर उस पार्टी के साथ लड़ेगी जो देश के लिए सबसे पहले लड़ेगे जो देश में अभी अत्याचार हो रहा है तो देश में भरष्टा चार और इस बात पर मैं भी कुछ लिखके लायू कि आज देश की स्थिती क्या है जूटी योजनाओं के नाम पर माया जाल बुना जा रहा है बेरुजगारी के बजार का मुनाफा बढ़ता जा रहा है महंगाई के दलदल में आम इंसान फस्ता जा रहा है सत्ता की लालश के चक सबसे हैं बैरोजगारी भरश्टा रहे हर जगा बड़ी बढ़ी बातों का ताम जाम है तो इन मुद्दों को मध्यनजर रखते वे जो साथ मिलकर देश को सबसे पहले रखकर, देश की जनता को सबसे पहले आगे रखकर, साथ मिलकर लड़ना चाहेगा, उन सबका स्वागत है, और जो मोदी सरकार बार बार कहा जाता है कि हमें मोदी जी से नफरत है, हमें किसी से नफरत नहीं है, हमें किसी से प्रॉब्लम नहीं है, हमें प मेटिंगे हो रहे हैं इनको हलके मदलो बहुत हलके मिले रहे हैं काम बिगड़ जागा भाई साब सुनिए गालोग जी सभी वी पक्छी एक हुए हैं इनकी मीटिंग से डरियो यह मिलके बहुमत पालेंगे तुम देखते रहियो अखलेस का गुसा भारी है हर दल से मिलना जारी है पटना वाले बाबुजी की पटना एक से भी यारी है एंसी पी की शिव सेना से मिलकर अच्छी तैयारी है प्लानिंग रेडी अब सारी है गठ बंदन लगता भारी है और जिसको समझ रहे हो धुलमुल ऐसे राहुल से डरियो आंध्रा मेरे डी केसी यार तूफान बनाए बैठे है चैन नई वाले स्टालिन जी लुगी को उठाए बैठे है ED के सताएं बैठे हैं सब शक्ति जुटाएं बैठे हैं और यह बंग्दी कम कर देना छमता ऐसी माया ममता से डरियो ये मिलके बहुमत पालेंगे तुम देखते रही हो इसका इलाज है कुछ सरा आपके बहुमत क्या हलुआ है कि मिलके बना लेंगे सब खालेंगे आप चुदाव में जाते हैं और उसके बाद लड़ते हैं किस मामले में लड़िये क्या बोल के लड़िये हां जी हम प्रष्टाचार का रहे थे इन्होंने ED हमारे पीछे लगा दीसले में बहुमत दो आप दो तीन बाते देखो जहां पर बैठें उससे ठीक 10 किलोमेटर दूर दिली शुरू हो जाता है है हर जी हम कसम खाते हैं जी दो रूम से ज़्यादा के कमरे में नहीं रहेंगे जी हांज जी हम अंदिया होकर्प्शन कि परोजो हीति वं सब्सक्राएं उहां पैदा हैं कर्वचन के अन्ना की सब्सक्राइब को तक हम नहीं प्सकर अफेनि चतर करोर्स plo इस देश में इंस्पिरेशन फोर्स सबके लिए कॉंग्रेसी रहती है गलत कारणों के लिए मैं बता दे रहा हूं सर ये कॉंग्रेस की स्थिति क्या चल रही है इसमें राजस्थान पर सबकी नजर है सचिन पाइलेट अशोक गहलोत के बीच में खीचा तानी चल रही है सचिन जी ने अपना एक मोर्चा खोल लिया है अब कविता सुनिया आनन लीजिए के लगता है अपने लिए कुरसी का रास्ता खोज करके मानेंगे एक सचिन वो हैं जो ओपनिंग करते थे एक ये हैं जो कांगरेश का दफ्तर क्लोज करके मानेंगे और अभी एक बयान उन्होंने दिया है कि मेरे नेता जो है वो राहुल सोनिया गांदी है तब सुनिये गांद ये बयान सुनकर खड़गे जी सोचते होंगे कि जान बूज कर मुझे चिढ़ाया है क्या अगर नेता राहुल सोनिया ही है तो मुझे एक जीट पोल के फोटो के लिए अद्यक्स बनाया है क्या अद्यक्स बनाया है क्या और एक मजे की पंग्ति आलोग सर दाली बजाईएगा आप इस पर बनाया है क्या शायद दोनों नेता अशोक जी सचिस शायद दोनों नेता बीजेपी से प्रभावित होकर मचल रहे हैं दोनों एक दूसरे के लिए न खाऊंगा न खाने दूंग की थेओरी पे चल रहे हैं इस तरह तो बना बनाया प्रेस्टीज खो जाएगा ऐसे आपसी संघर्ष से विकास का तो पता नहीं पर सत्ता वापसी के सपने का ना सो जाएगा बहुत है ना सो जाएगा और राजस्थान में चुनाओ है आप सोचेंगे की विरोधियों के चक छुड़ा देंगे पर गहलोजी जादूगर हैं उन्हें अपना पत्ता साफ होने का शक भी हुआ तो पार्टी का कबूतर बनाके उड़ा देंगे जो परिवर्तन चा रहा वो जनता बहुत गुनी होगी सोच समझ के लोगों ने अपनी सरकार चुनी होगी आप सोच रहे करनाटक ने क्यों कांग्रेश को जिता दिया क्योंकि वहां के लोगों ने साइद मन की बात सुनी होगी मन की बात सुनी होगी चार पंक्तिया आपका और सुना रहा हूं बीजेपी की खिड़की और बंद किया है फाटक को जनता ने इग्नोर किया भक्तों के हरनाटक को बहुत रह लिया कि तुमने जोक दिया सब ताकत को फिर भी बोलो कैसे तुम हार गए करनाटक वैसे परिणाम को लेकर जो भी चुनावी राजनीती में होता है तो हार जीत लगे जाती है अटल जी की एक कविता है ना हार में ना जीत में किंचित नहीं भैवीत में संगर्षपत पे जो मिला ये भी सही वो भी सही इसले हम तो संगर्षपत हैं पिछले बार मिकरनाटका कि यूपी में जो मंत्री है ना उनकी इतनी भी हैसियत नहीं कि बाबु ये चपराशी का ट्रांसफर करा सका है तो मुझे एकदम से उनके कारेकाल में चाचा जी की सक्तियों का एहसास हुआ मैंने देखी बड़ी करीब से उनके पास इतनी सक्तियां थी कि अकेले नी समलती थी उनके कई बतीजे समालते थे जितने भी युवानेता सब उनको सगा चाचा बताते थे खुद को बतीजा बताते हैं अब ऐसे ही दो बतीजे आपस में टकराए एक चौराये पे मिले उनके बीच में क्या बात्चीत ही सुनिये कि तीन लड़कों को जब पुलिस ने रोका तब एक बोला आज तेरी आफ़त ही आई है चाचा जी का हूं सगा बतीजा जानता नहीं क्या बाइक भी एक खुद चाचा नहीं दिल लवाई है तो पुलिस बाला बोला अब दूसरा तो पुलिस बाला बोला चल साइड में लगा ले बाई जानता हूं तूने सारी बात ये बनाई है तेरे जैसा ही बतीजा चाचा जी का मैं भी तो हूं मेरी नौकरी भी चाचा नहीं लगवाई अंक जाब रही बाद गटबंदन की जो चल रहा है तो मैं एक मुक्त तक समाता हूं चोटा सा सुनिये कई बार गटबंदन बने और हर बार फेल हो जाते हैं जैसे आजकल क्या होता ना आई-पील पर टीम बनती हैं ऐसे हम कई लोग बनाते हैं उसमें प्लेयर और कैप्टन चुंते हैं लेकिन कोई जीतता नहीं जानकारी में तो कोई नहीं जीतता ऐसे कई बार हुआ सुनिये बुआ बबुआ नहीं चलते यूथ आइकन नहीं चलता भाजपा के आगे कोई बिगट बंधन नहीं चलता बनाते हैं ये हर सी जन में टीम आईपी बेल सी पर कभी प्लेः नहीं चलते कभी कैपटन नहीं चलता कभी ऐष्याए बढ़्या अब प्लेयार और कैपटन हम भी टीम बदल से लिए जलदी जल्दी अच्छारी बाते हुई लेकिन करनाटक चुनाब ने बता दिया किया जनता का क्या देश का क्या मूड है 24 का इशारा है कि सुनो सुनो भी जे पीवा लो सुनो सुनो भी जे पीवा लो चाहे जितना जोड लगा लो सबसे आगे होंगे राहूल गांधी अरे हमने कहा है तुम भी सुनो वाध बरिया वाध बरिया हमने सहा है तुम भी सुनो के 24 एलेक्षन का केवल इशारा है समझो ना कमजो अच्छा इतनी जल्दी पलट हुआ आपने किसी को देखा है लोट कर आये थे लोट कर फिर से आएंगे अब ये कर नाटका से ही करके दिखाएंगे तब भी कहा था अब भी सुनो अरे सुनो सुनो भी जेपी वालो चाहे जितना जोड लगा लो सबसे आगे होंगे राहूल गांधी गांधी के सबसे पोराने हैं दलोक Şahi के यूही बेखरते नहीं तपते नहीं आच मैं जो कभी साने जैसे निखरते नहीं थे ना डरे थे कभी आगे भी डर न पाएंगे वक्त की आच से हम तप के निखरते जाएंगे तब भी कहा था अब भी सदो पॉजिटिविटी कॉंग्रेस के अंदर है जो जो तो लगाया काफी है लगाना भी चाहिए मताब मान रहे हैं कि पहले से जोर ही नहीं लगाते थे अब लगाने लगे लेकिन वह जो अब उस जोर का ये इस बार वैसा रिजल्ट क्यों नहीं देखिए ऐसा है कि पिछले बार भी मैंने कहा कि सबसे बड़ी पार्टी हम लोग बने थे लेकिन सरकार इन लोग ने बना ली उसके एक साल के बाद लोगसभा चुना हुए हमारा 38% से वोट चला गए 51% 28 में 26 हम ले गए बाकी लोग टापते रहे गए ये भी फैक्ट है कि वो जो राज्य में रिजल्ट आ फिर वो पलड़ जाता है लोगसभा में आसे मैं इसके उपर कुछ नहीं बोलूंगी क्योंकि जो चीज होनी नहीं उस पर बोलना क्या है निगीतिव बाते करनी है जो होना यह नहीं है जो चीज होनी नहीं सब के पता है कि सरकार हमारी बन रहे है इनको थोड़ाशार उम्म चुनावों के परिनाम सुनी है और उसके हेंडल पे तांगा है कमंडल मित्र और उसके हेंडल पे तांगा है कमंडल केरियर पर बिठाके बावा घाय ले गए हेंडल पम्प हाति हाथ हाथ मलते रहे हैंड पंप हाथ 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 मलते रहे जोरजार जीत करके बाई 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 ले गए जोरजार जीत करके और आप ताजिदा ना जोरजार जीत करके बाई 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 ले गए और लगता है 24 में ऐसे ही जीतेंगे ये लगता है 24 में ऐसे ही जीतेंगे यह जैसे अब जीत करके निकाह ले गए यह चंद भी मुझसे चिड़ कर बोला बंद करो यह लिखना और जिन पर लिखते उनका खुद ही बंद हो गया देखना अब लिखे क्या हुआ आपने देखा होगा कि बीजय पी के बहूत सारे भाशन आपको सुनने को मिले होंगे उनको जरui आप ध्यान से उसकी समिक्षा कीजिए तो आप क्या पाएंगे बीजय पी बहाशनों में क्या होता वही कविता सुनना अब बीजेपी के भाशन में क्या होता है इतिहास की बात विपक्ष पर आरोप बयानों पर हाय हाय खुशहाली का वादा जैसे कोई चिप्स का पेकेट हो काम की चीज कम और हवा सबसे ज्यादा हाँ हवा सबसे ज्यादा ठीक है राजनीती है गर्म तवे पर दो रोटियां फाल्तू भी सेक लीजिए सस्ते डाटा की चर्चा तो हो गई अब महंगा दूद तेल आटा भी देख लीजिए पर फुरसत कहां होगी जीत के तरीके खोजने में लगे होंगे 24 वाले चुनाओं के लिए राइमिंग वर्ड्स वाले नए नारे सोचने में लगे होंगे क्योंकि अच्छे दिनों वाली गठरी अब खोल नहीं सकते और अगली पंक्ति लॉजिकल लग जाए तो एक बार दोरदार ताली बजाना क्योंकि अच्छे दिनों वाली गठरी अब खोल नहीं सकते और पुराने नारों में से एक भी नारा दो बारा बोल नहीं सकते तो बारा बोल नहीं सकते और रहा सवाल बार-बार क्या कहते हैं तो जनता हमको क्यों जिता रही है तो हम कैसे जीत रहे हैं तो उस पे कहता हूँ रहा सवाल बार-बार जीतने का तो कमल कोई अपने आप नहीं खिल रहा है बस कोई विकल्प तैयार होने तक टेंप्रोरी बेनिफिट मिल रहा है क्या बात है बहुत बढ़ी है बहुत बहुत धन्यवाद क्या कवी साहब किस विकार रोकती है कोई विकल्प ही नहीं है अजिसको आप भी मरते वक्त लेकर जाएंगे और मैं कर अब लोगहिए वह नारा का बार बोलेंगे रोज बोलेंगे वह जै श्रीराम जै बजरंग वनिग तेवरे आजिब नजर यहीं और देखो राहुल हुया हो खडगे मोदी पे रोज भड़के पहले तो गाली काफी फिर मांगते हैं माफी सत्ता के बन के रोगी हर बार हार भोगी मुश्किल बहुत ही होगी मोदी के बाद योगी मोदी के बाद योगी मोदी के बाद योगी ब्रस्टों के हाल होंगे है ब्रस्टों के हाल होंगे फिर ज़्यादा और खराब मोदी बिला जबाब है योगी बिला जबाब मोदी बिला जबाब और कांग्रेश क्या किये अपनी सुना न पाए मुद्दे भुना न पाए जब जब जुबान भटकी मोधी से खाई पटकी मोधी से खाई पटकी इसलिए चोबिस का पल खिलेगा, भगवे का दल खिलेगा, भारत अटल खिलेगा, फिर से कमल खिलेगा, फिर से कमल खिलेगा, फिर से कमल खिलेगा, और यह जो ना गठ बंधन, गठ बंधनों के मुख से हाए, गठ बंधनों के मुख से हट जाएंगे नकाब, मोदी भिला जवाब है और यही प्रणाम हुआ कि उत्तर पुदेश में निकाय चुनाओ योगी जी जीत गए और उसके बात क्या हुआ सुनो विपक्षी अबजिद छोड़ो सुनो विपक्षी अबजिद छोड़ो मानलो मेरी बात यूपी की जनता है योगी बाबा के साथ कबसे बीमार बैठा हाती बेचैन है अपने पहियों में उलजी साइकिल की चैन है अब केवल कोस ना ही इन सब का काम है जनता के होटों पे तो जै जै श्री राम है राहुल जी भी घूम रहे है अरे राहुल जी भी घूम रहे है लेकर खाली हाथ यूपी की जनता है योगी बाबा के साथ तो बाबा करते क्या है होता इलाज अब तो गुंडों का रोज है बाबा के पास में हर दम बुल्डो जरडोज है और तुमके वल माफिया के मरने पे चीख लो कैसे सरकार चलाते बाबा से सीख लो चौबिस में फिर करेगी जनता अर चौबिस में फिर करेगी जनता वोटों की बरसाथ यूपी की जनता है योगी बाबा के साथ बाद बाद धन्यवाद शुक्रिया थैंकि इस टंपिंग के चांस हैं सम्हाल कर खेलिएगा लांगी नहीं जाए ऐसी क्रीज की जरूरत है निचले और सीर्स नेत्रत्य के बीच अब संबाद वाले किसी ब्रिज की जरूरत है करना स्टोर सीखो अपने नेताओं को गर्मी का म बॉशिंग मशीन के भरोसे मत बैठो अब 24 में बाजपा को फिरिज की जरूरत है तर आखरी मुक्तक में सुना रहा हूं इतनी देर से करनाटक करनाटक ना हो गया जिसे ब्रह्मांड जीत लिया तुम नहीं कुछ नहीं है उत्तर प्रदेश ही प्रधान मंत्रित एकड़ता है यूपी में कांग्रेश का ना पूछो किस पार गए हैं आये थे चौथे नंबर पे वैसे ही इस बार गए हैं ये कंडीशन है इनकी मत पूछो तो अच्छा है कल रात में सपना देखा था उसमें भी आर गया है करनाटक पर क्यों चर्चा हो रही है क्योंकि जैसा मैंने कहा था संकट मोचन का अपमान किया बजरंग बली जी का अपमान किया करनाटक में जवाब मिला और बजरंग बली जी किसके सबसे भड़त भक्त है रामलला के है ना अब उसके बाद अगला जवाब राम जी देंग तो देखते जाए करनाटक से शुरुआत हुई है उत्तर प्रदेश पे जाएगी कॉंग्रेस की मेमरी ऐसी हो गई है कि यूपी का फुल फॉर्म भूल गया आप करेंगे लोग सभाजी तेंगे राम भगवान का अपमान किया तो एक वेक्टी अमेठी से वाइड नाट पहु यह मुझे आलोक जी से बहुत प्यार है और मेरी बात भी मानते है पिछले वार जब वार जब आयinga कि उसे तो मैंने का आप जलदी भाजबा में जाने वाले और वो चले गई तुभी यह पहराओं सर आलोग जी यह कह रहे थे क्यों चले गए क्यों चले गए क्या बात है मैंने कि यार वही जगे ऐसी है कैसी हर आदमी को पता होता है अपने कर्मों का बरना गंगा में भीड ऐसी थोड़ी होती है अच्छा है इस अच्छा है अलोग जी गहने विचार मतराव चले हैं मैं खोल देता हूं इसके कल युग में भाजपा का रामराज जी आया है पिटने को चूज एक डॉन कर लीजिये पिटने को चूज एक डॉन कर लीजिये वहां बहुत हैं बाज़ृण तुम चाहो तो अकेले अकेले भी पिट सकते हो पिटने को चूजे के डौन कर लीजिये ओ धरती का निरीय प्राणी खुद को समझिये मांगते विकारी वाली टौन कर लीजिये के आख बंद करो यहां कुछ नहीं देखना है अच्छा आख बंद करो यहां कुछ नहीं देखना है बोल ये भी नहीं पूरा मौन कर लीजिये अच्छा है बोल ये भी नहीं और बदे के पंक्ती आ रही है समर्तन करना समझा जाए बोल ये भी नहीं पूरा मौन कर लीजिये और जान भी बचानी है और जेल नहीं जाना है तो फटापट बीजेपी जॉइन करें गोटा लो की बैतरनी से पार लगाने वाला गोटा लो की बैतरनी से ये पार लगाने वाला और यही सुरक्षा का बच्छा है प्यारे जान बचाने वाला आप तो खुद डॉक्टर हैं? मैं वही कह रहा हूं कि अब थुड़ा इंका इलाज करते हैं यह सुदीब से बोलते हैं करने के लिए मैं एक खतम कर लूँ आपने कहा कि यहां पर आके बिल्कुल चुप हो जाईए है ना मुझे तो बोलने के लिए लाए गया है तो चुप भी नहीं आपने कहा एक डॉन चूस कर लीजिए अब देखिए देश भर में कितने डॉन चूस कर लिए हमारी पार्टी ने कहां से कहां चले गए उत्तर प्रदेश बिहार अब बिहार तो अगरवडा रहा है उसको भी ठीक कर लेंगे कि तुछ चल्चर की बात हुई तुमाम रेवडि कल्चर की हमारी तो मंदिर में पूझा करते हैं आर्ती होती है उसके बार परशाद चड़ाते हैं आर्वरी उनको कम से कम एक छोटी मोटी रेवरी दे देते तो कम से कम इस लेवल पर ना आते वो मैं सुनाता हूँ एक आर्ती सुना देता हूँ तुनों गुरूदी आर्ती गाते हैं पाप अमारे भी कम होंगे तुम पाइलट बोले जनावे आली गहलोत लेकर थाली किसकी उतारें देखो आर्ती हो मया भाती वे रोधी उन्हें पारें उनका बयान है कि गहलो जी किसको जादा मान सम्वान देते हैं सोनीय जी को दे रहे हैं अब सुन्द्रा जी को वेगने अपने लगते हैं और अपने वेगने जिसको छपन भोगत जोत पे मारी दुश्मन स यारी कि बनता धारती हो मैया देखो ओतारें किसी की हारु कुछ ना गैलोजी न भी कुछ कमी नहीं छोड़ रखी के कभी कहें गदार निकम्मा कभी कहें कोरोना कभी कहें गद्दार निकमा कभी कहें को रोना अर जादू गर पे किया है जाने कैसा जादू तोना है रोना मैडम उनको ना भाती रानी मा लागे साथी सी एम की कुरसी निहारती ओ मैया देखो ओतारें किसकी आरती और आखरी देखियेगा वो अब क्या करने जा रहे हैं कि जन्संगर्ष करेंगे और अभी क्याद बतला एं क्या नइशनम साथी निन भोली भाली रोती पल नहीं नियारती बोल शेरा बाली मया की आलोग जी सर भाइल नेटा ने धावा किया है गईário के कईницा संपर्क में हैं और जैसे मद्द्अपरदेश के दीपक जूसी कई कई नेता लेक करें वह द्यूकर जा रहे हैं और जिसरह जा रहे हैं मुझे क्या लग हुए सुनिएंगा कि बीजेपी के घर संकट आने वाले हैं बीजेपी के घर संकट आने वाले हैं सब धीरे धीरे छोड़ के जाने वाले हैं क्यों कि बाजपा तो हर जाई है अपनों के लिए ही खाई है बाहर वाले को मलाई है अंदर वाले को खटाई है इसलिए राहुल के घर पे खाट बिछाने वाले हैं सब धीरे धीरे छोड़ के जाने वाले हैं सब दीरे दीरे छोड़के जाने और ये सब होता क्यों है बाजबा को भी देखना चाहिए सिंधिया पे आँख लगाए थे बंगाल में इड़ी फसाए थे अब आपके नेता बहके हैं तुमने उनके बहकाए थे तुमने उनके बहकाए थे जो बोया वो ही काटके खाने वाले हैं सब दीरे दीरे छोड़के जाने और यही प्रणाम करनाटक की तस्वीर बता रही है 24 की तस्वीर लेगिन क्या है ना कॉंग्रेस बहुत होशियार हो गई है साब कैसे होशियार हो गई है बतारों पंक्तिया सुनना कि कॉंग्रेस गठबंधन का गोला देकर सब को भरमा रही है पीम तो बनाएगी अपना और मेहनत निती इसकुमार से करवा रही है और निती इसकुमार से मुझे पीयम नहीं बनना तब पंक्तियां कहता हूँ आननद लेना कॉन सत्ता में आएगा नहीं आएगा ये तो किसमत का लेखा है कुछ बनने के लिए कोशिश करना तो सुना था कुछ नहीं बनने के लिए महनत करना पहली बार देखा है पहली बार देखा है अरे बता रहे ना भी पटनायक जी ने इंट्रेस्ट नहीं दिखाया क्यों नहीं दिखाया होगा पंक्तियां सुनना कुछ लोग अपनी बात पे कायम रहने वालों पर विश्वास जताते हैं और अगली पंक्ति आ रही है बात पसंद आजा तो उठा लेना कुछ लोग अपनी बात पे कायम रहने वालों पर विश्वास जताते हैं सिमरन भी दो बार पलट पलट बोलने पर पलटी थी ये तो बिना बोले ही पलट जाते हैं पलट जाते हैं और कॉंग्रेस का शाही अंदाज कम नहीं हुआ आखिर दशकों शासन का स्वाद चखा हुआ है लोगों के घर घर जाके बतियाने के लिए पार्टी ने सीम रखा हुआ है पार्टी ने सीम रखा हुआ है लेकिन एक बात तो सिध्ध हो गई के महत्व कांख्षा पूरी हर एक नहीं हो सकती है जब तक अपना स्वार्थ सिध्ध नहों विपक्ष की पार्टी यां एक नहीं हो सकती है बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत आवाद, बहुत आवाद, नितिश जी पिम बन सकते हैं या नहीं, देखिए इस देश में कोई भी प्रधानमंतरी बन सकता है, ये भी बन सकते हैं, आप भी बन सकते हैं, यहां पर बैठे एक-एक कवी बन सकते हैं, यहां पर बैठे बच् प्रॉब्लम क्यों हो रही है और आपने जैसा कहा कि पहली बार आप देख रहे हैं कि कोई कुछ नहीं बनने के लिए मेहनत कर रहा है क्यों हमारे देश में लाखों लोगों ने अपनी जान दे दी ताकि आज हम लोग खुले आसमान के नीचे स्वतंतता से बोल सके और हमें आ जा रहा है जहां पर अर्थवेवस्ता गिर रही है गरीबी बढ़ रही है बेरोजगारी बढ़ रही है जूटों की जुम्लों की बारेश हो रही है तो इसमें बुरा क्या है और आखिर में बात भूनोंगी श्री कृष्ण ने भी तो कहा है कि कारे करे जाओ फल की इच्छ कांग्रेस के लिए और राहूल गांधी जी के लिए एक लाइम पढ़ना चाहूंगे एक अकेला पार्थ खड़ा है भारत वर्ष बचाने को सभी कौरव साथ खड़े है केवल उसे गिराने को या बात था वाहँ रभ दूसरी पार्टियों में खड़े हैं गौरव की तो भाष्मत्य जंता पार्टी की पार्टी है कौरवों की को बागी पार्टी हो तो लात कहो तुम, इनसे बहस की तो पस्ताओगे जरूर, कि सब्जी को कहे भात, तो भात कहो तुम, यह होता है, चार लेनाब को उसमा रहे हैं, राजे स्थान की चुनाओं में क्या चलना है, पाइलेट गह लोगे अपस में लड़ाई चलना है, यह करा कौन रहा है, केवल नहीं है, कई सारे से हो रहा है, केवल पाइलेट नहीं है, कई सारे से हो रहा है, फलाने हैं तो मुम्किन है, इन्हीं नारे से हो रहा है, यह राजे स्थान का रायता यूहीं नहीं फैला, यह सब चाड़क जी कई सारे से हो रहा है, यह सब चाड़क जी कई सारे से हो रहा ह आई है और प्रयोग देखना हाथ को ना सूज रहा हाथ और इसमें भी कई हाथ वालों ने ही हाथ आजुमाई है और अच्छी कई हाथ गन्ने की मसीन से गुजरता है गन्ना कोई कांग्रेस के बीदे को ऐसे दिन आये हैं और पाइलेट जी भी इसमें सही योग कर रहे हैं ला और जो चिंता कर रहे हैं बाचपा के तरफ से अजय जी को चिंता नहीं मुझे भी जादा चिंता नहीं है कि कांग्रेस के क्या करेगी क्या करेगी मैं फिर से वही बात कहता हूं कि कांग्रेस सच्छम है अपने आप में हार के लिए होता क्या है हर बार चुनाओं से पहले क कोई ना कोई एक ऐसा बयान आता है एक ऐसा स्टेट्मेंट आता है वहीं से पूरा रुख पलट जाता है तब सुनिए क्या है कि स्वाद जीत का तो सदा मेहनस से मिलता है जीत ये समोसा नहीं इडिली न दोसा है कांगरेसियों ने कई बार भाजपाईयों को अपने ही हातों से लड़ू जीत का परोसा है और कयास तोड़ हवा मोड बयान वीर नया नेता उमीद है कि जरूर अपने पाला और पोसा है तैयार हो रहा होगा कोई इलेक्षन से ठीक पहले भाजपा जिताओ टाइब देगा वो बयान हमें पूरा यह भरोसा है यह तो फैक्ट है यह तो फैक्ट है ना कई बयान ऐसे आ जाते हैं जो ऑपोजिशन या मतलब बीजेपी अपने साथ अपने फिवर में ले जाती है देखे बयान तो दोनों तर अधाली में चला प्रधान मंत्री जीने इतना बड़ा जुट बोला कि सोन्या गांधी जी ने रैली में जा के ऐसे ऐसे कहा है कहीं पर वो वीडियो निया मैं चैलेंज करती और हर रोज हर टीवी चैनल पर जाके मैं बोलत कि कोई तो वीडियो दिखा दो ट्वीड तो आप बचरंग बली जी ने ऐसे अपना गदा घुमाया, ऐसा घुमाया कि इनकी वहां से सरकार सत्ता सारी की सारी साफ हो गई, राम जी के इनके सबसे बड़े आराध्य, जो हम सब के आराध्य हैं राम जी, जिनके बड़े भक्त hanuman जी हैं, उन्होंने बदला राम जी की उपर अज़े बी इंतजार रहेगा राहूल की आंधी का देश को बी इंतजार रहेगा प्रियंका की आंधी का आजकल दोनों में कॉंपेटिशन होगी यह करनाटिका चुनाओं में बोला तुनी और सुनाओं यह तो बयान है यह ट्वीट नहीं था प्रियंका जी ने कहा मुझे लगता है दादी की तरह मुझे भी बड़ी जिम्मेवारी मिलने वाली है लगता है लोगों ने मान लिया है कि राहूल गांध सबसे बड़े दल में हम उभड़े थे चाहे करनाटका हो महराश्ट्रा हो एक सुचार भारती जंता पार्टी के आये थे कॉंग्रेस अठतर थी सरकार कॉंग्रेस की बनी ऐसा नहीं है हम जीतेंगे तब ही हमारी सरकार बनती है हमने क्या कहा हमने इनसे सीखा है लेकिन गु सिखाए लेकिन सबर्टी करनाटक में बहुवा कुछ दे रही थी उन्हें और ज्यादा देंगे इसकूती लैप टॉप और गैस भी मिलेगी मूफ्ते तसकूती लैपटोप गैस भी मिलेगी मुफ्ते मूं लंबी होती जाती है लेश्ट ना सिमठ रेश्ट गोवेश्ट र भटने लगी है चाती बोट बेंक खिसका तो भटने लगी है चाती चाती नहीं भटती तो ये सोगात नहीं भटती के थाली लोटा बजाए मन की भी बात सुनी थाली लोटा खूब बजाए मन की भी बात सुनी फिर भी ये सोतन महगाई नहीं गटती और जनता भी तो लालची गरल फ्रेंड हो चुकी है जनता भी तो लालची गरल फ्रेंड हो चुकी है बिना गिफ्स दिये अब ये भी नहीं पटती कि मुफ्त खोर तुम्हें हमें बनाकर ऐसे न भरमाओ और ये चुनाव जयाद है प्यारे इससे हमें बचाओ आपके फ्री और दूसरों के फ्री में फर्क है देखिए सबसे पहली बात कि फ्री रेवडी कल्चर हमारा नहीं है इंपावर्मेंट का कल्चर है हमारा आज की तारीक में अगर असी करोड़ लोगों को पिछले तीन साल से अनाज दिया जा रहा है पांच किलो तो वो इसलिए नहीं कि उस अनाज की उनको जरुरत है वो इसलिए कि उनको एक मजबूत एक संबल मिले कि आपके पीछे सरकार खड़ी है कोरोना हुआ तीन महीने लोग हर चीज बंद रहा फर्स्ट वेव में सेकंड वेव में फिर तीन महीने बंद रहा इमाजिन कीजिए वो रेडी पट्री वाला जो घूम रहा है वो क्या खाता होगा जो दुकान पर कोक्ष का बेचता है जो हम लोग खाते है ज्याय सोचिए घर ओन करने की फीलिंग क्या होती है कि अच आप घर के मालिक बन गए उस घर पर आप लोन ले सकते है उस घर से आप विवेवसाइव कर सकते हो चार करोड सवा चार करोड लो नकर हमने घर दिये हैं बे घरों को घर तो यह फ्री नहीं है लेकिन अगर आप घोशना करते हैं कि अन्तीन रुपए भत्ता देंगे बेरोजगारी भत्ता किस बात कब भत्ता भई साड़े तीन अजार रुप्य हम इंसको देंगी किस बात के भत्ता आप दे रहें एक अंतिम बात एक अंतिम बात बोल की खतम करूंगा अगर हमारी नीतिया इतनी खराब होती नौ साल से देश बरबाद हो गया था लोगतंत्र खतम हो गया था मीडिया गोदी मीडिया हो गई अज हम एक 47 कैसे बना रहा है आज हम हेली कॉप्तर कैसे बना रहा है यह सवाल है कवियों निकाले इसको हवाई फाहर को आगे ले जाते है अगर जूट बोलना पाप है तो आत्मविश्वास से जूट बोलना मोधी नीतिया अब यह कह रहे है कि यहां पर आपने फ्री की ब बड़ा दुख था यह बूल जाते हैं प्रदान मंत्री जी ने किस तरीके से रेवडी कल्चर के उपर हमला किया था और कितनी रेवडीया इनोंने करनाटक में बांटी है और कितने इनके मेले और उनके साथी पकड़े गए हैं और क्या-क्या बांटा है जाके देखिए लोगों ने घार है करनाटक में बूलरहे थे क्या थे क्या हमारे घर में राशन आजाता है यह गोली चलाते है तो क्या उससे हमारे वहाँ पे घर में जो आटा है उसके दाम कम हो जाएंगे, सिलिंडर के दाम कम हो जाएंगे, इतनी फैक्टरी लग गई ये हो गई, लेकिन नौकरी के लिए तो लोग आज भी घुम रहे हैं, दो करोड नौकरी देने का वादा था, आज तक आप हिसाब भी दे पाए, आभी के लोग पार्लिमेंट में जवाब देते हैं कि नहीं दी गई, फिर बोलोगी, महंगाई चरम पे है, क्या फायदा उस देश में अगर गन बन रही है, ये बन रही है, अगर आम जनता को रोटी, सबजी, तेल, गैस खरीदने के लिए, नॉर्मल जिंद अभी ललन सिंग जी है, वो भी थे होगी, ललन सिंग जी के जो पार्टी है, आपके मुख मंत्री जो रहे, वो अभी भुबनेश्वर गए, नवीन पतना एक जी इसको मनाने के लिए कि एक प्रधान मंत्री पत का कैंडिडेट मैं भी हूँ, इसमें भी पे जा गौर लगा किजिएगा, क्योंकि बहुत सावे गूम रहे हैं, नवीन जी ने क्या संदेश दिया, नितीश जी को वो सुनिएगा, पतना और भुबनेश्वर प्रतीख हैं, कि पतना से मैं नहीं पतना, ओय हटना, तो आ समर्चन बढ़ाईएगा, अचा है, आर पतना से मैं, पतना से मै नहीं पतना, ओय हटना, चल हटना, पतना यक नहीं रह पतना, ओय हटना, हम मोदी के कायल हैं, मत समझो हम पागल हैं, यार आसा नहीं ने पतना, पतना से नहीं मैं पतना, ओय हटना, चल हटना, पतना से मैं नहीं पतना, ओय हटना, पतना से मैं नहीं पतना, ओय हटना, पतन तयारी की सवारी मेरी यारी में नंगर बेकार लटकना कथ बंधन की राह में घत नहीं जाए दूर घतना अभी दूर बहुत है दिली, मत उरवा ले ना खिली, तुम्हारा काम है पलटना पतना से मैं नहीं पतना, ओउय पतना, चल हटना नवीन जी ने कहा कि ये अपने बिहार भवन के लिए जमीन खोजने आये हैं अब मुझे ये नहीं पता कि वो बिहार भवन के लिए जमीन खोजने आये थे अपनी जमीन तरसने के लिए आये आये हैं जमीन को तलाशने तो प्लीज करें कोई खट पटना नाच नहीं जाने और आंगन भी तेड़ा हो तो काहे का मतकना अरे नाच नहीं जाने और आंगन भी तेड़ा हो तो काहे का मतकना हम तो इगनोर करेंगे, फो कतना शोर करेंगे कतक वालों से ना अतकना, पतना से मैं नहीं पतना यकना ही रपतना उधर से भी नवीं जी ने भी इग्णोर कर दिया है इस पूरी मुहिम को देखे हमारा स्टांड बिल्कुल फ्लियर है कॉंग्रेस पार्टी हर उस पार्टी के साथ लड़ेगी जो देश के लिए सबसे पहले लड़ेंगे जो देश में अभी अत्याचार हो रहा है तो देश में भ्रहष्टाचार हो रहा है इस बात पर मैं भी कुछ लिखके लाई हूँ कि आज देश की स्थिती क्या है जोटी योजनाओं के नाम पर माया जाल बुना जा रहा है बेरुजगारी के बजार का मुनाफा बढ़ता जा रहा है महंगाई के दलदल में आम इंसान फस्ता जा रहा है सत्ता की लालश के चक्कर में सरकार का रुप्य से भी जादा इमान गिरता जा रहा है देश की अर्थविवस्था का काम तमाम है मुद्दो की बात दूर जुमलो का आलम सरयाम है धरम के नाम पर शोर सुभा शाम है बेरुजगारी ब्रश्टाचार है हर जगा बड़ी बड़ी बातों का ताम जाम है तो इन मुद्दों को मद्दे नजर रखते वे जो साथ मिलकर देश को सबसे पहले रखकर देश की जनता को सबसे पहले आगे रखकर साथ मिलकर लड़ना चाहेगा उन सबका स्वागत है और जो मोदी सरकार बार बार कहा जाता है कि हमें मोदी जी से नफरत है हमें किसी से काम बिगड़ जाएगा भाई साब सुनिए गालोग जी सभी वी पक्छी एक हुए हैं इनकी मीटिंग से डरियो ये मिलके बहमत पालेंगे तुम देखते रही है अखलेस का गुसा भारी है हर दल से मिलना जारी है पटना वाले बाबुजी की पटना एक से भी यारी है एनसीपी की शिव सेना से मिलकर अच्छी तैयारी है प्लानिंग रेडी अब सारी है गठ बंदन लगता भारी है और जिसको समझ रहे हो ढुलमुल ऐसे राहुल से डरियो यह मिलके बंद पालेंगे तुन देखते रहे हैं यह मिलके बंद आंध्रा मेरे डी के सियार तूफान बनाए बैठे हैं चैन्नई वाले इस्टालिन जी लुंगी को उठाए बैठे हैं इडी के सताएं बैठे हैं सब शक्ति जुटाएं बैठे हैं और यह पंग्दी कम कर देना छमता ऐसी माया ममता से डरियो यह मिलके बहुँमत पा लेंगे तुम देख दे रहे हो इसका इलाज है कोछ सब आपके एडी के सताएं सारे अच्छा आप चुदाओं में जाते हैं और उसके बाद लड़ते हैं किस मामले में लड़िएगा क्या बोलके लड़िगा हाँ जी हम प्रष्टाचार का रहे थे इनोंने एडी हमारे पीछे लगा दीसले में बहुमत दो आप दो तीन बाते देखो जहां पर बैठें उससे ठीक 10 किलोमेटर दूर दिली शुरू हो जाता है हां जी हम कसम खाते हैं जी दो रूम से ज़्यादा के कमरे में नहीं रहेंगे जी हां जी हम इंडिया गें करप्शन है रेवलूशन के पार्टी हम निकले हैं जनमें पैदा हैं करप्शन के अन्ना की छाती पे बैट के अन्ना की कमाई खाने वाले आज 171 करोड के बगले में रहें रहें और इस देश में इंस्पिरेशन फोर सबके लिए कॉंग्रेसी रहती है गलत कारणों के लिए मैं बता दे रहा हूं सर ये कॉंग्रेस की स्थिति क्या चल रही है इसमें राजस्थान पर सबकी नजर है सचिन पाइलेट अशोक गहलोत के बीच में खीचा तानी चल रही है सचिन जी ने अप अंगरेस का दफतर क्लोज करके मानेंगे और अभी बयान उन्होंने दिया है कि मेरे नेता जो है वो राहुल सुनिया गांधी है तब सुनिएगा ये बयान सुनकर खड़गे जी सोचते होंगे कि जान बूज कर मुझे चिढ़ाया है क्या अगर नेता राहुल सोनिया ही है तो मुझे एकजिट पोल के फोटो के लिए अध्यक्स बनाया है क्या और एक मजे की पंक्ति आलोग सर दाली बजाईएगा आप इस पर बनाया है क्या शायद दोनों नेता नाशोक जी सचिन जी शायद दोनों नेता बीजेपी से प्रभावित होकर मचल रहे हैं दोनों एक दूसरे के लिए ना खाऊंगा ना खाने दूंगा की थेयोरी पे चल रहे हैं इस तरह तो बना बनाया प्रेस्टीज खो जाएगा ऐसे आपसी संघर्ष से विकास का तो पता नहीं पर सत्ता वापसी के सपने का नास हो जाएगा और राजस्थान में चुनाओ है आप सोचेंगे कि विरोधियों के छक्के छुडा देंगे पर गहलोजी जादूगर हैं उन्हें अपना पत्ता साफ होने का शक भी हुआ तो पार्टी का कबूतर बना के उड़ा देंगे जो परिवर्तन चा रहा वो जनता बहुत गुनी होगी सोच समझ के लोगों ने अपनी सरकार चुनी होगी आप सोच रहे करनाटक ने क्यों कांग्रेश को जिता दिया क्योंकि वहां के लोगों ने सायद मन की बात सुनी होगी चार पंक्तिया आपका और सुना रहा हूं बीजेपी की खिड़की और बंद किया है फाटक को जनता ने इग्नोर किया भक्तों के हरनाटक को बहुत रहलिया कि तुमने जोक दिया सब ताकत को फिर भी बोलो कैसे तुम हार गए करनाटक परिणाम को लेकर मिराजणेति में होता है तो हार जीट लगे जाती है अतल जी किख म Пос seeking हम अंहीड गिस अलोग जीद में जीट में विद विए सुनाते हैं हार्वे भी सुनाते हैं अल्साल ची अभी यूपी में एक स्टेट्मेंट आया सफा सरकार से सिएपाल सीम जी का चाचा जी का कि यूपी में जो मंत्री है ना उनकी इतनी भी हैसियत नही cancer नहीं कि बाख्यारas की सक्तियों का एहसास हुआ है मैंने देखी बड़े करीब से देखी उनके पास इतनी सक्तियां थी कि अकेले नीसमलती थी उनके कई बतीजे समालते थे जितने भी युवा नेता सब उनको सगा-चाचा बताते तो खुदको बतीजा बताते है ना अब ऐसे ही दो बतीजे आप तीन लड़कों को जब पोलिस ने रोका तब एक बोला आज तेरी आफ़त ही आई है चाचा जी का हूँ सगा बतीजा जानता नहीं क्या बाइक भी ये खुद चाचा नहीं दिलवाई है तो पोलिस वाला बोला अब दूसरा बतीजा अब सकती हैं असली पता चलेगी तो पोलि सब्सक्राइब को जीतता नहीं जानकारी में तो कोई नहीं जीतता ऐसे ही सब्सक्राइब नहीं चलते यूथ आइकन नहीं चलता भाजपा के आगे कोई बिगट बंधन नहीं चलता बनाते हैं यह हर सेजन में टीम IPLC पर बनाते हैं यह हर सेजन में टीम IPLC पर कभी प्लेयर नहीं चलते, कभी Captain नहीं चलता, कभी प्लेयर अब प्लेयर और केपटन हम भी टीम बदते लिए जल्दी-जल्दी यह सब बाते हुए लिकिन करनाटक चुनाब ने बता दिया किया जनता का क्या देश का मूड है चॉबिस का इशारा है कि सुनो सुनो भी जे पीवा लो सुनो सुनो भी जे पीवा लो चाहे जितना जोड लगा लो सबसे आगे होंगे रहुल गांधी आरे हमने कहा है तुम भी सुनो वाह बहुत बर्याद हमने सहा है तुम भी सुनो के 24 एलेक्षन का केवल इशारा है समझो ना कम जो अच्छा इतनी जल्दी पलट आपने किसी को देखा है के 24 एलेक्षन का केवल इशारा है समझो ना कम जोर है दो दिन की सत्ता से इतने ना फूलो तुम अपने रहे दौर है लोट कर आये थे लोट कर फिर से आएंगे अब ये कर नाटका से ही करके दिखाएंगे तब भी कहा था अब भी सुनो अरे सुनो सुनो भी जेपी वालो चाहे जितना जोड लगा लो सबसे आगे होंगे राहुल के सबसे पुराने हैं दलोक शाही के यूही बेखरते नहीं तपते नहीं आच मैं जो कभी सोने जैसे निखरते नहीं ना डरे थे कभी आगे भी डर न पाएंगे वक्त की आच से हम तब के निखरते जाएंगे तब भी कहा था अब भी सुनो यह पॉजिटिविटी कॉंग्रेस के अंदर है जो जो तो लगाया काफी लगाना भी चाहिए पता मान रहे कि पहले से जोर ही नहीं लगाते थे अब लगाने लगे लेकिन वो जो अब जो उस जोर का यह इस बार वैसा रिजल्ट क्यों नहीं देखिए ऐसा है कि पिछले बार भी मैंने कहा कि सबसे बड़ी पार्टी हम लोग बने थे लेकिन सरकार इन लोग ने बना ली उसके एक साल के बाद लोग सबाट चुना हुए हमारा 38% से वोट च है इनकी सरकार बननी नहीं नेगेटिव बाते करनी नहीं है जो भनाई नहीं डीं और आव प्रताफ फोजदार से उत्रप्रदेश के निकाये जुनावों के परणाम सुनी है। और उसके हेंडल पे तांगा है कमंडल मित्र। और उसके हेंडल पे तांगा है कमंडल केरियर पर बिठाके बावा गाहे ले गए। हाथी हाथ मलते रहे हैंड़ पंप हाथी हाथ मलते रहे जोरजार जीत करके बाय वाय ले गए। जोरजार जीत करके और आप ताजीदाना जोरजार जीत करके बाय वाय ले गए। और लगता है चोबीस में ऐसे ही जीतेंगे ये जैसे अब जीत करके निकाहे ले गए। ये चंद भी मुझसे चिड़कर बोला बंद करो ये लिखना और जिन पर लिखते उनका खुद ही बंद हो गया देखना अच्छा है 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 चंद भी मुझसे चिड़कर बोला बंद करो ये लिखना और जिन पर लिखते उनका खुद ही बंद हो गया देखना अभी पीछे क्या हुआ आपने देखा होगा कि BJP के बहुत सारे भाषन आपको सुनने को मिले होंगे उनको जरा ध्यान से उसकी समीक्षा कीजिए तो आप क्या पाएंगे BJP के भाषनों में क्या होता है वही कवीता सुनना अब BJP के भाषन में क्या होता है इतिहास की बात विपक्ष पर आरोप बयानों पर हाई हाई खुशहाली का वादा जैसे कोई चिप्स का पैकेट हो काम की चीज कम और हवा सबसे ज़्यादा सटीह बढ़ा हुआ हवा सबसे ज़्यादा ठीक है राजनीती है गर्म तवे पर दो रोटियां फालतू भी सेख ली जिये सस्ते डाटा की चर्चा तो हो गई अब महंगा, दूद, तेल, आटा भी देख लीजिए डाटा भी देख लीजिए पर फुरसत कहां होगी पर फुरसत कहां होगी जीत के तरीके खोजने में लगे होंगे 24 वाले चुनाओं के लिए राइमिंग वर्ड्स वाले नए नारे सोचने में लगे होंगे क्योंकि अच्छे दिनों वाली गठरी अब खोल नहीं सकते और अगली पंक्ती लोजिकल लग जाए तो एक बार जोरदार ताली बजाना क्योंकि अच्छे दिनों वाली गठरी अब खोल नहीं सकते और पुराने नारों में से एक भी नारा दोबारा बोल नहीं सकते और रहा सवाल बार बार क्या कहते हैं तो जनता हमको क्यों जिता रही है तो हम कैसे जीत रहे हैं तो उस पर कहता हूं रहा सवाल बार-बार जीतने का तो कमल कोई अपने आप नहीं खिल रहा है बस कोई विकल्प तैयार होने तक टेंपरोरी बेनिफिट मिल रहा है बहुत बढ़िया बहुत बहुत धन्यवाद किया कभी साहब किस विकार रोकती है कोई विकल्प ही नहीं है सकताब आपने तो जिरो दी आयर कॉंग्रेस पार्टी ये विपक्ष को नजता आज कल बहुत बहुत समस्तार है आजकर यही गाना का रही है रब नंगे भी खूब जोड़ी बनाई है जनामि मोदी भिला जवाब है, योगी भिला जवाब और देखो राख्ल हु याँ हो खड़ के मोदी पे रोज भड़ के पहले तो गाली काफी फिर मांगते हैं माफी सत्ता के बन के रो हर बार हार भोगी मुश्किल बहुत ही होगी मोदी के बाद योगी ब्रस्टों के हाल होंगे फिर ज्यादा और खराब मोदी बिला जबाब है योगी बिला जबाब और कांग्रिस क्या किये अपनी सुना न पाए मुद्दे भुना न पाए जब जब जुबान भटकी मोदी से खाई पटकी इसलिए 24 का पल खिलेगा भगवे का दल खिलेगा भारत अटल खिलेगा फिर से कमल खिलेगा और ये जो ना गठ बंधनों के मुख से हाए गठ बंधनों के मुख से हट जाएंगे नकाब मोदी भीला जबाब है योगी भीला जबाब और यही प्रणाम हुआ कि उत्तरपदेश में निकाय चुनाओ योगी जी जीत गए और उसके बात क्या हुआ सुनो विपक्षी अब जिद छोड़ो सुनो विपक्षी अब जिद छोड़ो मालो मेरी बात यूपी की जनता है योगी बाबा के साथ कबसे बीमार बैठा हाती बेचैन है अपने पहियों में उलजी साइकिल की जैन है अब केवल कोस ना ही इन सब का काम है जनता के होटों पे तो जै जै श्री राम है जनता के होटों पे तो जै जै श्रीराम है राहुल जी भी घूम रहे हैं अरे राहुल जी भी घूम रहे हैं लेकर खाली हाथ यूपी की जनता है योगी बाबा के साथ तो बाबा करते क्या है होता इलाज अब तो गुंडों का रोज है बाबा के पास में हर दम बुल्डोज अर्डोज है और तुम केवल माफिया के मरने पे चीख लो कैसे सरकार चलाते बाबा से सीख लो 24 में फिर करेगी जनता और 24 में फिर करेगी जनता वोटों की बरसा यूपी की जनता है योगी बाबा के साथ बाब बाब धन्यवाद शुक्रिया कि स्टंपिंग के चांस हैं सम्हाल कर खेलिएगा लांगी नहीं जाए ऐसी क्रीज की जरूरत है निचले और सीर सुनेत्वत्य के बीच अब संबाद वाले किसी ब्रिज की जरूरत है करना स्टोर सीखो अपने नेताओं को करना स्टोर सीखो अपने नेताओं को सुना रहा हूं इतनी देर से करनाटक करनाटक नहीं है उत्तर प्रदेश ही प्रधान मंत्री तैकरता है असी लोग सबाह है यूपी में कांग्रेश का ना पूछो किस पार गए हैं आये थे चौथे नंबर पे वैसे ही इस बार गए हैं ये कंडीसेन ने इनकी मत पूछो तो अच्छा है कल रात में सपना देखा था उसमें भी आर गया है करनाटक पर क्यूं चर्चा हो रही है क्यूंकि जैसा मैंने कहा था संकट मोचन का अपमान किया बजरंग बली जी का आप मान किया करनाटक में जवाब मिला और बजरंग बली जी किसके सबसे भड़क्त है राम लल्ला के है ना अब उसके बाद अगला जवाब राम जी देंगे और उत्तर प्रदेश से आएगा तो देखते जाए करनाटक से शुरुआत हुई है उत्तर प्रदेश पे जाएगी कॉंग्रेस की मेमरी ऐसी हो गई है कि यूपी का फुल फॉर्म भूल गया आप करेंगे लोग सवाजी तेंगे लिए राम भगवान का अपमान किया तो एक वेक्टी अमेठी से वाइड नाट पहुंच गया अब बजरंग बली का अपमान इनों बजरंग दल के साथ अब बहुत प्यार है और मेरी बात भी मानते हैं पिछले वार जब आए थे जी डीउ से तो मैंने का आप जल्दी भाजपा में जाने वाले और वो चले गई तुम्हेर यह पेहराओं सर आलोक जी यह कहरें थे क्यों चलेगे क्यों चलेगे क्या बात है मैंने की याड़ वो ही जग çal ऐसी है कैसी हर आदमी को पता होता है अपने कर्मों का बरना गंगा में भीर ऐसी थोड़ी होती है अच्छा है अच्छा है मैं खोल देता हूँ इसके कल यूग में भाजपा का रामराज जी आया है पिटने को चूज एक डौन कर लीजिए पिटने को चूज एक डौन कर लीजिए और धरती का निरीय प्राणी खुद को समझिये मांगते विकारी वाली टौन कर लीजिए के आख बंद करो यहां कुछ नहीं देखना है बोल ये भी नहीं पूरा मोन कर लीजिए बोल ये भी नहीं और बदे के पंक्ति आ रही है समर्थन करना समझा जाए बोल ये भी नहीं पूरा मोन कर लीजिए और जान भी बचानी है और जेल नहीं जाना है तो फटा पट बीजेपी जोन कर लीजिए अच्छा ये एक ही जगह है ये कैसी के घूटा लों की बैतरनी से पार लगाने वाला गूटा लों की बैतरनी से ये पार लगाने बाला और यही शुरक्षा का बच्चा है प्यारे जान बचाने वाला आप तो खुद डॉक्टर हैं मैं वही कह रहा हूं कि अब थोड़ा इंका इलाज करते हैं सुदीब से बोलते हैं करने के लिए आपने भाई सब मैं एक खतम कर लूँ आपने कहा कि यहां पर आकर बिलकुल चुप हो जाईए है ना मुझे तो बोलने के लिए लाए गया है तो चुप भी नहीं आपने कहा एक डॉन चूज कर लीजिए आप देखिए देश भर में कितने डॉन चूज कर लिए हमारी पार्टी ने कहां से कहां चले गये उत्तर प्रदेश बिहार अब बिहार अगरवडा रहा है उसको भी ठीक कर लेंग जनता को तैक करने दीजिए एक बेरोजगार की जनता आप भी कर लीजिए विचाय सचिन पाइलेट घूम रहे हैं राजेस्थान में तमाम रेवडी कल्चर की बात हुई तमाम रेवडी कल्चर की हमारे यहां तो मंदिर में पूजा करते हैं आरती होती है उसके बार ले जनावे आली गहलोत लेकर थाली किसकी उतारें देखो आरती हो मया भाती वे रोधी उन्हें पारती उनका बयान है कि गहलो जी किसको ज्यादा मान सम्मान देते हैं सौनिया जी को दे रहे हैं अब सुन्द्रा जी को बेगाने अपने लगते हैं और अपने बेगाने जि जिसको छपन भोगत मिलने मिले न सूखे दाने याने मारें वो फूक करारी हो मैया जो तपे मारी दुश्मन से आरी बनता धारती हो मैया देखो ओतारें किसकी आरिश्वामुचे गहलो जी ने भी कुछ कमी नहीं छोड़ रखी के कभी कहें गदार निकमा कभी कहें कोरोना अर जादू गर पे किया है जाने कैसा जादू टोना है रोना मैडम उनको ना भाती रानी मा लागे साथी सी एम की कुरसी नहारती हो मैया देखो ओतारें किसकी आरिश्वामुचे और आखरी देखिएगा वो अब क्या करने जा रहे हैं कि जनसंग घर्ष करेंगे और अभी क्या बतलाएं क्या आगे वर्ष करेंगे जन्ता इतनी ना भोली भाली रोटी पलटने वाली रोटी पलटने वाली कुरसी पलट के है तारती ओ मैया देखो ओ तारें किसकी आरिश्वामुचे बोल सेरा बाली मैया की आलोग जी सर कांग्रेश के एक नेता ने दावा किया है कि भाजपा के कई नेता संपर्क में है और जैसे मद्द परतेश के दीपक जोसी कई-कई बड़े नेता बड़े भाजपा के जा रहे हैं और जिस तरह जा रहे हैं मुझे क्या लग रहा है सुनिएगा बीजेपी के घर संकट आने वाले है बीजेपी के घर संकट आने वाले है सब धीरे धीरे छोड़के जाने वाले है बीजेपी के घर संगट लने वाले है क्यों? क्याते क्या हैं? भाजपा तो हर जाई है, अपनों के लिए ही खाई है बाहर वाले को मलाई है, अंदर वाले को खटाई है इसलिए राहुल के घर पे खाट बिछाने वाले है सब धीरे धीरे छोड़के जाने वाले हैं सब धीरे धीरे छोड़के जाने और यह सब ओता क्यों है बाजबा को भी देखना चाहिए सिंधिया पे आँख लगाए थे बंगाल में इडी फसाए थे अब आपके नेता बहके हैं तुमने उनके बहकाए थे जो बोया वो ही काटके खाने वाले हैं सब धीरे धीरे छोड़के जाने और यही प्रणाम देख करनाटक की तस्वीर बता रही है 24 की तस्वीर लेकिन क्या है ना कॉंग्रेस बहुत होशियार हो गई है शाब कैसे होशियार हो गई है बतारों पंक्तिया सुनना आप कि कॉंग्रेस गठबंधन का गोला देकर सब को भरमा रही है पीम तो बनाएगी अपना और मेहनत नितीश कुमार से करवा रही है और नितीश कुमार से करवा रही है और नितीश जी ने क्या कहा है मुझे पीम नहीं ब पंग्तियां सुनना कुछ लोग अपनी बात पर कायम रहने वालों पर विश्वास जताते हैं और अगली पंक्ति आ रही है बात पसंद आ जा तो उठा लेना कुछ लोग अपनी बात पर कायम रहने वालों पर विश्वास जताते हैं सिम्रन भी दो बार पलट पलट बोलने पर पलटी थी ये तो बिना बोले ही पलट जाते हैं पलट जाते हैं और कॉंग्रेस का शाही अंदाज कम नहीं हुआ आखिर दशकों शासन का स्वाद चखा हुआ है लोगों के घर घर जाके बतियाने के लिए पार्टी ने सीम रखा हुआ है पार्टी ने सीम रखा हुआ है लेकिन एक बात तो सिद्ध हो गई के महत्त्य कांग्शा पूरी हर एक नहीं हो सकती है जब तक अपना स्वार्थ सिद्ध नहों विपक्ष की पार्टीयां एक नहीं हो कि नितिश जी पीम बन सकते हैं या नी देखिए इस देश में को भी प कवी बन सकते हैं यहीं तो हमारे देश की खुब सूरती है कि यहां पर डिमॉक्रिसी है वह डिमॉक्रिसी जिसको यह दबाने की कोशिश कर रहे हैं वह डिमॉक्रिसी जिसके साथ भारतिय जंता पार्टी खिलवार कर रही है और मुझे समझ नहीं आता कि नितिश जी से इत मिले उनको क्या मिला बदले में मौत तो वो किस चीज के लिए लड़ रहे थे आपके और हमारे आने वाली पीडियों के भविश्य के लिए तो उसी तरीके से अगर कोई महनत कर रहा है इस देश को ऐसे राज से हटाने के लिए जो बार-बार दबाये जा रहा है जहां पर अर कि अगर को अगर को अगर के लिए और राहुल गांधी जी के लिए एक लाइम पढ़ना चाहूंगे एक अकेला पार्थ खड़ा है भारत वर्ष बचाने को सभी कोरव साथ खड़े है केवल उसे गिराने को उधा बाद ता कि सब पंडवों के साथ है महाबारत आपने अच्छे से पड़ी नहीं लगता है को अधा मेरी जोन लीजिए भक्त दिन को कहें रात तो रात कहो तुम बच्ट दिन को कहें रात तो रात कहो तुम थपड को कहें लात तो लात कहो तुम इनसे बहस की तो पस्ताओगे जरूर कि शबजी को कहें भात तो भात कहो तुम यह होता है क्वाउर कौना रहा है पाइलिट गई है यह करा कौन रहा है केबल पाैलेट नहीं है कई सारे से हो रहा है फनाने हैं तो मुमकिन है इनी नहारे से हो रहा है यह राजेकρ स्थान का रायता यूओं नहीं पहला यह सब चालक जी के इसारे से हो रहा है कि हाथ की उंगलियों को बांधनी थी मुठी जब मुठी नहीं बांधी बस अंगूटे ही दिखाए हूं और प्रयोग देखना हाथ को ना सूज रहा हाथ और इसमें भी कई हाथ वालों ने ही हाथ आ जुमाई है कांग्रेस के बीदे को ऐसे दिन आए है और पाइलट जी इसमें सहयोग कर रहे हैं लास्ट में फसाने वाला नी बुले के आए कि और ज्यादा अच्छा है और जो चिंता कर रहे है बाजपा के तरफ से जैसे अजय जी को चिंता नहीं मुझे भी ज्यादा चिंता नहीं है कि क कांग्रेस के क्या करेगी क्या करेगी मैं फिर से वहीं बात कहता हूं कि कांग्रेस सच्छम है अपने आप में हार के लिए होता क्या है हर बार चुनाओं से पहले कोई ना कोई एक ऐसा बयान आता है एक ऐसा स्टेटमेंट आता है वहीं से पूरा रुख परड़ जाता है त और कयास तोड़ हवा मोड बयान वीर नया नेता उमीद है कि जरूर आपने पाला और पोसा है तैयार हो रहा होगा कोई इलेक्शन से ठीक पहले भाजपा जिताउ टाइब देगा वो बयान हमें पूरा ये भरोसा है यह तो फैक्ट है कि कई बयान ऐसे आ जाते हैं जो बीजेपी अपने साथ अपने फेवर मिले जाती है देखिए बयान तो दोनों तरफ से होते हैं ऐसा नहीं है कि भारतिये जन्ता पार्टी के नेता आप उनको भुना नहीं पाते अब जूट को भुनाना तो अब जैसे अब अब भाद हाली में चला प्रधान मंतरी जी ने इतना बड़ा जूट बोला कि सोनिया गांधी जी ने रैली में जाके ऐसे ऐसे कहा है कहीं पर वो वीडियो नी है मैं चैलेंज करती हूँ और हर रोज हर टीवी चैनल पर जाके मैं बोलती हूँ कि कोई तो वीडियो दिखा ट्वीट तो आपके इता ना जिसमें लिखा था देखिए अब बयान की बात हो रही है ना मोधी जी ने अब मैं यहीं कहती हूँ मोधी जी को आजकल जो इन्फोर्मेशन दे रहा है या उनको जो फीडबैक दे रहा है वो गलत तरीके से दे रहा है देखो सारा कुछ उन्ह गड़े सबसे बडब अराध्य जो हम सब क्या राध्य एं राम जी जिनके सबसे बड़े भक्त हनुमान जी है उन्होंने बदला ऊंध्यर ढूपर राजनीती करने का भी ले लिया कर नाटक से शुरुवात हो गई है ऐसी पूरा देश भी एक एक है क कर के सारे प्रदेश हम प्रियंका जी ने कहा मुझे लगता है दादी की तरफ मुझे भी बड़ी जिम्मेवारी मिलने वाली है लगता ही लोगों ने माल लिया कि राहूल गांधी पांसाल चुनांग नहीं लड़ पाएंगे अयोग हो जाएगे इसलिए देश इंतजार करेगा राहूल की आंधी का यहार जीत तो होती रहती है मुझे पता है पहले कांगरे जीतेगी फिर सरकार आपकी बनेगी इस बात पर बात कहूंगा कि 2018 में सबसे बड़े दल में हम उभड़ेते हैं चाहे करनाटका हो महरास्ट्रा हो 104 भारती जंता पाटी के आए थे कॉंग्रेस 78 थी सरकार कॉंग्र में कौन कितना फिरी दे रहा है कौन कितना फिरी दे रहा है अभी क्या है हजार रुपे दे रही थी बाज़पा सरकार यहां पर है मदबर्देश में कांगरेस करी हम 1500 देंगे कोई वहां पे भी यह हुआ करनाटक में भी यह हुआ बाजपा कुछ दे रही थी उनके हम और ज्यादा देंगे इसकूटी लैप टॉप और गैस भी मिलेगी मुफ्त लंबी होती जाती है लिश्ट ना सिमटती है लिश्ट ना सिमटती और बोट बेंक खिसका तो भटने लगी यह चाती है बोट बेंक खिसका तो भटने लगी यह चाती चाती नहीं भटती तो यह सोगात नहीं भटती हाँ बात है के थाली लोटा बजाए मन की भी बात सुनी थाली लोटा खूब बजाए मन की भी बात सुनी फिर भी यह सोतन महगाई नहीं गटती और जनता भी तो लाल ची गरल फ्रेंड हो चुकी है बिगना गिफ्स दिये अब यह भी नहीं पटती के मुफ्त खोर तुम्हें हमें बनाकर ऐसे न भरमाओ और यह चुनाव जयहाद है प्यारे इससे हमें बचाओ आपके फ्री और दूसरों के फ्री में फर्क है देखिए सबसे पहली बात कि फ्री रेवडी कल्चर हमारा नहीं है इंपावर्मेंट का कल्चर है हमारा आज की तारीक में अगर असी करोड लोगों को पिछले तीन साल से अनाज दिया जा रहा है पांच किलो तो वो इसलिए नहीं कि उस अनाज की उनको जरुरत है वो इसलिए कि उनको एक मजबूत एक संबल मिले कि आपके पीछे सरकार खड़ी है कोरोना हुआ तीन महीने लोग हर चीज बंद रहा फर्स्ट वेव में सेकंड वेव में फिर तीन महीने बंद रहा इमाजिन कीजिए वो रेडी पट्री वाला जो घूम रहा है वो क्या खाता होगा जो दुकान पर कोक्ष का बेचता है जो हम लोग खाते है जा सोची एक घर ओन करने की फिलिंग क्या होती है कि आप घर के मालिक बनगे उस घर पर आप लोन ले सकते हो उस घर से आप विवसाई कर सकते हो चार करोर स्वा चार करोर लो नगर हमने घर दिये हैं बे घरों को घर तो ये फ्री नहीं है लेकिन अगर आप घोशना करते हैं कि अंतिन जार रुपय भत्ता देंगे बेरोजगारी भत्ता किस बात का भत्ता भई साड़े तीन अजार रुप्य हम इंसको देंगी किस बात के भत्ता आप दे रहें एक अंतिम बात एक अंतिम बात बोल की खतम करूंगा अगर हमारी नीतिया इतनी खराब होती नौ साल से देश बरबाद हो गया था लोगतंत्र खतम हो गया था मीडिया गोदी मीडिया हो गई कि अगर नंबर 1 कहां से आज पूरे विश्व में भारत कि जो पहचान बनी है जो साख बनी है पासपोर्ट की जो इस्जत बनी है अब बढ़ा है वह किसको नहीं पचड़ा है यह सवाल है कवियों निकाल लिए इसको हवाई-पाहर को आगे ले जाते हैं अगर जुट बोल पाप है तो आत्म विश्वास से जूट बोलना मोदी नीती है अब यह कह रहे हैं कि यहां पर आपने फ्री की बात करी इनको बड़ा दुख था यह भूल जाते प्रदान मंत्री जी ने किस तरीके से रेवडी कल्चर की उपर हमला किया था और कितनी रेवडिया इनोंने करना बात है और आपको कहां समझ आएगा जी बेरोजगारी आप लोगों ने बेरोजगारी का बजार तो लगा दिया है करनाटक में बोल रहे थे कि यहां पर सबके पास रोजगार है रोजगार है दो दिन पहले की खबर है बेंगलूरू में कॉगनिजिंट कंपनी ने 36 लोगो को बेरोजगार कर दिया तो बेरोजगारी का बजार ही लगाया है और ये कहते हैं हम गन बना रहे हैं गन बना रहे हैं अजी गन से क्या हमारे घर में राशन आ जाता है ये गोली चलाते है तो क्या उससे हमारे वहां पे घर में जो आटा है उसके दाम कम हो जाएंगे सिलिं अगर गन बन रही है यह बन रही है अगर आम जनता को रोटी सबजी तेल गैस खरीदने के लिए नॉर्मल जिंदेगी जिताने के लिए भी संघर्ष करना पड़ रहा है वह गन से पेट भरा जाएगा क्या अभी आप जिस पार्टी में पहले से सर उस पार्टी के जो पार्टी है आपके मुख मंत्री जो रहे वो अभी भुबनेश्वर गए नवीन पतना एक जी इसको मनाने के लिए कि वही एक प्रधान मंत्री पत का कैंडिडेट मैं भी हूं इसमें भी पेजा गौर लगाया करकि दिएगा जोंकि बहुत सारे गूम रहे हैं नवीन जी न और भुबनेश्वर प्रतिक हैं कि पतना से मैं नहीं पतना वे ह्तना है तो आख समर्चन बढ़ाई लेगा ारे पतना से मैं पत ना से मैं नहीं पतना वे हत ना चल हटना पतना यक नहीं रह पतना ओई पतना हम मोदी के कायल हैं मत समझो हम पागल हैं यार आसा नहीं ने पतना पतना से नहीं मैं पतना ओई हटना चल हटना पतना से मैं नहीं पतना ओई पतना प्रतीग्रेगी का द्रश बनाया है नवीन जी ने कहा कि ये अपने बिहार भवन के लिए जमीन खोजने आये हैं अब मुझे ये नहीं पता कि वो बिहार भवन के लिए जमीन खोजने आये थे अपनी जमीन तरसने के लिए आये आये हैं जमीन को तलाशने तो प्लीज करें कोई खट पटना नाच नहीं जाने और आंगन भी तेड़ा हो तो काहे का मतकना अरे नाच नहीं जाने और आंगन भी तेड़ा हो तो काहे का मतकना हम तो इगनोर करेंगे, वो कतना शोर करेंगे कटक वालों से ना अटकना, पतना से मैं नहीं पतना नवीन जी ने भी इग्नोर कर दिया है इस पूरी मुहिम को देखे हमारा स्टांड बिल्कुल फ्लियर है कॉंग्रेस पार्टी हर उस पार्टी के साथ लड़ेगी जो देश के लिए सबसे पहले लड़ेगे जो देश में अभी अत्याचार हो रहा है तो देश में भ्रहष्टाचार हो रहा है इस बात पर मैं भी कुछ लिखके लाई हूँ कि आज देश की स्थिती क्या है जोटी योजनाओं के नाम पर माया जाल बुना जा रहा है बेरुजगारी के बजार का मुनाफा बढ़ता जा रहा है महंगाई के दलदल में आम इंसान फस्ता जा रहा है सत्ता की लालश के चक्कर में सरकार का रुप्य से भी जादा इमान गिरता जा रहा है देश की अर्थव्यवस्था का काम तमाम है मुद्दो की बात दूर जुम्लो का आलम सरयाम है धरम के नाम पर शोर सुभा शाम है बेरुजगारी ब्रश्टाचार है हर जगा बड़ी बड़ी बातों का ताम जाम है तो इन मुद्दों को मद्दे नजर रखते वे जो साथ मिलकर देश को सबसे पहले रखकर देश की जनता को सबसे पहले आगे रखकर साथ मिलकर लड़ना चाहेगा उन सबका स्वागत है और जो मोदी सरकार बार बार कहा जाता है कि हमें मोदी जी से नफरत है हमें किसी से कि यह जो मीटिंग हो रहे हैं इनको हलके मतलों बहुत हलके मिले रहे हैं काम बिगड़ जाएगा भाई साब सुनिए गालोजी सभी विपक्छी एक हुए हैं इनकी मीटिंग से डरियो ये मिलके बहुमत पालेंगे तुम देखते रही हो अखलेस का गुसा भारी है हर दल से मिलना जारी है पटना वाले बाबुजी की पटना एक से भी यारी है एनसीपी की शिव सेना से मिलकर अच्छी तैयारी है प्लानिंग रेडी अब सारी है गठ बंदन लगता भारी है और जिसको समझ रहे हो ढुलमुल ऐसे राहुल से डरियो यह मिलके बहमत पालेंगे तुन देखते रही है यह मिलके बहमत आंध्रा मेरे डी के सी यार तूफान बनाए बैठे है चैन नई वाले स्टालिन जी लुंगी को उठाए बैठे है इडी के सताए बैठे है सब शक्ति जुटाए बैठे है और यह पंग्दी कम कर देना च्छमता ऐसी माया ममता से डरियो यह मिलके बहमत पालेंगे तुम देख दे रही हो इसका इलाज है कुछ सरा आपके इडी के सताएं सारे बहुमत क्या हुआ है क्या कि मिलके बना लेंगे सब खालेंगे अच्छा आप चुदाओं में जाते हैं और उसके बाद लड़ते हैं किस मामले में लड़िए क्या बोलके लड़िगे हां जी हम रिष्टा चार कर रहे थे इन्होंने इडी हमारे पीछे लगा दीसले में बहुमत दे दो आप आप दो तीन बाते देखो जहां पर बैठें उससे ठीक 10 किलोमेटर दूर दिली शुरू हो जाता है हां gingerव कसम खते हैं जी दो रू मसे ज़्जाना के कमरे में नहीं रहेंगे जी उर्फाश्ती हमने दी काव इंडिया करप्शन है रेवलुशन की पार्टी हम निकले हैं जन में पेदा है करप्शन कि अन्ना की छाती पर बैटके अन्ना की कमाई खाने वाले आज 171 करोड के बगले में रहे हैं थे इस देश में इंस्पिरेशन फोर सबके लिए कॉंग्रेसी रहती है गलत कारणों के लिए मैं बता दे रहा हूं सर ये कॉंग्रेस की स्थिति क्या चल रही है इसमें राजस्थान पर सबकी नजर है सचिन पाइलेट अशोक गहलोद के बीच में खीचा तानी चल रही है सचिन जी ने अपना एक मूर्चा खोल लिया है अब कविता सुनिया आनन लीजिए के लगता है अपने लिए कुरसी का रास्ता खोज करके मानेंगे एक सचिन वो हैं जो ओपनिंग करते थे एक ये हैं जो कांग्रेस का दफ्तर क्लोज करके मानेंगे कि मेरे नेता जो है वो राहुल सोनिया गांधी है तब सुनिएगा ये बयान सुनकर खड़गे जी सोचते होंगे के जान बूज कर मुझे चिढ़ाया है क्या अगर नेता राहुल सोनिया ही है तो मुझे एकजिट पोल के फोटो के लिए अद्यक्ष बनाया है क्या अद्यक्ष बनाया है क्या और एक मजे की पंग्ति आलोक सर दाली बजाईएगा आप इस पे बनाया है क्या शायद दोनों नेता शायद दोनों नेता बीजेपी से प्रभावित होकर मचल रहे हैं दोनों एक दूसरे के लिए न खाऊंगा न खाने दूंगा की थेओरी पे चल रहे हैं इस तरह तो बना बनाया प्रेस्टीज खो जाएगा ऐसे आपसी संघर्स से विकास का तो पता नहीं पर सत्ता वापसी के सपने का ना सो जाएगा ना सो जाएगा और राजस्थान में चुनाओ है आप सोचेंगे कि विरोधियों के छक्के छुडा देंगे पर गहलोजी जादूगर हैं उन्हें अपना पत्ता साप होने का शक भी हुआ तो पार्टी का कबूतर बनाके उडा देंगे जो परिवर्तन चा रहा वो जनता बहुत गुनी होगी सोच समझ के लोगों ने अपनी सरकार चुनी होगी आप सोच रहे करनाटक ने क्यों कांग्रेश को जिता दिया क्योंकि वहां के लोगों ने सायद मन की बात सुनी होगी चार पंक्तिया आपका और सुना रहा हूं बीजेपी की खिड़की और बंद किया है फाटक को जनता ने इग्नोर किया भक्तों के हरनाटक को बहुत रह लिया कि तुमने जोक दिया सब ताकत को फिर भी बोलो कैसे तुम हार गए करनाटक फिर एक सब्सक्राब करनाटक को बीजिए बीजया तुम्हार बन दोटाया वानिया जीत लगे जती है अचल्जी की कविता है ना हारमे ना जीत में किंचित नहीं भावीत में संघर्षपत पे जो मिला यह भी सही वो भी सही इसे हम तो संगाशुरत हैं, पिछले बार भी करनाटकान नहीं लोगों ने मिलके सरकार बना ली थे जब भी ज़र आरते हो यही वाली कवता सुनाते हैं अलोग जी अभी यूपी में एक स्टेटमेंट आया सफार सरकार से स्योपाल सिंग जी का, चाचा जी का कि यूपी में जो मंत्री है ना, उनकी इतनी भी हैसियत नहीं कि बाबू ये चपरासी का ट्रांसफर करा सका हैं तो मुझे एकदम से उनके कारेकाल में चाचा जी की सक्तियों का एहसास हुआ मैं नहीं देखी, बड़े करीब से देखी उनके पास इतनी सक्तियां थी, कि अकेले नहीं समलती थी, उनके कई बतीजे समालते थे जितने भी युवानेता सब उनको सगा चाचा बताते थे, खुद को बतीजा बताते है ना, अब ऐसे ही दो बतीजे आपस में टकराए, एक चौराए पे मिले, उनके बीच में क्या बात्चीत भी सुनिए कि तीन लड़कों को जब पुलिस ने रोका तब, एक बोला आज तेरी आफत ही आई है ये है असनी सक्ति, पुलिस वाले को अड़का दिया तीन लड़कों को जब पुलिस ने रोका तब, एक बोला आज तेरी आफत ही आई है चाचा जी का हूँ सगा बतीजा जानता नहीं क्या, बाइक भी ये खुद चाचा नहीं दिल लवाई है तो पुलिस वाला बोला, अप दूसरा बतीजा सेंगा, अप सक्तिया असनी पताच चलेगी तो पुलिस वाला बोला चल साइड में लगा ले बाई, जानता हूँ तूने सारी बात ये बनाई है तेरे जैसा ही बतीजा, चाचा जी का मैं भी तो हूँ मेरी नौकरी भी चाचा नहीं लगो भाई और रही बाद गटबंदन की जो चल रहा है तो मैं एक मुक्तक समाता हूं चोटा समागा कई बार गटबंदन बने और हर बार फेल हो जाते हैं जैसे आजकल क्या होता ना IPL पर टीम बनती हैं ऐसे हम कई लोग बनाते हैं उसमें प्लेयर और कैप्टन चुनते हैं लेकिन कोई जीतता नहीं जानकारी में तो कोई नहीं जीतता ऐसे ही कई बार हुआ सुनिए बुआ बबुआ नहीं चलते यूथ आइकन नहीं चलता भाजपा के आगे कोई बिगट बंदन नहीं चलता बनाते हैं ये हर सीजन में टीम आई पी एल सी पर बनाते हैं ये हर सीजन में टीम आई पी एल सी पर कभी प्लेयर नहीं चलते कभी कैप्टन नहीं चलता कभी प्लेयर अब प्लेयर और कैप्टन हम भी टीम बदल से हैं जल्दी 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 ये सब बस्टिम में जाना तो करना तक चुनाब ने बता दिया किया जनता का क्या देश का क्या मूड है 24 का इशारा है कि सुनो सुनो भी जे पी वालो सुनो सुनो भी जे पी वालो चाहे जितना जोड लगा लो सबसे आगे होंगे राहुल गांधी अरे हमने कहा है तुम भी सुनो वहाँ बहुत बर्याद हमने सहा है तुनी सहा है के 24 election का केवल इशारा है समझो ना कमजो अच्छा इतनी जल्दी पलट वह आपने किसी को देखा है के 24 election का केवल इशारा है समझो ना कमजोर है दो दिन की सत्ता से इतने ना फूलो तुम अपने रहे दौर है लोट कर आये थे लोट कर फिर से आएंगे अब ये कर नाटका से ही करके दिखाएंगे तब भी कहा था अब भी सुरू अरे सुनो सुनो भी जेती वालो चाहे जितना जोड लगा लो सबसे आगे होंगे राहुल गांधी के सबसे पूराने हैं दलोक शाही के यूही बेखरते नहीं तपते नहीं आच मैं जो कभी सोने जैसे निखरते नहीं ना डरे थे कभी आगे भी डर ना पाएंगे वक्त की आच से हम तब के निखरते जाएंगे तब भी कहा था अब भी सुनो यह पॉजिटिविटी कॉंग्रेस के अंदर है जो जो तो लगाया काफी लगाना भी चाहिए पता मान रहें कि पहले से जोर ही नहीं लगाते थे अब लगाने लगे लेकिन वह जो अब जो उस जोर का यह इस बार वैसा रिजल्ट क्यों नहीं देखिए ऐसा है कि पिछले बा से अठाइस में से 26 अब ले गए बाकी लोग टापते रहें यह भी फैक्ट है कि वह जो राज्य में रिजल्ट आता है फिर वो पलड़ जाता है लोग सबाबे पैसे मैं इसके उपर कुछ नहीं बोलूँगी क्योंकि जो चीज होनी नहीं उस पर बोलना क्या है जब इनकी स अब परताब फोजदार से उत्तर प्रदेश के निकाय चुनावों के परिणाम सुनी है शायकिल की किल-किल रह गई आ सपा पर किल-किल अठ गई किल-किल पर रह गई योगी जी निकाल साइकिल की साह ले गई साइकल की किलकिल सपा पर रह गई योगी जी निकाल साइकल की साइ ले गई और उसके हैंडल पर तांगा है कमंडल में त्रम यह अच्छा है बावा गाय ले गई हैंड पंप हाथी हाथ मलते रहे हैंड पंप हाथी हाथ मलते रहे जोरजार जीत करके बाएवाई ले गई और लगता है 24 में ऐसे ही जीते गई यह जैसे अब जीत करके निकाल साइब ले गई अब बढ़ें कि यह चंद भी मुझसे चिड़ कर बोला बंद करो ये लिखना और जिन पर लिखते उनका खुद ही बंद हो गया दिखना अभी पीछे क्या हुआ आपने देखा होगा कि बीजेपी के बहुत सारे भाषन आपको सुनने को मिले होंगे उनको जड़ा ध्यान से उसकी समीक्षा कीजिए तो आप क्या पाएंगे बीजेपी के भाषनों में क्या होता है वही कवीता सुनना अब बीजेपी के भाषन में क्या होता है इतिहास की बात विपक्ष पर आरोप बयानों पर हाई हाई खुशहाली का वादा जैसे कोई चिप्स का पैकेट हो काम की चीज कम और हवा सबसे ज़्यादा हवा सबसे ज़्यादा ठीक है राज़नीती है गर्म तवेपर दो रोटियां पालतू भी सेक लिजिए सस्ते डाटा की चर्चा तो हो गई अब महंगा दूद तेल आटा भी देख लीजिये बढ़िया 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 डाटा भी देख लीजे पर फुर्सत कहां होगी पर फुर्सत कहां होगी जीत के तरीके खोजने में लगे होंगे 24 वाले चुनाओं के लिए rhyming words वाले नए नारे सोचने में लगे होंगे क्योंकि अच्छे दिनों वाली गठरी अब खोल नहीं सकते और अगली पंक्ती लोजिकल लग जाए तो एक बार जोरदार ताली बजाना क्योंकि अच्छे दिनों वाली गठरी प्राली अब खोल नहीं सकते और पुराने नारों में से एक भी नारा दो बारा बोल नहीं सकते तो जनता हमको क्यों जिता रही है तो उस पे कहता हूँ रहा सवाल बार बार जीतने का तो कमल कोई अपने आप नहीं खिल रहा है बस कोई विकल्प तयार होने तक टेंपरोरी बेनिफिट मिल रहा है क्या बात है बहुत बढ़ी आज बहुत बहुत धन्यवाद क्या कवी साहब किसी का रोकती है कोई विकल्प ही नहीं है कि मतलब आपने तो जीरो कर दिया एक कॉंग्रेस पार्टी यह सारे विपक्ष को एसी दुखरते कांग्रेस वाले यहीं करते हैं एक नारा ऐसा है ना जिसको आप भी मरते वक्त तक लेके जाएंगे और मैं भी मरते वक्त लेके जाओंगा और वो नारा दूबारा क्या बार जोड़ी बनाई है जनाब मोदी भिला जवाब है योगी भिला जवाब मोदी भिला जवाब योगी भिला जवाब और देखो राहुल हो या हो खडगे मोदी पे रोज भड़के पहले तो गाली काफी फिर मांगते हैं माफी फिर मांगते हैं माफी सत्ता के बन के रोगी हर बार हार भोगी मुश्किल बहुत ही होगी मोदी के बाद योगी ब्रष्टों के हाल होंगे फिर जादा और खराब मोदी बिला जबाब है योगी बिला जबाब और कांग्रिस क्या किये अपनी सुना न पाए मुद्दे भुना न पाए जब जब जुबान भटकी मोदी से खाई पटकी मोदी से खाई पटकी इसलिए 24 का पल खिलेगा भगवे का दल खिलेगा भारत अटल खिलेगा फिर से कमल खिलेगा और यह जो ना गठ बंधनों के मुख से हाए गठ बंधनों के मुख से हट जाएंगे नकाब मोदी भिला जबाब है योगी भिला जबाब और यही प्रणाम हुआ कि उत्तर पुदेश में निकाय चुनाओ योगी जी जीत गए और उसके बात क्या हुआ सुनो विपक्षी अब जिद छोड़ो मालो मेरी बात यूपी की जनता है योगी बाबा के साथ कबसे बीमार बैठा हाती बेचैन है अपने पहियों में उलजी साइकिल की चैन है अब केवल कोस ना ही इन सब का काम है जनता के होटों पे तो जै जै श्री राम है राहुल जी भी घूम रहे हैं अरे राहुल जी भी घूम रहे हैं लेकर खाली हाथ यूपी की जनता है योगी बाबा के साथ होता इलाज अब तो गुंडों का रोज है बाबा के पास में हर दम बुल्डो जरडोज है और तुमके वल माफिया के मरने पे चीख लो कैसे सरकार चलाते बाबा से सीख लो चौबिस में फिर करेगी जनता अर चौबिस में फिर करेगी जनता वोटों की बरसाथ यूपी की जनता है योगी बाबा के साथ बाब बाब धन्यवाद शुक्रिया थैंक यूपी के चांस हैं सम्हाल कर खेलिएगा लांगी नहीं जाए ऐसी क्रीज की जरूरत है निचले और सीर्स नेत्रत्य के बीच अब संबाद वाले किसी ब्रिज की जरूरत है करना स्टोर सीखो अपने नेताओं को गैरों से भी ज्यादा अब निज की जरूरत है बोशिंग मशीन के भरोसे मत बैठो अब करनाटक करनाटक कुछ नहीं है उत्तर प्रदेश ही प्रधान मंत्री तैकरता है असी लोग सबाह है यूपी में कांग्रेस का ना पूछो किस पार गए हैं आये थे चौथे नंबर पे वैसे ही इस बार गए हैं ये कंडीशन है इनकी मत पूछो तो अच्छा है करनाटक पर क्यों चर्चा हो रही है क्योंकि जैसा मैंने कहा था संकट मोचन का अपमान किया बजरंग बली जी का अपमान किया करनाटक में जवाब मिला और बजरंग बली करनाटक से शुरुआत हुई है उत्तरवदेश पे जाएगी कोंग्रेस की मेमोरी ऐसी हो गई है कि यूपी का फुल फॉर्म भूल गया आप कह रहें के लोग सभाजी तेंगे लिए राम भगवान का अपमान किया तो एक वेक्टी अमेठी से वाइनाट पहुंजिए अब किस तरफ पहले शुरुआत करेंगा मैं तो यह देखो प्यार महबत की बात से सुरू करूंगा और मुझे अलोग जी से बहुत प्यार है और मेरी बात भी मानते हैं पिछले बार जब वो आए थे जेडी उसे तो मैंने का आप जल्दी भाजपा में जाने वाले और वो चले गई यह कह रहा हूं सर आलोग जी यह कह रहे थे क्यों चलेगे क्यों चलेगे क्या बात है मैंने कि यारब वोई जगे ऐसी है कैसी हर आदमी को पता होता है अपने कर्मों का कि बरना गंगा में भीड़ ऐसी थोड़ी होती है है अच्छा है अलोग जी गहन विचार मुद्राम चलेगे मैं खोल देता हूं इसके के कल युग में भाजपा का रामराज जी आया है पिटने को चूजिए कडौन कर लीजिए पिटने को चूज एक डौन कर लीजिए और धरती का निरीय प्राणी खुद को समझिए मांगते विकारी वाली टौन कर लीजिए के आख बंद करो यहां कुछ नहीं देखना है आख बंद करो यहां कुछ नहीं देखना है बोल यह भी नहीं पूरा मौन कर लीजिए पूरा मौन कर लीजिए और जान भी बचानी है और जेल नहीं जाना है तो फटा फट बीजेपी जॉइन कर लीजिए अच्छा एक ही जगह है यह कैसी के घूटा लों की बैतरनी से पार लगाने वाला घूटा लों की बैतरनी से यह पार लगाने वाला और यही सुरक्षा का बचह है प्यारे जान बचाने वाला आप तो खुद डॉक्टर हैं मैं वही कह रहा हूं कि अब थोड़ा इंका इलाज करते हैं सुदीब से बोलते हैं करने के लिए आपने भाई सब मैं एक खत्म कर लूँ आपने कहा कि यहां पर आके बिल्कुल चुप हो जाई है है ना मुझे तो बोलने के लिए लाए गया है चुप भी नहीं आपने कहा एक डॉन चूस कर लीजिए आप देखिए देश भर में कितन बद्जेशन पर चूस कर लिए अब गोटालों में बचना होतों यहां आजाईए आप यह कहा घुटालों में बचना भोल्यक यहां आजो कि भाई घुटाले वाले तो जपवि जगब पे जा रहे हैं जेल यहां कहां कोई आ आरहा गतार faut that right करने दीजिये एक बेरोजगार कि चिंता लिगे वी इस मैं तमाम रेवडी कल्चर की बात हुई दें तमारे हम इम्दीर में पूजा करते हूं आरती होगे उसके बाद प्रषाद चड़ाate आली गहलोत लेकर थाली किसकी उतारें देखो आरती हो मया भाती वे रोधी उन्हें पारती उनका बयान है कि गहलो जी किसको ज़्यादा मान सम्मान देते हैं सौनिया जी को दे रहे हैं अब सुन्द्रा जी को बेगाने अपने लगते हैं और अपने बेगाने जिसको छपन भोग थे मिलने मिले न सूखे दाने याने मारें वो फूक करारी हो मया जोत पे मारी दुश्मन से आरी बनता धारती हो मया देखो ओतारें किसकी आरती गहलो जी ने भी कुछ कमी नहीं छोड़ रखी के कभी कहें गदार निकमा कभी कहें को रोना कभी कहें गदार निकमा कभी कहें को रोना अर जादू गर पे किया है जाने कैसा जादू तोना है रोना मैडम उनको नाभाती रानी मा लागे साथी सी एम की कुरसी निहारती ओ मैया देखो उतारें किसकी भी आरती और आखरी देखिएगा वो अब क्या करने जा रहे हैं कि जनसंग घर्ष करेंगे और अभी क्या बतलाएं क्या आगे वर्ष करेंगे जन्ता इतनी नाभोली भाली रोटी पलटने वाली रोटी पलटने वाली कुरसी पलट के है तारती ओ मैया देखो उतारें किसकी यारती बोल सेरा बाली मैया की आलोग जी सर कांग्रेस के एक नेता ने दावा किया है कि भाजपा के कई नेता संपर्क में है और जैसे मद्द परतेश के दीपक जोसी कई-कई बड़े नेता बड़े भाजपा के जा रहे हैं और जिस तरह जा रहे हैं मुझे क्या लग रहा है सुनिएगा बीजेपी के घर संकट आने वाले है सब धीरे धीरे छोड़ के जाने वाले है क्यों? क्याते क्या हैं? बाजपा तो हर जाई है अपनों के लिए ही खाई है बाहर वाले को मलाई है अंदर वाले को खटाई है इसलिए राहुल के घर पे खाट बिछाने वाले हैं सब धीरे धीरे छोड़ के जाने वाले हैं सब धीरे धीरे छोड़ के जाने हैं सब होता क्यों है भाजबा को भी देखना चाहिए सिंधिया पे आँख लगाए थे बंगाल में इड़ी फसाए थे अब आपके नेता बहके हैं तुमने उनके बहकाए थे तुमने उनके बहकाए थे जो बोया वो ही काटके खाने वाले हैं और यहीं प्रणाम करनाटक की तस्वीर बता रही है चौबिस की तस्वीर लेगिन क्या है न कॉंग्रेस बहुत होशियार हो गई है बतारों पंक्तिया सुनना आप कि कॉंग्रेस गठबन्धन का गोला देकर सबको भर्मा रही है पी-एम तो बनाएगी अपना और महनत निती नितीश कुमार से करवा रही हैं और नितीश जी ने क्या कहा है मुझे पीम नहीं बनना तब पंक्तियां कहता हूँ आनंद लेना कौन सथ्था में आएगा नहीं आएगा ये तो किसमत का लेखा है कुछ बनने के लिए कोशिश करना तो सुना था कुछ नहीं बनने के लिए मेहनद करना पहली बार देखा है पहली बार देखा है अरे बता रहे न भी पटनायक जी ने इंट्रेस्ट नहीं दिखाया क्यों नहीं दिखाया होगा पंक्तियां सुनना कुछ लोग अपनी बात पे कायम रहने वालों पर विश्वास जताते हैं और अगली पंक्ति आ रही है बात पसंद आजा तो उठा लेना कुछ लोग अपनी बात पे कायम रहने वालों पर विश्वास जताते हैं सिमरन भी दो बार पलट पलट बोलने पे पलटी थी ये तो बिना बोले ही पलट जाते हैं और कॉंग्रेश का शाही अंदाज कम नहीं हुआ आखिर दशकों शासन का स्वाद चखा हुआ है लोगों के घर घर जाके बतियाने के लिए पार्टी ने सीएम रखा हुआ है पार्टी ने सीएम रखा हुआ है लेकिन एक बात तो सिद्ध हो गई के महत्व कांक्षा पूरी हर एक नहीं हो सकती है जब तक अपना स्वार्थ सिद्ध नहों विपक्ष की पार्टीयां एक नहीं हो सकती है नितिश जी पीम बन सकते हैं या नी देखिए इस देश में को भी प्रधानमंदरी बन सकता है ये भी बन सकते ह कल का भविश्य यही है कोई DJ की यहां पर दिमोक्रProfion है वह को प्रॉब्लम क्यों हो रही है और आपने जैसा कहा कि पहली बार आप देख रहे हैं कि कोई बिर कुछ नहीं बनने के लिए महनत कर रहा है क्यों हमारे देश में लाखों लोगों ने अपनी जान दे दी ताकि आज हम लोग खुले आसमान के नीचे स्वतंतता से बोल सके और ह बर दबाए जा रहा है जहां पर अर्थव्यवस्ता गिर रही है गरीब बढ़ रही है बेरोजगारी बढ़ रही है जूटों की जुम्लों की बारिश हो रही है तो इसमें बुरा क्या है एक बाद भूलकी श्री कृष्णने ने भी तो कहा है कि कारे करे जाओ फल की कॉंग्रेस के लिए राहुल गांधी जी के लिए एक लाइंप पढ़ना चाहूं एक अकेला पार्थ खड़ा है भारत वर्ष बचाने को सभी कौरव साथ खड़े है केवल उसे गिराने को कि अभर दूसरी पार्टियों में खड़े है कोरव की भारती जंता पार्टी आपक्षा क्ष़ें तो रात कहो तुम जो भी कहें सलमान लो भक्त दिन को कहें रात तो रात कहो तुम तपड को कहे लात तो लात कहो तुम इनसे बहस की तो पस्ताओगे जरूर कि सब्जी को कहे भात तो भात कहो तुम यह होता है चार लाइन आपको उसमा रहे हैं राजस्थान की चुनाओं में क्या चलना है पाइलट गहलो उतना आपस में लड़ाई चलना है यह करा कौन रहा है केवल पाइलट नहीं है कई सारे से हो रहा है कई लोग है केवल पाइलट नहीं है कई सारे से हो रहा है फलाने हैं तो मुम्किन है इन्हीं नारे से हो रहा है यह राजस्थान का रायता यूही नहीं पहला यह सब चालक जी कई सारे से हो रहा है कि हाथ की उंगलियों को बांधनी थी मुठी जब मुठी नहीं बांधी बस अंगूटे ही दिखाए हूँ और प्रयोग देखना हाथ को ना सूज रहा हाथ और इसमें भी कई हाथ वालों ने ही हाथ आजुमाई है कई हाथ गन्ने की मसीन से गुजरता है गन्ना कोई कांग्रेस के बीदे को ऐसे दिन आए है और पाइलेट जी भी इसमें सही योग कर रहे हैं लास्ट में फसाने वाला नी बुले के आए तो अग्रेस की सदा मेहनस से मिलता है जीत ये समोसा नहीं इडली न दोसा है कांगरेसियों ने कई बार भाजपाईयों को अपने ही हातों से लड़ू जीत का परोसा है और कयास तोड़, हवा मोड, बयान वीर नया नेता उमीद है कि जरूर अपने पाला और पोसा है तयार हो रहा होगा कोई इलेक्शन से ठीक पहले भाजपा जिताउ टाइप देगा वो बयान हमें पूरा ये भरोसा है ये तो फैक्ट है कि कई बयान ऐसे आजाते हैं जो ऑपोजिशन या पीजेपी अपने साथ अपने फिवर मिले जाती है देखिए बयान तो दोनों तरफ से होते हैं ऐसा नहीं है कि भारतिय जन्ता पार्टी के नेता आप उनको भुना नहीं पते अब जूट को भुनाना तो अब जैसे अब धाली में चला प्रधान मंत्री जी ने इतना बड़ा जूट बोला कि सोनिया गांधी जी ने रैली में जो इन्फोमेशन दे रहा है या उनको जो फीडबैक दे रहा है वो गलत तरीके से दे रहा है देखो सारा कुछ उन्होंने किया कब इतने गोल पोस्ट बढ़ले कि नतीजा क्या हुआ इस बार करनाटक हार गया आखिर में इनोंने दाव खेला बजरंग बली जी के उपर ब करनाटक से शुरुवात हो गई है ऐसी पूरा देश भी एक एक करके सारे प्रदेश हमाएं पास आएंगे और सरकार भी सेंटर में यह तो बस जाकी है आने वाली आंधिया भी बाकी है अच्छार भी इंतजार गया रएगा राहूल की आंधि का देश को भी इंतजार रहेगा प्रियंका की आंधिका अजकल दोनों में कॉम्पटिशन होगी यह करनाटका चुनांग में बोला तुनी और सुना ओंग यह तो बयान है यह ट्वीट नहीं था प्रियंका जी ने कह तो होती रहती है मुझे पता है पहले कांगरेश जीतेगी फिर सरकार आपकी बनेगी यह तिन नहीं जानते है इस बात पे बात कहूंगा कि 2018 में सबसे बड़े दल में हम उभड़े थे चाहे करनाटका हो महाराश्ट्रा हो एक सुचार भारती जंता पार्टी के आये थे कॉंग्रेस अठतर थी सरकार कॉंग्रेस की बनी ऐसा नहीं है हम जीते हैंगे तभी हमारी सरकार बनती है हमने क्या कहा हमने इंसे सीखा है लेकिन गुरू तो यहीं है ना एक बड़ा टेंड सुरू हो गया है कि चुनाव में कौ कोन तक चुटी लेप टौप गैस भी मिलेगी मुफ्त फ्सकूटी स्कूटी लैप टॉप गैस में लेगी मुफ्त लंबी होती जाती यह लिष्ट ना सिमटती यह लंबी होती जाती है लिष्ट ना सिमटती और बोट बैंक खिसका तो भटने लगी है चाती अच्छाती नहीं भटती तो यह सौगात नहीं भटती के थाली लोटा बजाए मन की भी बात सुनी थाली लोटा खूप बजाए मन की भी बात सुनी फिर भी यह सोतन महगाई नहीं गटती और जनता भी तो लाल ची गरल फ्रेंड हो चुकी है जनता भी तो लाल ची गरल फ्रेंड हो चुकी है बीना गिफ्ट दिये अब यह भी नहीं पटती के मुफ्त खोर तुम्हें हमें बनाकर ऐसे ना भरमाओ और यह चुनाव जयाद है प्यारे इससे हमें बचाओ चुनाव जयाद आपके फ्री और दूसरों के फ्री में फर्क है देखिए सबसे पहली बात कि फ्री रेवडी कल्चर हमारा नहीं है इंपावर्मेंट का कल्चर है हमारा आज की तारीक में अगर असी करोड लोगों को पिछले तीन साल से अनाज दिया जा रहा है पांच किलो तो वो इस लिए है बस सरकार का संबल है पांच किलो में कोई अमीर नहीं बन जाता है घर अगर हम दे रहे हैं बेघरों को अभी तक सवाचार करोड घर दे चुके हैं पूरे देश भर में और तो के नाम से रेजिस्ट्री हो रही है यह सोची एक घर ओन करने की फिलिंग क्या होती है कि आप घर के मालिक बन गे उस घर पर आप लोन ले सकते हो उस घर से विवसाई कर सकते हो चार करोड सवाचार करोड लों अगर घर दी है बे घरों को घर तो यह फ्री नहीं है लेकिन अगर आप घोशना करते हैं कि अंतीन जार रुपए भत्ता देंगे बेरोजगारी भत्ता किस बात कब आप शाड़े 3,000 रुपए हम इंसको देंगी किस बात कब अप दे रहें कि कि एक अंतिम बात बहुत फोल नहीं करोड़े नौ साल से देश बरबाद हो गया था, लोगतंत्र खतम हो गया था, मीडिया गोदी मीडिया हो गई थी, जैसा ये लोग कहते हैं, अगर इनी केसा आप से चले, तो भाईया हम पांचनी अर्थवेवस्था कैसे बनके जर्मनी को पीछे हाचार के, कैसे बन गया है, FDI record हमारे ह जो पहचान बनी है, जो साख बनी है, पासपोर्ट की जो इज़त बनी है, एक भारती का जो मान बढ़ा है, वो किसको नहीं पचरा है, ये सवाल है कवियों, निकाल लिए इसको, हवाई फाहर को आगे ले जाते हैं, अगर जूट बोलना पाप है, तो आत्म विश्वास से जूट बोलना मोदी नीती है, अब ये कह रहे हैं कि यहाँ पे आपने फ्री की बात करी, इनको बड़ा दुख था, ये भूल जाते हैं, प्रदान मंतरी जी ने किस तरीके से करनाटक में बांटी हैं, और कितने इनके MLA और उनके साथी पकड़े गए हैं, और क्या-क्या बांटा है, जाके देखिए, करनाटक की अगर आप कैम्पेंड में जाते तो जिन लोगों को जरूद भी नहीं है, उनके घर पे इनोंने टीवी पहुंचाने का काम किया, उनके पहले की खबर है, बेंगलूरू में कागनिजन कामपनी ने 36 लोगों को वेरुजगार कर दिया, तो वेरुजगारी का बजार ही लगाया है, और यह क्यते हैं, हम गन बना रहे हैं, अजी गन से क्या हमारे घर में राशन आ जाता है, ये गोली चलाते हैं, तो क्या उससे हमा आरे वहाँ पे घर में जो आटा है उसके दाम कम हो जाएंगे, सिलिंडर के दाम कम हो जाएंगे, इतनी फैक्टरी लग गई ये हो गई, लेकिन नौकरी के लिए तो लोग आज भी घूम रहे हैं, दो करोड नौकरी देने का वादा था, आज तक आप हिसाब नहीं दे पाए, आप ही के लोग पार्लेमेंट में जवाब देते हैं कि नहीं दी गई, फिर बोलोगी महंगाई चरम पे है, क्या फायदा उस देश में अगर गन बन रही है, ये बन रही है, अगर आम जनता को रोटी, सबजी, तेल, गैस खरीदने के लिए, नॉर्मल जिंदेगी जिताने क इस समय वो, अच्छा, अभी ललन सिंग जी के जो पाइटी है, आपके मुख मंत्री जो रहे, वो अभी भुबनेश्वर गए, नवीन पतनाईक जी इसको मनाने के लिए कि वही एक प्रधान मंत्री पत का कैंडिडेट मैं भी हूँ, इसमें भी पे जा गौर लगाया कर की जो कि बहुत सारे गूम रहे हैं, नवीन जी ने क्या संदेश दिया, नितीश जी को वो सुनिएगा, पतना और भुबनेश्वर प्रतीक हैं, कि पतना से मैं नहीं पतना, ओए हतना, तो आप समर्चन बढ़ाई लेगा, अच्छा है, अर पतना से मैं पतना से मैं नहीं पतन अवे हतना, चल थना, पतना यक नहीं रह पतना, ओए हतना। हम पागल है यार आसा नहीं ने पटना पटना से नहीं मैं पटना रहे he उडवा लेना खिली तुम्हारा काम है पलटना तुम्हारा काम है पलटना पतना से मैं नहीं पतना ओए पतना चल हटना नवीन जी ने कहा कि ये अपने बिहार भवन के लिए जमीन खोजने आये हैं अब मुझे यह नहीं पता कि वो बिहार भवन के लिए जमीन खोजने आये थे अपनी जमीन तरसने के लिए आये आये हैं जमीन को तलाशने तो प्लीज करें कोई खट पटना नाच नहीं जाने और आंगन भी तेड़ा हो तो काहे का मतकना हम तो इगनूर करेंगे वो कतना शोर करेंगे कटक वालों से ना अतकना पतना से मैं नहीं पतना वे पतना वे पतना यक नहीं रपतना वह पतना वह बढ़ी है उधर से ली नवीन जी ने भी इगनूर कर दिया है इस पूरी महिम को देखें हमारा स्टांड बिल्कुल फ्लियर है कॉंग्रेस पार्टी हर उस पार्टी के साथ लड़ेगी जो देश के लिए सबसे पहले लड़ेंगे जो देश में अभी अत्याचार हो रहा है तो देश में ब्रहष्टा चार और इस बात पर मैं भी कुछ लिखके लाई हूँ कि आज देश की स्थिती क्या है जूटी योजनाओं के नाम पर माया जाल बुना जा रहा है बेरुजगारी के बजार का मुनाफा बढ़ता जा रहा है महंगाई के दलदल में आम इंसान फस्ता जा रहा है सत्ता की लालश के चक्कर में सरकार का रुप्य से भी जादा इमान गिरता जा रहा है देश की अर्थव्यवस्था का काम तमाम है मुद्दों की बात दूर जुम्लों का आलम सरयाम है धरम के नाम पर शोर सुभा शाम है बेरुजगारी ब्रश्टाचार है हर जगा बड़ी बड़ी बातों का ताम जाम है तो इन मुद्दों को मद्दे नजर रखते वे जो साथ म मिलकर लडना चाहेगा। उने सबका स्वागत है। और जो मोधी सरकार बार बार कहा है कि हमें मोधी जी से नफ्रत हैंㄦ कि से नफ्रत नहीं है। हमें किसी से प्रॉब्लम नहीं हमें प्यार सिर्फ देश की जनता से है और उनका हित सर्वोपरे है तो देश की जनता का हित और इन मुद्धों के खिलाफ जो लड़ेगा उनके साथ हम मिलकर सरकार के लिए लड़ेंगे कि यह जो मीटिंग हो रहे हैं इनको हलके मतलों बहुत हलके में रहे हैं काम बिगड़ जाएगा भाई साब सुनिए गालोग जी सभी विपक्षी एक हुए हैं इनकी मीटिंग से डरियो अगली बंग्दी सभी विपक्षी एक हुए हैं इनकी मीटिंग से डरियो ये मिलके बहुमत पालेंगे तुम देखते रही हो अखलेस का गुसा भारी है हर दल से मिलना जारी है हर दल से मिलना जारी है पटना वाले बाबुजी की पटना एक से भी यारी है न्सीपी की शिव सेना से मिलकर अच्छी तैयारी है प्लानिंग रेडी अब सारी है गठ बंदन लगता भारी है और जिसको समझ रहे हो ढुलमुल ऐसे राहुल से डरियो ये मिलके बहमत पालेंगे तुन देखते रहे हैं ये मिलके बहमत हैं सब शक्ति जुटाएं बैठे हैं और ये पंग्दी कम कर देना च्छमता ऐसी माया ममता से डरियो ये मिलके बहमत पालेंगे तुम देखते रहे हैं इसका इलाज है कुछ तर आपके पालेंगे इडी के सताय हैं सारे बहमत के हलुआ है क्या कि मिलके बना लेंगे सब खालेंगे अच्छा आप चुदाव में जाते हैं और उसके बाद लड़ते हैं किस मामले में लड़ियेगा क्या बोलके लड़िगा हां जी हम प्रष्टाचार का रहे थे इनोंने इडी हमारे पीछे लगा दीसले में बहमत फिर्दूर दिली शुरू हाँ गता है ऐं हंजी हम कसम खाते हैं जी दो रूम से ज़्यादा के क्मड़े में नहीं रहेंगे जी कें हांजी हम इंडिया कर अगें मैं इंसपिरेशन फोस सबके लिए इस देश में इंसपिरेशन फोस सबके लिए कोंग्रेसी रहती है मैं बता देढू हम सर इ Bry ये कोंग्रेस की स्थिति क्या चल रही है इसमेरा फ़ इस्तान सबकी नजर है सचिन पाइलेट अशोक गहलोत के बीच में खीचा तानी चल रही है सचीन जी ने अपना एक मोर्चा खोल लिया है अब कविता सुनिया आनन लीजे के लगता है अपने लिए कुरसी का रास्ता खोज करके मानेंगे एक सचीन वो है जो ओपनिंग करते थे एक ये हैं जो कांगरेस का दफ्तर क्लोज करके मानेंगे और अभी एक बयान उन्होंने दिया है कि मेरे नेता जो है वो राहुल सुनिया गांदी है तब सुनिये गाफ ये बयान सुनकर खड़गे जी सोचते होंगे कै जान-बूज कर मुझे चिड़ाया है क्या अगर नेता, राहुल, सुनिया ही है तो मुझे एकजीट फोटो के लिए अद्येक्स बनाया है क्या अप इस पे बनाया है क्या शायद दोनों नेता, शायद दोनों नेता BJP से प्रभावित होकर मचल रहे हैं, दोनों एक दूसरे के लिए न खाऊंगा न खाने दूंगा की थेयोरी पे चल रहे हैं, इस तरह तो बना बनाया प्रेस्टीज खो जाएगा, ऐसे आपसी संघर्ष से विकास का तो पता नहीं, पर सत्ता वापसी के सपने का ना सो जाएगा, और राजस्थान में चुनाओ है, आप सोचेंगे कि विरोधियों के छक्के छुडा देंगे, पर गहलोजी जादूगर हैं, उन्हें अपना पत्ता साफ होने का शक भी हुआ, तो पार्टी का कभूतर बना के उड़ा देंगे, जो परिवर्तन चा रहा वो जनता बहुत गुनी होगी, सोच समझ के लोगों ने अपनी सरकार चुनी होगी, आप सोच रहे करनाटक ने क्यों कांग्रेश को जिता दिया, क्योंकि वहां के लोगों ने सायद मन की बात सुन रहा हूं, बीजेपी की खिड़की और बंद किया है फाटक को, जनता ने इग्नोर किया भक्तों के हर नाटक को, बहुत रहे लिया कि तुमने जोक दिया सब ताकत को, फिर भी बोलो कैसे तुम हार गए करनाटक, बहुत बताईता है, यह वैसे परिणाम को लेके जो भी जिसे हम तो संगाचरत हैं, बिछले बार भी करनाटकान नहीं लोगों ने मिलके सरकार बना ली ते, जब भी ज़र आरते हो यही वाली के पता सुनाते हैं, अलोग जी, अभी यूपी में एक स्टेटमेंट आया, सफार सरकार से, शियोपाद सिंग जी का, चाचा जी का, कि यूपी में जो मंत्री है न, उनकी इतनी भी हैसियत नहीं कि बाबू ये चपरासी का ट्रांसफर करा सकें, तो मुझे एकदम से, उनके कारेकाल में, चाचा जी की सक्तियों का एहसास हुआ, मैं न देखी, बड़े करीब से देखी, उनके पास इतनी सक्तियां थी, कि अकेल तीन लड़कों को जब पुलिस ने रोका तब, एक बोला आज तेरी आफ़त ही आई है, ये है असली शक्ति, पुलिस वाले को अड़का दिया, तीन लड़कों को जब पुलिस ने रोका तब, एक बोला आज तेरी आफ़त ही आई है, चाचा जी का हूं सगा बतीजा जानता नहीं क्या, बाइक भी ये खुद चाचा नहीं दिल वाई है, तो पोलिस वाला बोला, अब दूसरा बतीजा अब सक्तिया असली पता चलेंगी, तो पोलिस वाला बोला चल साइड में लगा ले बाई, जानता हूँ तूने सारी बात ये बनाई है, तेरे जैसा ही बतीजा अच्छा नहीं ही लगाई है तो मैं एक मुक्तक सुनाता हूं चोटा सुनिए कई बार गटबंदन बने और हर बार फेल हो जाते हैं जैसे आज कल क्या होता है आई पील पर टीम बनती हैं ऐसे हम कई लोग बनाते हैं उसमें प्लेयर और कैप्टन चुनते हैं लेकिन कोई जीत बनाते हैं ये हर सीजन में टीम आई पील सी पर बनाते हैं ये हर सिजन में तीम आई पील सी पर कभी प्लेयर नहीं चलते, कभी कैप्टेन नहीं चलता, कभी प्लेयर… अब बढ़ी आप! अब प्लेयर और कैप्टेन, हम भी तीम बदल से? जल्दी-जल्दी यह सब बासी-मचीन में जाना पूर। करना तक चुनाब ने बता दिया कि क्या जनता का क्या देश का क्या मूड है 24 का इशारा है कि सुनो सुनो भी जे पीवा लो चाहे जितना जोड लगा लो सबसे आगे होंगे राहुल गांधी अरे हमने कहा है तुम भी सुनो हमने सहा है तुम भी सुनो के 24 एलेक्शन का केवल इशारा है समझो ना कमजो अच्छा इतनी जल्दी पलट आपने किसी को देखा है के 24 एलेक्शन का केवल इशारा है समझो ना कमजोर है दो दिन की सत्ता से इतने ना फूलो तुम अपने रहे दौर है लोट कर आए थे लोट कर फिर से आएंगे अब ये कर नाटका से ही करके दिखाएंगे तब भी कहा था अब भी सुनो अरे सुनो सुनो भी जेती वालो चाहे जितना जोड लगा लो सबसे आगे होंगे राहुल के सबसे पुराने हैं दलोक शाही के यूही बेखरते नहीं तपते नहीं आच मैं जो कभी सोने जैसे निखरते नहीं ना डरे थे कभी आगे भी डर न पाएंगे वक्त की आच से हम तब के निखरते जाएंगे तब भी कहा था अब भी सुनो यह पॉजिटिविटी कॉंग्रेस के अंदर है जो जो तो लगाया काफी है लगाना भी चाहिए पता मान रहें कि पहले से जोर ही नहीं लगाते थे अब लगाने लगे लेकिन वह जो अब जो उस जोर का यह इस बार वैसा रिजल्ट क्यों नहीं देखिए ऐसा है कि पिछल बाकी लोग टापते रहें यह भी फैक्ट है कि वो जो राज्य में रिजल्ट आता है फिर वो पलड़ जाता है लोग सबावें पैसे मैं इसके उपर कुछ नहीं बोलूंगी क्योंकि जो चीज होनी नहीं उस पर बोलना क्या है जब इनकी सरकार बननी नहीं नहीं नेगिट परताब फोजदार से उत्तर प्रदेस के निकाय चुनावों के परिणाम सुनी है शाय किल की किल किल सपा पे रह गई योगी जी निकाल साइकल की साह ले गई साइकल की साही ले गई साइकल की किलकिल सपा पर रह गई योगी जी निकाल साइकल की साही ले गई और उसके हैंडल पर तांगा है कमंडल मित्र अच्छा है बावा गाय ले गई हैंड पंप हाथी हाथ मलते रहे हैंड पंप हाथी हाथ मलते रहे जोरजार जीत करके बाई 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 ले गई और लगता है चोबीस में ऐसे ही जीतेंगे ये जैसे अब जीत करके निकाल ले गई है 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 ये चंद भी मुझसे चिड़कर बोला बंद करो ये लिखना और जिन पर लिखते उनका खुदी बंद हो गया देखना है अबी पीछे क्या हुआ आपने देखा होगा कि बीजेपी के बहुत सारे भाषन आपको सुनने को मिले होंगे उनको ज़र्ण ध्यान से उसकी समिक्षा कीजिए तो आप क्या पाएंगे बीजेपी के भाशन में क्या होता है इतिहास की बात विपक्ष पर आरोप बयानों पर हाई हाई खुशहाली का वादा जैसे कोई चिप्स का पेकेट हो काम की चीज कम और हवा सबसे ज़्यादा हाँ हाँ हवा सबसे ज़्यादा ठीक है राजनीती है गर्म तवे पर दो रोटियां फाल्तू भी सेक लीजिए सस्ते डाटा की चर्चा तो हो गई अब महंगा दूद तेल आटा भी देख लीजिए और भी देख लीजिए पर फुरसत कहा होगी जीत के तरीके खोजने में लगे होंगे 24 वाले चुनाऊ के लिए rhyming words वाले नए नारे सोचने में लगे होंगे तुक बंदी सोचने में लगे होंगे क्योंकि अच्छे दिनों वाली गठरी अब खोल नहीं सकते और अगली पंक्ती लोजिकल लग जाए तो एक बार दोरदार ताली बजाना क्योंकि अच्छे दिनों वाली गठरी अब खोल नहीं सकते और पुराने नारों में से एक भी नारा दो बारा बोल नहीं सकते दो बारा बोल नहीं सकते और रहा सवाल बार बार क्या कहते हैं तो जनता हमको क्यों जीता रही है तो हम कैसे जीत रहे हैं तो उस पे कहता हूँ रहा सवाल बार बार जीतने का तो कमल कोई अपने आप नहीं खिल रहा है बस कोई विकल्प तैयार होने तक टेंप्रोरी बेनिफिट मिल रहा है बहुत बढ़ी आप बहुत धन्यवाद क्या कवी सहाब की सुखार रोकती है कोई विकल्प ही नहीं है अब आप ने जिसको आप भी मरते वक्त लेकर जाएंगे और मैं भी मरते वक्त लेकर जाओं आप और वो नारा दुबारा कि आप बार-बार बोलेंगे हैं रोज बोलेंगे वह है जै श्रीराम, जै बजरंग दली 24 पे जो नजर है ना जनता बहुत समस्दार है और जनता आजकल यही गाना गा रही है और देखो राहुल हो या हो खड़के मोदी पे रोज भढ़के पहले तो गाली काफी फिर मांगते हैं माफी सत्ता के बन के रोगी हर बार हार भोगी मुश्किल बहुत ही होगी मोदी के बादी होगी ब्रष्टों के हाल होगे ब्रष्टों के हाल होगे फिर ज्यादा और खराब मोदी बिला जवाब है योगी बिला जवाब और कांग्रेश क्या किये अपनी सुना ना पाए मुद्दे भुना ना पाए जब जब जुबान भटकी मोदी से खाई पटकी मोदी से खाई पटकी इसलिए चोबिस का पल खिलेगा भगवे का दल खिलेगा भारत अटल खिलेगा फिर से कमल खिलेगा फिर से कमल खिलेगा फिर से कमल खिलेगा और यह जो ना गठ बंधनों के मुख से हाए गठ बंधनों के मुख से हट जाएंगे नकाब मोदी भिला जबाब है योजी भिला जबाब और यही प्रणाम हुआ कि उत्तर पुदेश में निकाय चुनाओ योगी जी जीत गई और उसके बात क्या हुआ सुनो विपक्षी अबजिद छोड़ो सुनो विपक्षी अबजिद छोड़ो मालो मेरी बात यूपी की जनता है योगी बाबा के साथ कबसे बीमार बैठा हाती बेचैन है अपने पहियों में उलजी साइकिल की चैन है अब केवल कोसना ही इन सब का काम है जनता के होटों पे तो जै जै श्री राम है राहुल जी भी घूम रहे हैं अरे राहुल जी भी घूम रहे हैं लेकर खाली हाथ यूपी की जनता है योगी बाबा के साथ होता इलाज अब तो गुंडों का रोज है बाबा के पास में हर दम बुल्डो जरडोज है और तुमके वल माफिया के मरने पे चीख लो कैसे सरकार चलाते बाबा से सीख लो चौबिस में फिर करेगी जनता अर चौबिस में फिर करेगी जनता वोटों की बरसाथ यूपी की जनता है योगी बाबा के साथ बाब बाब धन्यवाद शुक्रिया कि स्टंपिंग के चांस हैं सम्हाल कर खेलिएगा लांगी नहीं जाए ऐसी क्रीज की जरूरत है निचले और सीर्स नेत्रत्य के बीच अब संबाद वाले किसी ब्रिज की जरूरत है करना स्टोर सीखो अपने नेताओं को गैरों से भी ज्यादा अब निज की जरूरत है बोशिंग मशीन के भरोसे मत बैठो अब 24 में बाजपा को फिरिज की जरूरत है सर आखरी मुक्तक मैं सुना रहा हूं इतनी देर से करनाटक करनाटक ना हो गया जैसे ब्रह्मांड जीत लिया हो तुम नहीं कुछ नहीं है उत्तर प्रदेश ही प्रधान मंत्री तैकरता है असी लोग सभा है यूपी में कांग्रेश का ना पूछो किस पार गए हैं आये थे चौथे नंबर पे वैसे ही इस बार गए हैं ये कंडीशन है इनकी मत पूछो तो अच्छा है कल रात में सपना देखा था उसमें भी आर फुझाि कम रहिए क्यूंतते काना जिए क्यूंत का अपमान किया बजरंग बली जी का अपमान किया करनाट कमें जवाब मिला और बजरंग मली किसके सबसे भड़त भकत है रामलला के है अब उसके बाद अगला जब आप राम जी देंगे और उत्तर प्रदेश से आएगा तो देखते जाए करनाटक से शुरुवात हुई है उत्तर प्रदेश पे जाएगी कॉंग्रेस की मेमरी ऐसी हो गई है कि यूपी का फुल फॉर्म भूल गए आप करेंगे लोग सुभाजी तेंगे राम भगवान का अपमान किया तो एक वेक्टी अमेठी से वाइडनाट पहुझ गया अब बजरंग बली का अपमान इनुम बजरंग दल के साथ जोड़ के किय है जो मान सिकता हिंदू विरोधी मान सिकता है सो लेगे कब तक ढोएंगा धोते रहने दीजे किस तरफ पहले शुरुआत करेंगा मैं तो यह देखो प्यार महबत की बात से सुरू करूंगा और मुझे आलोग जी से बहुत प्यार है और मेरी बात भी मानते हैं पिछले बा यह कह रहे ते क्यों चलेगे क्यों चलेगे क्या बात है मन की यार बोई जगेशी है कैसी हर आदमी को पता होता है अपने कर्मों का यारो बरना घंगा में भीडेशी थोड़ी उत ही ओए अब हम खोल देता हूं के कली युग में भाजपा का रामराज आया है पिटने को चूज एक डौन कर लीजिए पिटने को चूज एक डौन कर लीजिए और धरती का निरीय प्राणी खुद को समझिए मांगते विकारी वाली टौन कर लीजिए के आख बंद करो यहां कुछ नहीं देखना है बोल यह भी नहीं पूरा मौन कर लीजिए और जान भी बचानी है और जेल नहीं जाना है तो फटा फट बीजेपी जॉइन कर लीजिए आख बंद कर लाए यह एक ही जगह है यह कैसी खुटा लों की बैतरनी से पार लगाने वाला खुटा लों की बैतरनी से यह पार लगाने वाला और यही शुरक्षा का बच्चा है प्यारे जान बचाने वाला कर लिजिए अब देखे देश वहर में कितने ड़ॉन चूस कर लिए हमारी पाटीने कहां से कहां चले गया सब्सक्राइब उत्तर प्रदेश बिहार अब भी चुटाले वाले तो चैंश जगहर पे जया यह जेल यहां कहा कोई आ रहा घुटालेवाला अब इसके आगे जंता को तैक करने दीजिए एक बेरोजगार की जंता आप भी कर लीजिए विचाय सचिन पाइलेट घूम रहे हैं राजेस्थान में तमाम रेवरी कल्चर की बात हुई तमाम रेवरी कल्चर की हमारे यहां तो मंदिर में पूजा करते हैं आरती होती है उसके बाद यनावे आली गेहलोत लेकर थाली किसकी उतारें देखो आरती हो मया भाति वेरोधी उन्हें पारती उन्हें प जिसको छपन भोग थे मिलने मिले न सुखे दाने याने मारें वो फूक करारी हो मैया जोत पे मारी दुश्मन से यारी बनता धारती हो मैया देखो ओता रहें किसी की आरिश्मन से गहलो जी ने भी कुछ कमी नहीं छोड़ रखी के कभी कहें गदार निकमा कभी कहें को रोना अर जादू गर पे किया है जाने कैसा जादू तोना है रोना मैदम उनको ना भाती रानी मा लागे साथी सी एम की कुरसी निहारती ओ मैया देखो ओतारें किसी की आरिश्मन से गहलो जाने करेंगे और अभी क्या बतलाएं क्या आगे वर्श करेंगे जन्ता इतनी ना भोली भाली रोटी पलटने वाली रोटी पलटने वाली कुरसी पलट के हैतारती ओ मैया देखो ओतारें किसी की आरिश्मन से रा बाली मैया की अलोग जी सर कांग्रेस के नेता ने दावा किया है कि भाजपा के कई नेता संपर्क में हैं और जैसे मद्द प्रदेश के दीपक जोसी कई कई बड़े नेता बड़े भाजपा के जा रहे हैं और जिस तरह जा रहे हैं मुझे क्या लग रहा है बीजेपी के घर संकट आने वाले हैं क्यों क्या आते क्या आएं बाजपा तो हर जाई है अपनों के लिए ही खाई है बाहर वाले को मलाई है अंदर वाले को खटाई है इसलिए राहुल के घर पे खाट बिचाने वाले हैं सब धीरे धीरे छोड़के जाने वाले हैं अर ये सब वोता क्यों है बाजपा को भी देखना चाहिए शिन्धिया पे आख लगाए थे बंगाल में इडी फसाए थे अब आपके नेता बहके हैं तुमने उनके बहकाए थे तुमने उनके बहकाए थे जो बोया वो ही काट के खाने वाले है और यही प्रणाम करनाटक की तस्वीर बता रही है 24 की तस्वीर। प्रेंट निटीश कुमार से करवा रही है और निटीश जी ने क्या कहा है मुझे पीम नहीं बनना तब अंक्तियां कहता हूं आनद लेना कौन सत्ता में आएगा नहीं आएगा ये तो किसमत का लेखा है कुछ बनने के लिए कोशिश करना तो सुना था कुछ नहीं बनने के लिए मेहनत करना पहली बार देखा है यार दू मास्तराजी हो यार हाँ पहली बार देखा है और बता रहे ना भी पटनायक जी ने इंट्रेस्ट नहीं दिखाया क्यों नहीं दिखाया होगा पंक्तियां सुनना कुछ लोग अपनी बात पे कायम रहने वालों पर विश्वास जताते हैं और अगली पंक्ती आ रही है बात पसंद आजा तो उठा लेना कुछ लोग अपनी बात पे कायम रहने वालों पर विश्वास जताते हैं सिमरन भी दो बार पलट पलट बोलने पर पलटी थी ये तो बिना बोले ही पलड जाते हैं और कॉंग्रेस का शाही अंदाज कम नहीं हुआ आखिर दशकों शासन का स्वाद चखा हुआ है लोगों के घर घर जाके बतियाने के लिए पार्टी ने सीम रखा हुआ है पार्टी ने सीम रखा हुआ है लेकिन एक बात तो सिद्ध हो गई कि महत्त्यौकांखशा पूरी हर एक नहीं हो सकती है जब तक अपना स्वार्थ सिद्ध न हो विपक्ष की पार्टीयाँ एक नहीं हो बहुत भात भन्यवाद नितिश जी पिम बन सकते हैं या नहीं देखिए इस देश में कोई भी प्रधानमंतरी बन सकता है ये भी बन सकते हैं आप भी बन सकते हैं यहां पर बैठे एक-एक कवी बन सकते हैं यहां पर बैठे बच्चे हैं कल का भविश्य यही है कोई भी बन सकता यही तो हमारे देश प्ररब्लम क्यों हो रही है और आपने जैसा कहा कि पहली बार आप देख रहे है कि कोई बेर कुछ नहीं बनने के लिए मेहनत कर रहा कि हमारे देश में लाको लोगों ने अपनी जान दे दी ताकि आज हम love खुले आसमान के नीचे स्वतंतता से बोल सके और हमें आजादी मिले उनको क्या मिला बदले में मौत तो वो किस चीज के लिए लड़ रहे थे आपके और हमारे आने वाली पीडियों के भविश्य के लिए तो उसी तरीके से अगर कोई महनत कर रहा है इस देश को ऐसे राज से हटाने के लि अब मत के लिए पर तो कामकारी ने रहे हो अधिने रहे हैं कि चंता सुपीड है तर प्रांग में फूल में लियाता है करिए अधि लाइन रोलना चाहूंगे एक अकेला पार्थ खड़ा है एक अकेला पार्थ खड़ा है भारत वर्ष बचाने को सभी कौरव साथ खड़े है केवल उससे गिराने को बाकी सब पांड़ों के साथ है महाबारत आपने अच्छे से पड़ी नहीं लगता है भक्त दिन को कहें रात तो रात कहो तुम इनसे बहस की तो पस्ताओगे जरूर कि सब्जी को कहें भात तो भात कहो तुम यह यह होता है चार लेनाब को तुम आ रहे हैं राजस्थान के चुनाओं में क्या चला है पाइलट गहलों आपस में लड़ाई चल लई है यह करा कौन रहा है केवल पाइलट नहीं है कई सारे से हो रहा है फलाने है तो मुमकिन है इनी नारे से हो रहा है यह राजस्थान का रायता यूही नहीं फैला यह सब चाड़क जी कई सारे से हो रहा है कि हाथ की उंगलियों को बांधनी थी मुठी जब मुठी नहीं बांधी बस अंगूटे ही दिखाए हूं और प्रयोक देखना हाथ को ना सूज रहा हाथ और इसमें भी कई हाथ वालों ने ही हाथ आजमाई है कई हाथ गन्ने की मसीन से गुजरता है गन्ना कोई कांग्रेस के बीदे को ऐसे दिन आये हैं और पाइलेट जी भी इसमें सही योग कर रहे हैं लास्ट में फसाने वाला नी बुले के आये है और ज्यादा अच्छा है और जो चिंता कर रहे है बाच्पा के तरब से जैसे अ कोई बात कहता हूं कि कांग्रेस सच्छम है अपने आप में हार के लिए होता क्या है हर बार चुनाओ से पहले कोई ना कोई एक ऐसा बयान आता एक ऐसा स्टेटमेंट आता है वहीं से पूरा रुख पलट जाता है तब सुनिए क्या है कि स्वाद जीत का तो सदा मेहनत से मि प्यास तोड हवा मोड बयान वीर नया नेता उमीद है कि जरूर आपने पाला और पोसा है तैयार हो रहा होगा कोई इलेक्शन से ठीक पहले भाजुपा जिताउट टाइप देगा वो बयान हमें पूरा यह भरोसा है यह तो फैक्ट है ना कि कई बयान ऐसे आ जाते हैं जो ऑपोजिशन या बीजेपी अपने साथ अपने फिवर मिले जाती है देखिए बयान तो दोनों तरफ से होते हैं ऐस हाली में चला प्रधान मंत्री जी ने इतना जूट बोला कि सोनिय गांधी जी ने रैली में जा के ऐसे-से कहा है कहीं पे वो वीडियो निहें मैं चैलेंज करती हूं हर ड्रोज हर टीवी चैनल पर जाके मैं बोलती तैंग को कोई तो वारिदीं तो आपके इता जिसमेशमे आखिर में नोने दाव खेला बजरंग बली जी के उपर बजरंग बली जी ने ऐसे अपना गदा घुमाया ऐसा गुमाया कि इनकी वहां से सरकार सत्ता सारी की सारी साफ हो गई राम जी के इनके सबसे बड़े आराध्य जो हम सब के आराध्य है राम जी जिनके सबसे बड़े भक्त हनुमान जी हैं उन्होंने बदला राम जी की ऊपर राजनीती करने का भी ले लिया करनाटक से शुरुवात हो गई है ऐसी पूरा देश भी एक एक करके सारे प्रदेश हमाएं पास आएंगे और सरकार भी सेंटर में यह तो बस जाकी है आने वाली आंधिय भी बाकी है प्रियान है यह ट्वीट नहीं था प्रियंका जी ने कहा मुझे लगता है दादी की तरह मुझे भी बड़ी जिम्मेवारी मिलने वाली है लगता है लोगों ने मान लिया है कि राहूल गांधी पांसाल चुरांग नहीं लड़ पाएंगे अयोग हो जाएगे इसलिए देश 104 भारती जंता पार्टी के आये थे कॉंग्रेस 78 थी सरकार कॉंग्रेस की बनी ऐसा नहीं है हम जीते हैंगे तब ही हमारी सरकार बनती है हमने क्या कहा हमने इनसे सीखा है लेकिन गुरू तो यहीं है ना एक बड़ा टेंड सुरू हो गया है कि चुनाव में कौन कितना फिरी कौन कितना फिरी दे रहा है अभी क्या है हजार रुपे दे रही ही ती सरकार क एंपर मद ब्र देस मैं कांग्रेस गरी हमय था नतों देंगे कोई वहां पर बीए यहाँ आप्र बांच़ को भा सब्सक्राइब को that अंपर vind रही थे उनसे किना सबस्स सब्सक्राइब देंगे को इसक नियादी हुए उसक५िकिज कर रिद्द्द रही थी हुद शाओ लेdong investig को और शुक्राइब यह खिसका तो फटने लगी है चाती नहीं भटती तो ये सौगात नहीं भटती के थाली लोटा बजाए मन की भी बात सुनी फिर भी ये सोतन महगाई नहीं गटती और जनता भी तो लाल ची गरल फ्रेंड हो चुकी है अब ये भी नहीं पटती के मुफ्त खोर तुम्हें हमें बनाकर ऐसे न भरमाओ और ये चुनाव जयाद है प्यारे इससे हमें बचाओ आपके फ्री और दूसरों के फ्री में फर्क है देखिए सबसे पहली बात कि फ्री रेवडी कल्चर हमारा नहीं है एंपावर्मेंट का कल्चर है हमारा आज की तारीक में अगर 80 करोड़ लोगों को पिछले तीन साल से अनाज दिया जा रहा है पांच किलो तो वो इसलिए नहीं कि उस अनाज की उनको ज़रुत है वो इसलिए कि उनको एक मजबूत एक संबल मिले कि आपके पीछे सरकार खड़ी है कोरोना हुआ तीन महीने लोग हर चीज बंद रहा फर्स्ट वेव में सेकंड वेव में फिर तीन महीने बंद रहा इमाजिन कीजिए वो रेडी पट्री वाला जो घूम रहा है वो क्या खाता होगा जो दुकान पर कोक्ष का बेचता है जो हम लोग खाते हैं वो उसको खाना खर्चा कैसे चलता होगा उसको उने कंटिनियू कर तो यह फ्री नहीं है बस सरकार का संबल है पांच किलो में कोई अमीर नहीं बन जाता है घर अगर हम दे रहे हैं बेघरों को अभी तक सवा चार करोर घर दे चुके हैं पूरे देश भर में औरतों के नाम से जीटी ही है है घर ओन करने की किया होती है Seo queis घर के मालीक बन गे उस है उस घर पर आप लोन ले सकते हैं तो तक सकते हो चार करोड सबर चार करोड दिये एं बेहरों ठे़ों को घर तो यह फ्री नहीं यह लेकिन अगर आप घोशना करते कि एंतीनगार अँर उप्ता दें इतनी ही खराब होती, नौ साल से देश बरबाद हो गया था, लोगतंत्र खतम हो गया था, मीडिया गोदी मीडिया हो गई थी, जैसा ही लोग कहते हैं, अगर इनी केसा आप से चले, तो भाईया, पांचनी अर्थवेवस्था कैसे बन के जर्मनी को पीछे हचार के, कैसे बन हवाई फाहर को आगे ले जाते हैं, अगर जूट बोलना पाप है, तो आत्म विश्वास से जूट बोलना मोदी नीती है, अब यह कह रहे हैं, कि यहाँ पर आपने फ्री की बात करी, इनको बड़ा दुख था, यह भूल जाते हैं, प्रदान मंतरी जी ने किस तरीके से रेवडी कल्चर के उपर हमला किया था, और कितनी रेवडिया इनोंने करनाटक में बांटी हैं, और कितने इनके MLA और उनके स समझ आएगा जी, बेरोजगारी, आप लोगों ने बेरोजगारी का बजार तो लगा दिया है, करनाटक में बोल रहे थे, कि यहाँ पर सबके पास रोजगार है, रोजगार है, दो दिन पहले की खबर है, बेंगलूरू में कॉगनिजिन्ट कंपनी ने 36 लोगों को बेरोज बेरोजगार कर दिया, तो बेरोजगारी का बजार ही लगाया है, और ये कहते हैं, हम गन बना रहे हैं, गन बना रहे हैं, अजी, गन से क्या हमारे घर में राशन आ जाता है, ये गोली चलाते है, तो क्या उससे हमारे वहाँ पे घर में जो आटा है, उसके दाम कम हो जाएं फिर बोलोगी महंगाई चरम पे हैं क्या फाइदा उस देश में अगर गन बन रही है ये बन रही है अगर आम जनता को रोटी, सबजी, तेल, गैस खरीदने के लिए नॉर्मल जिंदेगी जिताने के लिए भी संघर्ष करना पड़ रहा है वह गन से पेट भरा जाएगा क्या अभी आप जिस पार्टी में पहले से सर उस पार्टी के जो राश्ट्री अध्यक्ष है आदरणी नितिश कुमार जी इस समय वो अच्छा अभी ललन सिंग जी के जो पार्टी है आपके मुख मंत्री जो रहे वो अभी भुबनेश्वर गए नवीन पतनाइक जी सको मनाने क के लिए कि वही एक प्रधान मंत्री पत्र का कैंडिडेट मैं भी हूँ इसमें भी पे जा गौर्ड लगाया किदियेगा जोंकि बहुत सारे गूम रहे हैं नवीन जी ने क्या संदेश दिया नितिश जी को वो सुनियेगा पतना और भुबनेश्वर प्रतीक हैं कि पतना से समर्चन बढाई लेगा अचा है अर पतना से मैं पतना से में नहीं पतना ओय हतना चल हतना पतना यक नहीं रह पतना ओय पतना पतना हम मोदी के कायल हैं मत समझो हम पागल हैं यार आसा नहीं ने पतना पतना से नहीं मैं पतना पतना से मैं नहीं पतना पतना पतीग देगी का द्रश बनाया है के रिकी सवारी मेरी गारी में न कर बेकार लटक ना गठ बंधन की राह में घट नहीं जाए दॉर घटना अभी दूर बहुत है दिल्ली अभी दूर बहुत है दिली मत उड़ लेना खिल्ली तुम्हारा काम है पलटना तुमारा काम नहीं पतना, पतना से मैं नहीं पतना, ओए पतना, चल हटना नवीन जी ने कहा कि ये अपने बिहार भवन के लिए जमीन खोजने आए हैं अब मुझे ये नहीं पता कि वो बिहार भवन के लिए जमीन खोजने आए थे, अपनी जमीन तरसने के लिए आए आए हैं जमीन को तलाशने तो प्लीज करें कोई खट पटना नाच नहीं जाने और आंगन भी तेड़ा हो तो काहे का मतकना हम तो इगनूर करेंगे फो कतना शोर करेंगे कटक वालों से ना अटकना पटना से मैं नहीं पटना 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 यकना ही रपतना वह बड़ी जाने इगनूर कर दिया है इस पूरी महिम को देखें हमारा स्टांड बिल्कुल फ्लियर है कॉंग्रेस पार्टी हर उस पार्टी के साथ लड़ेगी जो देश के लिए सबसे पहले लड़ेगे जो देश में अभी अत्या से भी जादा इमान गिड़ता जा रहा है देश की अर्थव्यवस्था का काम तमाम है मुद्दों की बात दूर जुम्लों का आलम सरयाम है धर्म के नाम पर शोर सुभा शाम है बेरुज़गारी ब्रषटाचार है हर जगा बड़ी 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 का ताम जाम है तो इन मुद्दों को मद्दे नजर रखते वे जो साथ मिलकर देश को सबसे पहले रखकर देश की जनता को सबसे पहले आगे रखकर साथ मिलकर लड़ना चाहेगा उन सबका स्वागत है और जो मोदी सरकार बार बार कहा जाता है कि हमें मोदी जी से नफरत है ह किसी से प्रॉबलम नी हुआ इसकी जन्ता जैब और उनका हिथ सर्वों परे है तो दो देश की जन्ता का हिथ और उन मुद्धों के खिलाव जो लड़ेगा उनके साथ हम मिलकर सरकार के लिए लडें काम बिगड़ जाएगा भाई साब सुनिए गालोग जी सभी विपक्छी एक हुए हैं इनकी मीटिंग से डरियो ये मिलके वहमत पालेंगे तुम देखते रही हो अखलेस का गुसा भारी है हर दल से मिलना जारी है पटना वाले बाबुजी की पटना एक से भी यारी है एनसीपी की शिव सेना से मिलकर अच्छी तैयारी है प्लानिंग रेडी अब सारी है गठ बंदन लगता भारी है और जिसको समझ रहे हो धुलमुल ऐसे राहुल से डरियो यह मिलके बहमत पालेंगे तुम देख थे रही है यह मिलके बहमत आंध्रा मेरे डी के सी यार तूफान बनाए बैठे है चैन नई वाले स्टालिन जी लुंगी को उठाए बैठे है इडी के सताए बैठे है सब शक्ति जुटाए बैठे है और यह बंग्दी इडी के सताएं सारे बहमत के हलुआ है क्या कि मिलके बना लेंगे सब खालेंगे अच्छा आप चुदाव में जाते हैं और उसके बाद लड़ते हैं किस मामले में लड़िए क्या बोलके लड़िए हां जी हम रिष्टा चार कर रहे थे इन्होंने इडी हमारे पीछे लगा दीसले में बहुमत दे दो आप दो तीन बाते देखो जहां पर बैठे हैं उससे ठीक 10 किलोमेटर दूर दिली शुरू हो जाता है हां जी हम कसम कहते हैं जी दो रूम से ज़्यादा के कमरे में नहीं रहेंगे जी हुआ जी हम इंडिया लगे है रेव्लूशन के PARTY में निकले सब आज अब आप ऐखने पूर्ज पोर्ष इंस्पिरीयशन पोर्ष सबके लिए इस डेश में इंस्पिरीयशन फोर्ष सबके लिए कॉंग्रेसी रहती है गलत कारoon मैं बता दे रहा हूं सर मैं नहीं इसमें में राजस्थान पर सबकी नज़र है सचिन पाइलेट अशोक गहलोद के बीच में खीचा लगता है अपने लिए कुरसी का रास्टा खोज करके मानेंगे एक सचिन वो है जो ओपनिंग करते थे एक ये हैं जो कांगरेस का दफतर क्लोज करके मानेंगे जवाब नहीं तुम्हेरा यार ख्लोज करके मानेंगे और अभी एक बयान उन्होंने दिया है कि मेरे नेता जो है वो राहुल सोनिया गांदी है तब सुनिएगा ये बयान सुनकर खड़गे जी सोचते होंगे कि जान बूज कर मुझे चिढ़ाया है क्या अगर नेता राहुल सोनिया ही है तो मुझे एगजीट पोल के फोटो के लिए अद्ध्यक्स बनाया है क्या अद्ध्यक्स बनाया है क्या और एक मजे की पंग्ति आलोग सर दाली बजाईएगा आप इस पर बनाया है क्या शायद दोनों नेता शायद दोनों नेता बीजेपी से प्रभावित होकर मचल रहे हैं दोनों एक दूसरे के लिए न खाऊंगा न खाने दूंगा की थेओरी पे चल रहे हैं इस तरह तो बना बनाया प्रेस्टीज खो जाएगा ऐसे आपसी संघर्ष से विकास का तो पता नहीं पर सत्ता वापसी के सपने का ना सो जाएगा ना सो जाएगा और राजस्थान में चुनाओ है आप सोचेंगे कि विरोधियों के छक्के छुडा देंगे पर गहलोजी जादूगर हैं उन्हें अपना पत्ता साप होने का शक भी हुआ तो पार्टी का कबूतर बना के उड़ा देंगे जो परिवर्तन चा रहा वो जनता बहुत गुनी होगी सोच समझ के लोगों ने अपनी सरकार चुनी होगी आप सोच रहे करनाटक ने क्यों कांग्रेश को जिता दिया क्योंकि वहां के लोगों ने सायद मन की बात सुनी होगी मन की बात सुनी होगी चार पंक्तिया आपका और सुना रहा हूं बीजेपी की खिड़की और बंद किया है फाटक को जनता ने इग्नोर किया भक्तों के हर नाटक को बहुत रहे लिया कि तुमने जोक दिया सब ताकत को फिर भी बोलो कैसे तुम हार गय करनाटक बहुत बता इसे हम तो संगाश्रत है पिछले बार भी करनाटक और इन लोगों ने मिलके सरकार बना ली तो यही वाली कविता सुना अलोग जी अभी यूपी में एक स्टेटमेंट आया सपा सरकार से स्योपाल सिंधी का चाचा जी का कि यूपी में जो मंत्री है ना उनकी इतनी भी हैस तो मुझे एकदम से उनके कारिकाल में चाचा जी की सक्तियों का एहसास हुआ मैंने देखी बड़े करीब से देखी उनके पास इतनी सक्तियां थी कि अकेले नी समलती थी उनके कई बतीजे समालते थे इतने भी युवानेता सब उनको सगा चाचा बताते तो खुद को बतीजा बताते हैं अब ऐसे ही दो बतीजे आपस में टकराए एक चौराये पे मिले उनके बीच में क्या बातचीत ही सुनिये कि तीन लड़कों को जब पुलिस ने रोका तब एक बोला आज तेरी आफ़त ही आई है ये असली सक्ति पुलिस वाले को अड़का दिया तीन लड़कों को जब पुलिस ने रोका तब एक बोला आज तेरी आफ़त ही आई है, चाचा जी का हूँ सगा बतीजा जानता नहीं क्या, बाइक भी ये खुद चाचा नहीं दिल लवाई है, तो पुलिस बाला बोला चल साइड में लगा ले बाई, जानता हूँ तूने सार सब्सक्राइबात ही बनाई है, तेरे जैसा ही बतीजा चाचा जी का मैं भी तो हूँ, मेरी नौकरी भी चाचा नहीं लगोगाई, तो मैं एक मुक्तक सुनाता हूँ, चोटा सुनिए, कई बार गटबंदन बने और हर बार फेल हो जाते हैं, जैसे आजकल क्या होता है, आई कई लोग बनाते हैं, उसमें प्लेयर और कैप्टन चुनते हैं, लेकिन कोई जीतता नहीं, जानकारी में तो कोई नहीं जीतता, ऐसे ही कई बार हुआ, सुनिए बुआ बबुआ नहीं चलते, यूथ आइकन नहीं चलता, भाजपा के आगे कोई बिगटबंदन नहीं चलता, बनाते हैं ये हर सीजन में टीम आईपी एलसी पर, बनाते हैं ये हर सीजन में टीम आईपी एलसी पर, कभी players नहीं चलते, कभी captain नहीं चलता, कभी players अब बढ़ी है, बढ़ी है, बढ़ी है, बढ़ी है अब player और captain हम भी team बदल से եे जल्दी जल्दी, okay जिसे सब Tommy's me dick कवकारी बाते हुई लेकिन करना तक चुनाब ने बता धिया किया जनता का क्या देश का क्या मूड और 24 का इसारा है कि सुनो सुनो बीजे-पी वालो सुनो सुनो बीजे-पी वालो चाहे जितना जोड mechanics सबसे आगे होंगे राहूल गांधि अरे हमने कहा है तुम भी सुनो हमने सहा है तुम भी सुनो के 24 एलेक्षन का केवल इशारा है समझो ना कमजो अच्छा इतनी जल्दी पलट आपने किसी को देखा है के 24 एलेक्षन का केवल इशारा है समझो ना कमजोर है दो दिन की सत्ता से इतने ना फूलो तुम अपने रहे दौर है लोट कर आये थे लोट कर फिर से आएंगे अब ये कर नाटका से ही करके दिखाएंगे तब भी कहा था अब भी सुनो अरे सुनो सुनो भी जेती वालो चाहे जितना जोड लगा लो सबसे आगे होंगे राहुल के सबसे पुराने हैं दलोक शाही के यूही बेखरते नहीं तपते नहीं आच मैं जो कभी सौने जैसे निखरते नहीं ना डरे थे कभी आगे भी डर न पाएंगे वक्त की आच से हम तब के निखरते जाएंगे तब भी कहा था अब भी सुनो तो यह पॉजिटिविटी कॉंग्रेस के अंदर है जो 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 तो लगाया काफी लगाना भी चाहिए पता मान रहे कि पहले से जोर ही नहीं लगाते थे अब लगाने लगे लेकिन वह जो अब जो उस जोर का यह इस बार वैसा रिजल्ट क्यों नहीं देखिए ऐसा है कि पिछले बार भी मैंने कहा कि सबसे बड़ी पार्टी हम लोग बने थे लेकिन सरकार इन लोग ने बना ली उसके एक साल के बाद लोग सभा चुना हुए हमारा 38% से वोट चला गए 50% 28 में से 26 हम लेगे बाकी लोग टापते रहेगे यह भी फैक्ट है कि वो जो राज्य में रिजल्ट आता है फिर वो पलड़ जाता है लोग सभा में पैसे मैं इसके उपर कुछ नहीं बोलूँगी क्योंकि जो चीज होनी नहीं उस पर बोलना क् यह लपेटे में नेता जी कारिकरम है और आप प्रताब फोजदार से उत्तर प्रदेश के निकाय चुनावों के परणाम सुनी है साइकिल की किल किल सपा पे रह गई योगी जी निकाल साइकिल की साह ले गई और उसके हैंडल पे तांगा है कमंडल मित्र अच्छा है और उसके हैंडल पे तांगा है कमंडल केरियर पर बिठाके बावा घाय ले गई जोड़ार जीत करके बाए वाए ले गई जोड़ार जीत करके और अब ताजिदाना जोड़ार जीत करके बाई बाई ले गए और लगता है चौबीस में ऐसे ही जीतेंगे यह जैसे अब जीत करके निकाहे ले गए अब बढ़िया जीता है यह चंद भी मुझसे चिड़कर बोला बंद करो यह लिखना और जिन पर लिखते उनका खुद ही बंद हो गया देखना अभी पीछे क्या हुआ आपने देखा होगा कि बीजेपी के बहुत सारे भाशन आपको सुनने को मिले होंगे उनको जरा ध्यान से उसकी समीक्षा कीजिए तो आप क्या पाएंगे बीजेपी के भाशनों में क्या होता है वही कवीता सुनना आप बीजेपी के भाशन में क्या होता है इतिहास की बात विपक्ष पर आरोप बयानों पर हाई हाई खुशहाली का वादा जैसे कोई चिप्स का पैकेट हो काम की चीज कम और हवा सबसे ज़्यादा हाँ हवा सबसे ज़्यादा ठीक है राजनीती है गर्म तवे पर दो रोटियां फाल्तू भी सेक लीजिए सस्ते डाटा की चर्चा तो हो गई अब महंगा दूद तेल आटा भी देख लीजिए पर फुरसत कहां होगी जीत के तरीके खोजने में लगे होंगे चोबीस वाले चुनाओ के लिए राइमिंग वर्ड्स वाले नए नारे सोचने में लगे होंगे यह तुक बंदी सोचने में लगे होंगे क्योंकि अच्छे दिनों वाली गठरी अब खोल नहीं सकते और अगली पंक्ति लोजिकल लग जाए तो एक बार दोरदार ताली बजाना क्योंकि अच्छे दिनों वाली गठरी अब खोल नहीं सकते और पुराने नारों में से एक भी नारा दो बारा बोल नहीं सकते तो जनता हमको क्यों जीता रही है तो हम कैसे जीत रहे हैं तो उस पर कहता हूं रहा सवाल बार बार जीतने का तो कमल कोई अपने आप नहीं खिल रहा है बस कोई विकल्प तैयार होने तक टेंप्रोरी बेनिफिट मिल रहा है बहुत बढ़ी आप बहुत बहुत धन्यवाद क्या कवी सहाब कि सुकार रोकती है कोई विकल्प ही नहीं है मतलब आपने तो जीरो कर दी आयर कॉंग्रेस पार्टी यह सारे विपक्ष को एसी दुखरते कांग्रेस वाले यहीं करते हैं एक नारा ऐसा है ना जिसको आप भी मरते वक्त तक लेते जाएंगे और मैं भी मरत योगी बनाई है जनाब मोदी भिला जवाब है योगी भिला जवाब मोदी भिला जवाब योगी भिला जवाब और देखो राहूल हो या हो खडगे मोदी पे रोज भड़के पहले तो गाली काफी फिर माँगते हैं मादी फिर मांगते हैं मादी सत्ता के बन के रोगी हर बार हार भोगी मुश्किल बहुत ही होगी मोदी के बाद योगी मोदी के बाद योगी मोदी के बाद योगी ब्रष्टों के हाल होंगे है ब्रष्टों के हाल होंगे फिर ज्यादा और खराब मोदी भिला जबाब है योगी भिला जबाब मोदी भिला जबाब और कांग्रिस क्या किये अपनी सुना न पाए, मुद्दे भुना न पाए जब जब जुबान भटकी, मोदी से खाई पटकी इसलिए 24 का पल खिलेगा, भगवे का दल खिलेगा भारत अटल खिलेगा, फिर से कमल खिलेगा फिर से कमल खिलेगा, फिर से कमल खिलेगा अब यह जो ना गठंधन गठ बंधनों के मुख से हए और यही प्रणाम हुआ कि उत्तर पुदेश में निकाय चुनाओ योगी जी जीत गई और उसके अब जिद छोड़ो माल मेरी बात यूपी की जनता है योगी बाबा के साथ कबसे बीमार बैठा हाती बेचैन है अपने पहियों में उलजी साइकिल की चैन है अब केवल कोस नहीं इन सब का काम है जनता के होटों पे तो जै जै श्री राम है राहुल जी भी घूम रहे है अरे राहुल जी भी घूम रहे है लेकर खाली हाथ यूपी की जनता है योगी बाबा के साथ तो बाबा करते क्या है होता इलाज अब तो गुंडों का रोज है बाबा के पास में हर दम बुल्डो जर्डोज है और तुमके वल माफिया के मरने पे चीख लो कैसे सरकार चलाते बाबा से सीख लो चौबिस में फिर करेगी जनता और चौबिस में फिर करेगी जनता वोटों की बरसात यूपी की जनता है योगी बाबा के साथ बाबा धन्यवाद शुक्रिया कि स्टंपिंग के चांस हैं समाल कर खेलिएगा लांगी नहीं जाए ऐसी क्रीज की जरूरत है निचले और सीर्स नेत्रत्य के बीच अब संबाद वाले किसी ब्रिज की जरूरत है करना स्टोर सीखो अपने नेताओं को गैरों से भी जादा अब निज की जरूरत है बोशिंग मशीन के भरोसे मत बैठो अब 24 में बाजपा को फिरिज की जरूरत है 24 में बाजपा को फिरिज की जरूरत है यूपी में कांग्रेस का ना पूछो किस पार गए है आये थे चौथे नंबर पे वैसे ही इस बार गए है ये कंडीशन है इनकी मत पूछो तो अच्छा है कल रात में सपना देखा था उसमें भी यहार गए है का इसका जबहर वी तिया तक क्यों चर्चा हो रहा है क्योंकि जैसा ने कहा था संकट मोचन का अपमान किया वजरंग बली जी का अपमान किया करनाटक में जवाब मिला और वजरंग बली जी किसके सबसे भड़त भकत है रामलला के है ना अब उसके बाद अगला जब आप राम जी देंगे और उत्तर प्रदेश से आएगा तो देखते जाएए करनाटक से शुरुआत हुई है उत्तर प्रदेश पे जाएगी कॉंग्रेस की मेमरी ऐसी हो गई है कि यूपी का फुल फॉर्म भूल गया आप करेंगे लोग सवाजी तेंगे राम भगवान का अपमान किया तो एक वेक्टी अमेठी से वाइड नाट पहुंच गया बजरंग बली का अपमान इनुन बजरंग दल के साथ जोड़ के किया जो आदमी को पता होता है अपने कर्मों का अबरना गंगा में भीड ऐसी थोड़ी होती है मैं खोल देता हूं इसके कल यूग में भाजपा का रामरा जी आया है पिटने को चूज एक डॉन कर लीजिए पिटने को चूज एक डॉन कर लीजिए और धरती का निरीय प्राणी खुद को समझिये मांगते विकारी वाली टॉन कर लीजिए कि आख बंद करो यहां कुछ नहीं देखना है आख बंद करो यहां कुछ नहीं देखना है बोल यह भी नहीं पूरा मौन कर लीजिए पूरा मौन कर लीजिए और जान भी बचानी है और जेल नहीं जाना है तो फटा फट बीजेपी जॉन कर लीजिए अच्छा है यह एक ही जगह है यह कैसी के घोटा लों की बैतरनी से पार लगाने वाला गोटा लों की बैतरनी से यह पार लगाने वाला और यही सुरक्षा का बच्छा है प्यारे जान बचाने वाला आप तो खुद डॉक्टर हैं? मैं वही कह रहा हूं कि अब थुड़ा इंका इंका इलाज करते हैं यह सुदीब से बोलते हैं करने के लिए मैं एक खतम कर लूँ आपने कहा कि यहां पर आके बिल्कुल चुप हो जाईए है है ना मुझे तो बोलने के लिए लाए गया है तो चुप भी नहीं आपने कहा एक डॉन चूस कर लीजिए अब देखिए देश भर में कितने डॉन चूस कर लिए हमारी पार्टी ने कहां से कहां चले गए उत्तर प्रदेश बिहार अब बिहार तो अगरवडा रहा है उसको भी ठीक कर लेंगे कि उनको कम सब्सकर में चोटी मुठी रेवडी देते तो मैं सुनाता हूँ एक आरती सुना देताओ मैं आरती गाते हाँ हाँ πάp हमारे विकम होंगा अ हो पाइलट बोले जनावे आली गहलोत लेकर ने थाली किसकी उतारें देखो आरी हो मैया भातीवे रोधी उन्हें पारें उनका वैयान है किछ गैलोट जी किसको ज्यादा मान सम्मान देते हैं सोनिया जी को दे रहे हैं अब सुन्द्रा जी को बेगाने अपने लगते हैं और अपने बेगाने जिसको छपन भोगते मिलने मिले न सूखे दाने जिसको छपन भोगते मिलने मिले न सूखे दाने याने मारें वो फूक करारी हो मया जोत पे मारी दशमन से आरी बनता धारती हो मया देखो उतारें किसकी आरे चौनम जी ने भी कुछ कमी नहीं छोड़ रखी कभी कहें गदार निकम्मा कभी कहें कोरोना अर जादू घर पे किया है जाने कैसा जादू जादू गर पे किया है जाने कैसा जादू तोना है रोना मैडम उनको ना भाती रानी मा लागे साथी सी एम की कुरसी निहारती ओ मैया देखो उतारें किसकी यारती और आखरी देखिएगा वो अब क्या करने जा रहे हैं कि जनसंग घर्ष करेंगे और अभी क्या बतलाएं क्या आगे वर्ष करेंगे जन्ता इतनी ना भोली भाली रोटी पलटने वाली रोटी पलटने वाली कुरसी पलट के है तारती ओ मैया देखो उतारें किसकी यारती बोल सेरा बाली मैया की अलोग जी सर कांग्रेश के नेता ने दावा किया है कि भाजपा के कई नेता संपर्क में है और जैसे मद्द प्रदेश के दीपक जोसी कई-कई बड़े नेता बड़े भाजपा के जा रहे हैं और जिस तरह जा रहे हैं मुझे क्या लग रहा है सुनिएगा बीजेपी के घर संकट आने वाले है बीजेपी के घर संकट आने वाले है बाजपा तो हर जाई है अपनों के लिए ही खाई है बाहर वाले को मलाई है अंदर वाले को खटाई है इसलिए राहुल के घर पे खाट बिछाने वाले हैं सब धीरे धीरे छोड़के जाने वाले हैं और ये सब वोता क्यों है बाजपा को भी देखना चाहिए सिंधिया पे आँख लगाये थे बंगाल में इडी फसाये थे अब आपके नेता बहके हैं तुमने उनके बहकाये थे तुमने उनके बहकाये थे जो बोया वो ही काट के खाने वाले है और यही प्रणाम करणाटक की तस्वीर बता रही है 24 की तस्वीर लेगिन क्या है न कॉंग्रेस बहुत होशियार हो गई है वह बता रहों पंक्तिया सुनना कि कॉंग्रेस गठबंधन का गोला देकर सब को भर मार ही है PM तो बनाएगी अपना और महनत नितीष कुमार से करवा रही है तब पंक्तियां कहता हूं आनद लेना कौन सत्ता में आएगा नहीं आएगा ये तो किसमत का लेखा है कुछ बनने के लिए कोशिश करना तो सुना था कुछ नहीं बनने के लिए मेहनत करना पहली बार देखा है पहली बार देखा है और बता रहे न भी पटनायक जी ने इंट्रेस्ट नहीं दिखाया क्यों नहीं दिखाया होगा पंक्तियां सुनना कुछ लोग अपनी बात पे कायम रहने वालों पर विश्वास जताते हैं और अगली पंक्ती आ रही है बात पसंद आजा तो उठा लेना कुछ लोग अपनी बात पे कायम रहने वालों पर विश्वास जताते हैं सिमरन भी दो बार पलट पलट बोलने पर पलटी थी ये तो बिना बोले ही पलड़ जाते हैं और कॉंग्रेस का शाही अंदाज कम नहीं हुआ आखिर दशकों शासन का स्वाद चखा हुआ है लोगों के घर घर जाके बतियाने के लिए पार्टी ने सीम रखा हुआ है पार्टी ने सीम रखा हुआ है लेकिन एक बात तो सिद्ध हो गई के महत्त्य कांक्षा पूरी हर एक नहीं हो सकती है जब तक अपना स्वार्थ सिद्ध नहों विपक्ष की पार्टीयां एक नहीं हो नहीं हो नितिश जी पीम बन सकते हैं या नी देखिए इस देश में को भी प्रधानमंतरी बन सकता है ये भी बन सकते हैं आप भी बन सकते हैं यहां पर बैठे एक एक कवी बन सकते हैं यहीं है कोई भी बन सकता यही तो हमारे देश की खुब सूरती है कि यहां पर डिमॉक्रिसी है वह डिमॉक्रिसी जिसको यह दबाने की कोशिश कर रहे हैं वह ड आखो लोगों ने अपनी जान दे दी ताकि आज हम लोग खुले आसमान के नीचे स्वतंतता से बोल सके और हमें आजादी मिले उनको क्या मिला बदले में मौत तो वो किस चीज़ के लिए लड़ रहे थे आपके और हमारे आने वाली पीडियों के भविश्य के लिए तो उसी बुरा क्या है और आखिर में बात भूनोंगी श्री कृष्णी ने भी तो कहा है कि कार या करे जाओ फल की इच्छा मत करो तो कापकारी नहीं रहे हो तो तो प्राम है फूल मिल जाता है कि अश्री पर कोण्ग्रिस के लिए और राहुल गांधी जी के लिए एक लाइम पढ़ना चाहूंगी एक अकेला पार्थ खड़ा है एक अकेला पार्थ खड़ा है भारत वर्ष बचाने को सभी कौरव साथ खड़े है केवल उसे गिराने को वाव बॉलू ने दूसरी पार्टियों में खड़ें कॉरव की तो भाष्टी जंता पार्टी की पार्टी की पार्टी है को ओर गो की पार्टी हो वह वह वी कोरव की सब पंडवों के साथ है महाबारत आपने अच्छे से पड़ी लगत दिन को कहें रात तो रात कहो तुम इनसे बहस की तो पस्ताओगे जरूर कि सब्जी को कहें भात तो भात कहो तुम यह होता है चार लेनाब को वार पॉर्ट gef में रास्ताब कि सब्जी का चलना रहा है पाइलट गालोक में अपसके लडाई चल लई है ये राजस्ताब का रायता यूँ नहीं फैला ये सब चारक जी काई सारे से हो रहा है कि हाथ की उंगलियों को बांधनी थी मुठी जब मुठी नहीं बांधी बस अंगूटे ही दिखाए हैं और प्रयोग देखना हाथ को ना सूज रहा हाथ और इसमें भी कई हाथ वालों ने ही हाथ आजुमाए हैं कई हाथ गन्ने की मसीन से गुजरता है गन्ना कोई कांग्रेस के बीदे को ऐसे दिन आए हैं और पाइलट जी भी इसमें सही योग कर रहे हैं लास्ट में फसाने वाला नी बुले के आए तो अच्छा है और जो चिंता कर रहे हैं बाजपा के तरफ से अजय जी को चिंता नहीं मुझे भी जादा चिंता नहीं है कि कांग्रेस के क्या करेगी क्या करेगी मैं फिर से वही बात कहता हूं कि कांग्रेस सच्छम है अपने आप में हार के लिए होता क्या है हर बार जीत का तो सदा मेहनस से मिलता है जीत ये समोसा नहीं इडली न दोसा है कांग रेसियों ने कई बार भाजपाईयों को अपने ही हातों से लड़ू जीत का परोसा है और कयास तोड़ हवा मोड बयान वीर नया नेता उमीद है कि जरूर आपने पाला और पोसा है तैयार हो रहा टाइप देगा वो बयान हमें पूरा यह भरोसा है यह तो फैक्ट है कि कई बयान ऐसे आ जाते हैं जो ऑपोजिशन या बीजेपी अपने साथ अपने फिवर मिले जाती है देखे बयान तो दोनों तरफ से होते हैं ऐसा नहीं है कि भारतिये जनता पार्टी के नेता आप उ जूट को भुनाना तो अब जैसे अब अधाली में चला प्रधान मंतरी जी ने इतना बड़ा जूट बोला कि सोनिया गांधी जी ने रैली में जाके ऐसे ऐसे कहा है कहीं पर वो वीडियो निया मैं चैलेंज करती हूँ और हर रोज हर टीवी चैनल पर जाके मैं बोलती हू सारा कुछ उन्होंने किया कब इतने गोल पोस्ट बड़ले कि नतीजा क्या हुआ इस बार करनाटक हार गए आखिर में नोंने दाव खेला बजरंग बली जी के उपर बजरंग बली जी ने ऐसे अपना गदा घुमाया ऐसा घुमाया कि इनकी वहां से सरकार सत्ता सारी की सार आने अध्यादिया वहां जीने बदला अगया करनाटक से शुरुआद हो गई एसी पूरा देश भी एक एक करके सारे प्रदेश हमाई पास आएगे और सरकार भी सेंटर में ये तो बस ढखी है आने वाली आंधिया भी बाकी है मुझे भी इंतजार रहेगा राहूल की आंधी का देश को भी इंतजार रहेगा प्रियंका की आंधी का आजकल दोनों में कॉंपेटिशन होगी यह करनाटिका चुनाओं में बोला सुनी और सुनाओं यह तो बयान है यह ट्वीट नहीं था प्रियंका जी ने कहा मुझे लगता है दादी की तरफ मुझे भी बड़ी जिम्मेवारी मिलने वाली है लगता ही लोगोंने मान लिया है कि राहूल गांधी पांसार चुनांग नहीं लड़ पाएंगे अयोग हो जाएगे इसलिए देश इंतजार करेगा राहूल की आंधी का यहार जीत तो होती रहती है मुझे पता है पहले कांगरेश जीतेगी फिर सरकार आपकी बने लिए इस बात पर बात कहूंगा कि 2018 में सबसे बड़े दल में हम उभड़े थे चाय करनाटका हो महराश्ट्रा हो 104 भारती जंता पाटी के आये थे कॉंग्रेश 78 थी सरकार कॉंग्रेश की बनी ऐसा नहीं है कि हम जीते हैंगे तभी हमारी सरकार बनती है हमने क्या कहा हमने इनसे सीखा है लेकिन गुरू तो यहीं है ना एक बड़ा टेंड सुरू हो गया है कि चुनाव में कौन कितना फिर दे रहा है अभी क्या है हजार रुपे दे रही थी भाज़पा सरकार यहां पर मद्ध प्रदेश में कांग्रेश करी हम 15 सो देंगे को कोई वहां पे भी यही हुआ करनाटक में भी यही हुआ बाजपा कुछ दे रही थी उनके हम और जादा देंगे इस कूटी लैप और गैस भी मिलेगी मुफ्त लंबी होती जाती है लिश्ट ना सिमटती यह लंबी होती जाती है लिश्ट ना सिमटती और बोट बेंक खिसका तो भटने लगी है चाती बोट बेंक खिसका तो भटने लगी है चाती चाती नहीं भटती तो यह सोगात नहीं भटती बात है यह चाती नहीं भटती के थाली लोटा बजये मन की भी बात सुनी फिर वी यह सोटन महंगाई नहीं घट दी महंगाई नहीं घट दी और जनता भी तो लालची गरल फ्रेंड हो Netflix यह जनता भी तो लाल ची गरल फ्रेंड हो चुकी है बिगना गिफ्ट दिये अब यह भी नहीं पटती के मुफ्त खोर तुम्हें हमें बनाकर ऐसे ना भरमाओ और यह चुनाव जयहाद है प्यारे इससे हमें बचाओ आपके फ्री और दूसरों के फ्री में फर्क है बात तो सही है देखिए सबसे पहली बात कि फ्री रेवडी कल्चर हमारा नहीं है इंपावर्मेंट का कल्चर है हमारा आज की तारीक में अगर 80 करोड लोगों को पिछले तीन साथ से अनाज दिया जा रहा है पांच किलो तो वो इसलिए नहीं कि उस अनाज की उनको जरुरत है वो इसलिए कि उनको एक मजबूत एक संबल मिले कि आपके पीछे सरकार कोरोना हुआ तीन महीने लोग हर चीज बंद रहा फरस्ट वेव में सेकेंड वेव में फिर तीन महीने बंद रहा इमाजिन कि यह वो रेडी पट्री वाला जो घूम रहा है वो क्या खाता होगा जो दुकान पर कोक्ष का बेचता है जो हम लोग खाते हैं वो उसका खाना ख करने की फिलिंग क्या होती कि आप घर के मालीक बनगे उस घर पर लोन ले सकते हो जर से विवसाइए कर सकते हो चार करोड़ सब्सक्राइब गर दिया है वे घरों को घर तो यह फ्री नहीं है लेकिन अगर आप घोश्णा करते कि न 30 रुप भत में लेंगे बेमने औरोजग देश बरबाद हो गया था लोग तंद्र खतम हो गया था मीडिया गोदी मीडिया हो गई थी जैसा यह लोग कहते हैं अगर इनी केसा आप से चले तो भाईया पांचनी अर्थवेवस्था कैसे बनके जर्मनी को पीछे हाचार के कैसे बन गया एवडिया रिकॉर्ड हमारे हां बनी है जो साख बनी है पासपोर्ट की जो इजड़ बनी है एक भारतिय का जो मान बड़ा है वो किसको नहीं पचड़ा है यह सवाल है कवियों निकालिए इसको हवाई फाहर को आगे ले जाते हैं अगर जूट बोलना पाप है तो आत्म विश्वास से जूट बोलना मोदी नीती है अब यह कह रहे है कि यहाँ पर आपने फ्री की बात करी इनको बड़ा दुख था यह भूल जाते है प्रदान मंतरी जी ने किस तरीके से रेवडी कल्चर की उपर हमला किया था और कितनी रेवडिया नोने करनाटक में बांटी है और कितने इनके मेले और उनके Daumaj आएगा जी बे रोजगारी ऐम लोगों ने बेरुजगारी का बजार तो लगादिया है करनाटक में बॉल रहे थे कि यहां पे सब के पास रोजगार है रोजगार है दो धिन पहले की खबर है बैंकलूरू में कोगनेजंट कमपनी ने था 36 योगों को बेरुजगार कर तो बेरोजगारी का बजार ही लगाया वाई और ये कहते हैं हम गन बना रहे हैं अजी गन से क्या हमारे घर में राशन आ जाता है ये गोली चलाते हैं तो क्या उससे हमारे वहाँ पे घर में जो आटा है उसके दाम कम हो जाएंगे सिलिंडर के दाम कम हो जाएंगे इतनी फैक में अगर गन बन रही है यह बन रही है अगर आम जनता को रोटी सबजी तेल गैस खरीदने के लिए नॉर्मल जिंदेगी जिताने के लिए भी संघर्ष करना पड़ रहा है वह गन से पेट भरा जाएगा क्या अभी आप जिस पारिटी में पहले से सर उस पारिटी के जो मंत्री जो रहे वह अभी भुबनेश्वर गए नवीन पतनाइक जी इसको मनाने के लिए कि वही एक प्रधान मंत्री पत का कैंडिडेट मैं भी हूं इसमें भी पे जा गौर लगाया कर कीजिएगा क्योंकि बहुत सारे गूम रहे हैं नवीन जी ने क्या संदेश दिया नि अचा है प्रतीग्रेगी का द्रश बनाया है के यारी की सवारी मेरी गारी में न कर बेकार लटकना गठ बंधन की राह में घट नहीं जाये दूर घटना अभी दूर बहुत है दिल्ली मत उड़वा लेना खिली तुम्हारा काम है पलटना पटना से मैं नहीं पटना ओए पटना चल हटना नवीन जी ने कहा कि ये अपने बिहार भवन के लिए जमीन खोजने आये हैं अब मुझे ये नहीं पता कि वो बिहार भवन के लिए जमीन खोजने आये थे अपनी जमीन तरसने के लिए आये आए हैं जमीन को तलाशने तो प्लीज करें कोई खट पटना, नाच नहीं जाने और आंगन भी तेड़ा हो तो काहे का मतकना, हम तो इगनोर करेंगे, फो कतना शोर करेंगे, कतक वालों से ना अतकना, पतना से मैं नहीं पतना, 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 यकना ही रपतना, वह बढ़ी है, उधर से भी, नवीन जी ने भी इगनोर कर दिया है इस पूरी मुहिम को. देखे, हमारा स्टैंड बिल्कुल फ्लियर है, कॉंग्रेस पार्टी हर उस पार्टी के साथ लड़ेगी, जो देश के लिए सबसे पहले लड़ेगे, जो देश में अभी अत्याचार हो रहा है, तो देश में ब्रहष्टा चार हो रहा है, इस बात पर मैं भी कुछ लिखके रुपये से भी जादा इमान गिरता जा रहा है, देश की अर्थ्वेवस्था का काम तमाम है, मुद्दो की बात दूर जुमलों का आलम सरयाम है, धरम के नाम पर शोर सुभा शाम है, बेरुजगारी, ब्रष्टाचार है हर जगा, बड़ी बड़ी बातों का ताम जाम है, तो इन मुद्दो को मद्दे नजर रखते वे, जो साथ मिलकर देश को सबसे पहले रखकर, देश की जनता को सबसे पहले आगे रखकर, साथ मिलकर लड़ना चाहेगा, उन सबका स्वागत है, और जो मोदी सरकार बार बार कहा जाता है कि हमें मोदी जी से नफरत है, हमें कि सिसे प्रॉब्लम नहीं हमें प्यार सिर्फ देश की जनता से है और उनका हित सर्वोपरे है तो देश की जंता का हित और इन मुद्दों के खिलाब जो लड़ेगा उनके साथ हम मिलकर सरकार के लिए लड़ेंगे अ यह जो मीटिंगे हो रहे हैं इनको हलके मतलो बहुत हलके मिले रहे हैं काम बिगड़ जाएगा भाई साब सुनिए कालोग जी सभी वी पक्छी एक हुए हैं इनकी मीटिंग से डरियो सभी वी पक्छी एक हुए हैं इनकी मीटिंग से डरियो ये मिलके बहुमत पालेंगे तुम देखते रही हो अखलेस का गुसा भारी है हर दल से मिलना जारी है हर दल से मिलना जारी है पटना वाले बाबुजी की पटना एक से भी यारी है न्सीपी की शिव सेना से मिलकर अच्छी तैयारी है प्लानिंग रेडी अब सारी है गठ बंदन लगता मारी है और जिसको समझ रहे हो ढुलमुल ऐसे राहुल से डरियो ये मिलके बहमत पालेंगे तुन देखते रही है ये मिलके बहमत आंध्रा मेरे डी के सी यार तूफान बनाए बैठे है चैन्नई वाले स्टालिन जी लुंगी को उठाए बैठे है इडी के सताए बैठे है सब शक्ति जुटाए बैठे है और यह पंग्दी कम कर देना च्छमता ऐसी माया ममता से डरियो ये मिलके बहमत पालेंगे तुम देख दे रही हो इसका इलाज है कुछ सरा आपके पाए इडी के सताएं सारे बहमत के हलुआ है क्या कि मिलके बना लेंगे सब खालेंगे अच्छा आप चुदाओं में जाते हैं और उसके बाद लड़ते हैं किस मामले में लड़िए गा क्या बोलके लड़िगे हां जी हम रिष्टा चार कर रहे थे इनोंने एडी हमारे पीछे लगा दीसले में बहमत बिर दूर दिली शुरू होई जाता है हाँ अच जी हम कसम खाते हैं जी दो रूमं से जाधा के कमरे में नहीं रहेंगे जी कि हां जी हम इंडिया के करफशन रेवलूशन के पार्टी निकले हैं जन्में पैदा है करफशन के अन्ना की चाती पे बैटके अन्ना की कमाई खाने वाले आज इक 171 करोड़ के बगले में रहें कंग्रस निला था कॉंग्रिस नहीं निकाल के लाई एक 170 करोड़ की देख रही हैं समय राजस्तान पर सब्की नजर है सचिन पाइलेट अशोक गहलोत के बीच में खीचा तानी चल रही है सचिन जी ने अपना एक मोर्चा खोल लिया है अब कविता सुनिया आनन लीजिए कि लगता है अपने लिए कुरसी का रास्ता खोज करके मानेंगे एक सचिन वो हैं जो ओपनिंग करते थे एक ये हैं जो कांगरेस का दफ्तर क्लोज करके मानेंगे और अभी एक बयान उन्होंने दिया है कि मेरे नेता जो है वो राहुल सुनिया गांदी है तब सुनिएगा ये बयान सुनकर खड़गे जी सोचते होंगे कि जान बूज कर मुझे चिड़ाया है क्या अगर नेता राहुल सोनिया ही है तो मुझे एक जीट पोल के फोटो के लिए अद्यक्स बनाया है क्या और एक मजे की पंग्दी आलोग सार दाली बजाईएगा आप इस पर बनाया है क्या शायद दोनों नेता अशोक जी शायद दोनों नेता बीजेपी से प्रभावित होकर मचल रहे हैं दोनों एक दूसरे के लिए न खाऊंगा न खाने दूंगा की थेओरी पे चल रहे हैं इस तरह तो बना बनाया प्रेस्टीज खो जाएगा ऐसे आपसी संघर्ष से विकास का तो पता नहीं पर सत्ता वापसी के सपने का ना सो जाएगा और राजस्थान में चुनाओ है आप सोचेंगे कि विरोधियों के छक्के छुडा देंगे पर गहलोजी जादूगर हैं उन्हें अपना पत्ता साफ होने का शक भ जो परिवर्तन चा रहा वो जनता बहुत गुनी होगी सोच समझ के लोगों ने अपनी सरकार चुनी होगी आप सोच रहे करनाटक ने क्यों कांग्रेश को जिता दिया क्योंकि वहां के लोगों ने साइद मन की बात सुनी होगी चार पंक्तिया आपका और सुना रहा हूं बीजेपी की खिड़की और बंद किया है फाटक को जनता ने इग्नोर किया भक्तों के हर नाटक को बहुत रह लिया कि तुमने जोक दिया सब ताकत को फिर भी बोलो कैसे तुम हार गए करनाटक अच्छा परिणाम को लेकर जो भी चुनावी राजनिती में होता है तो हार जीत लगे जती है अटल जी की एक कविता है ना हार में न जीत में किंचित नहीं भैवीत में संगर्श पत पे जो मिला ये भी सही वो भी सही इसे हम तो संगाश्रत हैं पिछले बार भी करनाटका अन्यों लोगों ने मिलके सरकार बना ली ते जब भी जर आरते हो यही वाली कविता सुआज और जीत में भी एक जीत में अब जीत में एक स्टेटमेंट आया सफार सरकार से शिवपाल सिंग जी का चाचा जी का कि यूपी में जो मंत्री है ना उनकी इतनी भी हैसियत नहीं कि बाबू ये चपरासी का ट्रांसफर करा सका है ना तो मुझे एकदम से उनके कारेकाल में चाचा जी की सक्तियों का एहसास हुआ तो मैंने देखी बड़े करीब से देखी उनके पास इतनी सक्तियां थी कि अकेले नहीं समलती थी उनके कई बतीजे समालते थे जितने भी यूवानेता सब उनको सगा चाचा बताते थे खुदको बतीजा बताते थे अब ऐसे ही दो बतीजे आपस में टकर आए एक चौराय तीन लड़कों को जब पोलिस ने रोका तब एक बोला आज तेरी आफत ही आई है चाचा जी का हूँ सगा बतीजा जानता नहीं क्या बाइक भी ये खुद चाचा नहीं दिलवाई है तो पोलिस बाला बोला चल साइड में लगा ले बाई जानता हूँ तूने सारी बात ये बनाई हैं तेरे जैसा ही बतीजा चाचा जी का मैं भी तो हूँ मेरी नौकरी भी चाचा नहीं लगाई है अगर जाब बाई जानता है तो मैं एक मुक्तक सुनाता हूँ चोटा साथ सुनिए कई बार गटबंदन बने और हर बार फेल हो जाते हैं जैसे आजकल क्या होता ना आई पेल पर टीम बनती हैं ऐसे हम कई लोग बनाते हैं उसमें प्लेयर और कैप्टन चुनते हैं लेकिन क कोई जीता नहीं जानकारी में तो कोई नहीं जीता ऐसे ही कई बार हुआ सुनिए भुआ बबुआ नहीं चलते यूथ आइकन नहीं चलता भाजपा के आगे कोई बिगठ बंधन नहीं चलता बनाते हैं यहर सीजन में टीम आई पी एलसी पर बनाते हैं ये हर सीजन में टीम IPLC पर कभी प्लेयर नहीं चलते कभी कैप्टन नहीं चलता कभी प्लेयर अब प्लेयर और कैप्टन हम भी टीम बदल दे हैं? जल्दी जल्दी ये सब बॉस्टी में दा रहा है करनातक चुनाब ने बता दिया किया जनता का क्या देश का क्या मूड है 24 का इशारा है कि सुनो सुनो BJP वालो सुनो सुनो BJP वालो चाहे जितना जोड लगा लो सबसे आगे होंगे राहुल गांधी आरे हमने कहा है तुम भी सुनो रहा बहुत बर्यार हमने सहा है तुम भी सुनो के 24 इलेक्षन का केवल इशारा है समझो ना कमजो अच्छा इतनी जल्दी पलट हुआ आपने किसी को देखा है के 24 एलेक्षन का केवल इशारा है समझो ना कमजोर है दो दिन की सत्ता से इतने ना फूलो तुम अपने रहे दौर है लोट कर आये थे लोट कर फिर से आएंगे अब ये कर नाटका से ही करके दिखाएंगे तब भी कहा था अब भी सुनू अरे सुनो सुनो भी जेपी वालो चाहे जितना जोड लगा लो सबसे आगे होंगे राहुल गांधी के सब से पुराने हैं दलोक शाहिए के यूही बेखरते नहीं तपते नहीं आच मैं जो कभी सोने जैसे निखरते नहीं ना डरे थे कभी आगे भी डर न पाएंगे वक्त की आच से हम तब के निखरते जाएंगे तब भी कहा था अभी सुनो यह पॉजिटिविटी कॉंग्रेस के अंदर है जो जो तो लगाया काफी है लगाना भी चाहिए पता मान रहे कि पहले से जोर ही नहीं लगाते थे अब लगाने लगे लेकिन वो जो अब जो उस जोर का ये इस बार वैसा रेजल्ट क्यों नहीं देखिए ऐसा है कि पिछले ब बाकी लोग टापते रहें यह भी फैक्ट है कि वह जो राज्य में रिजल्ट आता है फिर वह पलड़ जाता लोग सबाबें ऐसे मैं इसकी उपर कुछ नहीं बोलूँगी क्योंकि जो चीज होनी नहीं यह नेगिटिव बाते करनी नहीं जो होना ही नहीं जो चीज होनी नह परताब फोजदार से उत्तर प्रदेश के निकाय चुनावों के परणाम सुनी है साइकल की किल-किल रहे गई एसा पाप है किल-किल अट गई किल-किल सपा पे रह गई योगी जी निकाल साइकल की साह ले गई साइकल की किल-किल सपा पे रह गई योगी जी निकाल साइकल की साह ले गई और उसके हैंडल पर मित्र ओअ उसके हैंडल पर टांगा है कमंडल मित्र चाहर पर बिठा घरियर के बावा घाए ले गए कि आधी कि का हैंड पंप हाती हाथ हात मलते रहे हैंड पंप हाथी हात मलते रहे जोरदार जीत करके बाए वाए ले गए जोरदार जीत करके बाई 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 ले गए और लगता है चौबीस में ऐसे ही जीतेंगे ये जैसे अब जीत करके निकाहे ले गए ये चंद भी मुझसे चिड कर बोला बंद करो ये लिखना और जिन पर लिखते उनका खुद ही बंद हो गया देखना अभी पीछे क्या हुआ आपने देखा होगा कि बीजेपी के बहुत सारे भाशन आपको सुनने को मिले होंगे उनको जरा ध्यान से उसकी समीक्षा कीजिए तो आप क्या पाएंगे बीजेपी के भाशनों में क्या होता है वही कवीता सुनना आप बीजेपी के भाशन में क्या होता है इतिहास की बात विपक्ष पर आरोप बयानों पर हाई हाई खुशहाली का वादा जैसे कोई चिप्स का पैकेट हो काम की चीज कम और हवा सबसे ज़्यादा हवा सबसे ज़्यादा ठीक है राजनीती है गर्म तवे पर दो रोटियां फाल्तू भी सेख लीजिए सस्ते डाटा की चर्चा तो हो गई अब महंगा दूद तेल आटा भी देख लीजिए पर फुर्सत कहां होगी जीत के तरीके खोजने में लगे होंगे 24 वाले चुनाओं के लिए राइमिंग वर्ड्स वाले नए नारे सोचने में लगे होंगे क्योंकि अच्छे दिनों वाली गठरी अब खोल नहीं सकते और अगली पंक्ति लोजिकल लग जाए तो एक बर जोरदार ताली बजाना क्योंकि अच्छे दिनों वाली गठरी अब खोल नहीं सकते और पुराने नारों में से एक भी नारा दोबारा बोल नहीं सकते और रहा सवाल बार बार क्या कहते हैं तो जनता हमको क्यों जिता रही है तो हम कैसे जीत रहे हैं तो उस पर कहता हूं रहा सवाल बार-बार जीतने का तो कमल कोई अपने आप नहीं खिल रहा है बस कोई विकल्प तैयार होने तक टेंपरोरी बेनिफिट मिल रहा है बहुत बढ़िया बहुत बहुत धन्यवाद क्या कवी सहाब किस विकार रोकती है कोई विकल्प ही नहीं है है मतलब आपने जिर्यों कर दिया आर रे सारे विपक्ष को सीटूप करते कांग्रिस वाले अगरे सा इसा एक नहारा एसा है ना जिसको आप भी मर्तेवक तक लेते जाएंगे और मैं भी मर्तेवक तक लेके जाऊ हुँ अब वो नारा दूबारह क्या बार-बार बोलें और देखो राहुल हु याहु खडगे मोदी पे रोज भड़के पहले तो गाली काफी फिर मांगते हैं माफी सत्ता के बन के रोगी हर बार हार भोगी मुश्किल बहुत ही होगी मोदी के बाद योगी मोदी के बाद योगी मोदी के बाद योगी ब्रष्टों के हाल होंगे हए ब्रष्टों के हाल होंगे फिर जादा और खराब मोदी बिला जबाब है योगी बिला जबाब मोदी बिला जबाब और कांग्रिश क्या किये अपनी सुना न पाए मुद्दे भुना न पाए जब जब जुबान भटकी मोदी से खाई पटकी मोदी से खाई पटकी इसलिए 24 का पल खिलेगा भगवे का दल खिलेगा भारत अटल खिलेगा फिर से कमल खिलेगा फिर से कमल खिलेगा फिर से कमल खिलेगा और यह जो ना गठ बंधन, गठ बंधनों के मुख से हए, गठ बंधनों के मुख से हट जाएंगे नकाब, मोदी भिला जबाब है योगी भिला जबाब, और यही प्रणाम हुआ कि उत्तर पुदेश में निकाय चुनाओ, योगी जीत गई, और उसके बात क्या हुआ? सुनो विपक्षी, अब जिद छोड़ो, मालो मेरी बात, यूपी की जनता है योगी बाबा के साथ, यूपी की जनता है योगी बाबा के साथ, कब से बीमार बैठा, हाती बेचैन है, अपने पहियों में उलजी, साइकल की चैन है, अब केवल कोस ना ही, इन सब का काम है, जनता के होटों पे तो जै जै श्री राम है, राहुल जी भी घूम रहे हैं, अरे राहुल जी भी घूम रहे हैं, लेकर खाली हाथ, यूपी की जनता है योगी बाबा के साथ, तो बाबा करते क्या हैं? जब इसमें फिर करेगी जनता वोटों की बरसाथ, यूपी की जनता है योगी बाबा के साथ, बाबा धन्यवाद, शुक्रिया, थैंकि. कि स्टंपिंग के चांस हैं, सम्हाल कर खेलिएगा, लांगी नहीं जाए ऐसी क्रीज की जरूरत है. निचले और सीर सुनेत्रत्य के बीच अब संबाद वाले किसी ब्रिज की जरूरत है. करना स्टोर सीखो, अपने नेताओं को, गर्मी का मौसम है इसलिए हो रही है, कि करना स्टोर सीखो, अपने नेताओं को, गैरों से भी जादा अब निच की जरूरत है, बॉशिंग मशीन के भरोसे मत बैठो, अब 24 में बाजपा को फिरिज की जरूरत है. सर आखरी मुक्तक मैं सुना रहा हूँ, इतनी देर से करनाटक, करनाटक ना हो गया, जिसे ब्रहमांड जीत लिया, करनाटक कुछ नहीं है, उत्तर प्रदेश ही प्रधान मंत्री तैय करता है, असी लोग सबा है, यूपी में कांग्रेस का ना पूछो किस पार गए हैं, आय थे, चौथे नंबर पे वैसे ही इस बार गए हैं, ये कंडीशन है, इनकी मत पूछो तो अच्छा है, कल रात में सपना देखा था, उसमें भी आर गए हैं, इसका जवाब में देती हूँ, करनाटक पे क्यों चर्चा हो रही है, क्योंकि जैसा मैंने कहा था, संकट मोचन का अपमान किया, बजरंग बली जी का अपमान किया, करनाटक में जवाब मिला, और बजरंग बली जी किसके सबसे भड़क्त है, राम लल्ला के, है ना, अब उसके बाद अगला जवाब राम जी देंगे और उत्तर प्रदेश से आएगा, तो देखते जाए, करनाटक से शुर किस तरफ पहले शुरुआत करेंगा, मैं तो या, देखो, प्यार महबत की बात से सुरू करूंगा, और मुझे आलोक जी से बहुत प्यार है, और मेरी बात भी मानते हैं, पिछले बार जब वो आए थे, जेडी यू से, तो मैंने का, आप जल्दी भाजपा में जाने वाले और वो चले गए, तो ये पहरा हूं सर आलोक जी, ये कह रहे थे क्यों चलेगे, क्यों चलेगे, क्या बात है, मैंने कि यारब, वो यह जगे ऐसी है, कैसी, हर आदमी को पता होता है अपने कर्मों का, बरना गंगा में भीड ऐसी थोड़ी होती है, अच्छा है, अच्छा है अच्छा है, आलोक जी, गहन विचार मुद्राम चलेगे, मैं खोल देता हूं, के कल यूग में भाजपा का रामराजी आया है, पिटने को चूज एक डौन कर लीजिए, पिटने को चूज एक डौन कर लीजिए, दौन बहुत है भाजपा, तुम चाहो तो आकेले केले भी पिट सकते हूं, पिटने को चूज एक डौन कर लीजिए, ओ धरती का निरिय प्राणी, खुद को समझ ये, मांगते विकारी वाली टौन कर लीजिए, आँ, बहुत है, के आख बंद करो यहां, कुछ नहीं देखना है, बोल ये भी नहीं, पूरा मुद्ध करो यहां, कुछ पूरा मुद्ध कर लीजिए, और जान भी बचानी है, और जेल नहीं जाना है, तो फटा फट बीजेपी जोइन कर लीजिए, लगा वाली! क्या बारे दॉटा लों की बैतरनी से पार लगाने बाला और यही सुरक्षा का बच्छा है प्यारे जान बचाने वाला आप तो खुद डॉक्टर हैं मैं वही कह रहा हूं कि अब थुड़ा इंका इलाज करते हैं यह सुधीब से बोलते हैं करने के लिए आपने भाई सब मैं एक खतम कर लूँ आपने कहा कि यहां पर आकर बिल्कुल चुप हो जाईए है ना मुझे तो बोलने के लिए लाया गया आए है तो चुप भी नहीं आपने कहा एक डॉन चूज कर लीजिए आप देखिए देश भर में कितने डॉन चूज कर लिए हमारी पार्टी ने कहां से कहां चले गए उत्तर प्रदेश बिहार अब बिहार अगरवडा रहा है उसको भी ठीक कर लेंगे लेकिन बागी देश ने दीजिए एक बेरोजगार की चिंता आप भी कर लीजिए विचाए सचिन पाइलेट घूम रहे हैं राजेस्थान में तमाम रेवडी कल्चर की बात हुई तमाम रेवडी कल्चर की हमारे यहां तो मंदिर में पूजा करते हैं आरती होती है उसके बार प्रशाद चलाते में रेवडी उनको कम से कंगे च्छोटी मुटी रेवडी दे देते तो कम से कंगी लेवल पे ना आते मना सुनाता हूं एक आरती शुना देता हूं द़ैखो आरती हो पाइलोट बोले जनवे आली गh privacy लेकर थाली, किसकी उतारें देखो आरती, ओ मैया भाती वे रोधी उन्हें पारी उनका बयान है कि गैलो जी किसको ज्यादा मान सम्मान देते हैं, सूनिया जी को दे रहे हैं बर सुन्धरा जी को बेगाने अपने लगते हैं और अपने बेगाने जिसको छपन भोगते मिलने मिले न सूखे दाने याने मारें वो फूक करारी हो मैया जोत पेमारी दुश्मन से आरी बनता धारती हो मैया देखो ओतारें किसकी आरिश्वंचे गहलोजी ने भी कुछ कमी नहीं छोड़ रखी के कभी कहें गदार निकमा कभी कहें कोरोना अर जादू गर पे किया है जाने कैसा जादू तोना है रोना मैडम उनको ना भाती रानी मा लागे साथी सी एम की कुरसी नहारती ओ मैया देखो ओतारें किसकी आरिश्वंचे और आखरी देखिएगा वो अब क्या करने जा रहे हैं कि जनसंग घर्ष करेंगे और अभी क्या बतलाएं क्या आगे वर्ष करेंगे जन्ता इतनी ना भोली भाली रोटी पलटने वाली रोटी पलटने वाली कुरसी पलट के है तारती ओ मैया देखो ओतारें किसकी आरिश्वंचे रा बाली मैया की आलोग जी सर कांग्रेस के एक नेता ने दावा किया है कि भाज़पा के कई नेता संपर्क में है और जैसे मद्द प्रदेश के दीपक जोसी कई कई बड़े नेता बड़े भाज़पा के जा रहे हैं और जिस तरह जा रहे हैं मुझे क्या लग रहा है सुनिएगा बीजेपी के घर संकट आने वाले हैं सब धीरे धीरे छोड़के जाने वाले हैं बीजेपी के घर संकट आने वाले हैं क्यों? क्याते क्या आएं? बाज़पा तो हर जाई है अपनों के लिए ही खाई है बाहर वाले को मलाई है अंदर वाले को खटाई है इसलिए राहुल के घर पे खाट बिछाने वाले हैं सब धीरे धीरे छोड़के जाने वाले हैं सब धीरे धीरे छोड़के जाने हैं अब आपके नेता बहके हैं तुमने उनके बहकाए थे तुमने उनके बहकाए थे जो बोया वो ही काटके खाने वाले हैं और यही प्रणाम करनाटक की तस्वीर बता रही है 24 की तस्वीर लेकिन क्या है ना कॉंग्रेस बहुत होशियार हो गई है कैसे होशियार हो गई है बतारों पंक्तिया सुनना के कॉंग्रेस गठबंधन का गोला देकर सबको भरमा रही है पी-म तो बनाएगी अपना और मेहनत निती इसकुमार से करवा रही है और निती इसकुमार से करवा रही है और निती जी ने क्या कहा है मुझे PM नहीं बनना तब पंक्तियां कहता हूं आनद लेना कौन सत्ता में आएगा नहीं आएगा ये तो किसमत का लेखा है कुछ बनने के लिए कोशिश करना तो सुना था, कुछ नहीं बनने के लिए मेहनत करना पहली बार देखा है अश्चाँ पहली बार देखा है अरे बता रहे ना भी पटनाय जी ने इंट्रेस्ट नहीं दिखाया क्यों नहीं दिखाया होगा पंक्तियां सुनना कुछ लोग अपनी बात पे कायम रहने वालों पर विश्वास जताते हैं और अगली पंक्ति आ रही है बात पसंद आजा तो उठा लेन कुछ लोग अपनी बात पे कायम रहने वालों पर विश्वास जताते हैं सिमरन भी दो बार पलट पलट बोलने पे पल्टी थी ये तो बिना बोले ही पलट जाते हैं पलट जाते हैं और कॉंग्रेस का शाही अंदाज कम नहीं हुआ आखिर दशकों शासन का स्वाद चखा हुआ है लोगों के घर घर जाके बतियाने के लिए पार्टी ने सीम रखा हुआ है पार्टी ने सीम रखा हुआ है लेकिन एक वात तो सिद्ध हो गई कि महत्त्य कांग्षा पूरी हर एक नहीं हो सकती है जब तक अपना स्वार्थ सिद्ध नहों विपक्ष की पार्टीयां एक नहीं हो सकती है नितिश जी पीम बन सकते हैं या नी देखिए इस देश में कोई भी प्रधानमंतरी बन सकता है ये भी बन सकते हैं आप भी बन सकते हैं यहां पर बैठे एक-एक कवी बन सकते हैं आप बैठे बच्चे हैं कल का भविश्य यही है कोई भी बन सकता है यही तो हमारे देश की ख प्रॉब्लम क्यों हो रही है और आपने जैसा कहा कि पहली बार आप देख रहे हैं कि कोई बिरकुछ नहीं बनने के लिए मेहनत कर रहा है क्यों हमारे देश में लाखों लोगों ने अपनी जान दे दी ताकि आज हम लोग खुले आसमान के नीचे स्वतंतता से बोल सके और हम में आजादी मिले उनको क्या मिला बदले में मौत तो वो किस चीज के लिए लड़ रहे थे आपके और हमारे आने वाली पीडियों के भविश्य के लिए तो उसी तरीके से अगर कोई महनत कर रहा है इस देश को ऐसे राज से हटाने के लिए जो बार बार दबाए जा रहा ह है जहां पर अर्थवेवस्ता गिर रही है गरीबी बढ़ रही है बेरोजगारी बढ़ रही है जूटों की जुम्लों की बारेश हो रही है तो इसमें बुरा क्या है और आखिर में बात बहुंगी श्री कृष्णी ने भी तो कहा है कि कारे करे जाओ फल की इच्छा मत करो तो कारी ने रहे हो तो प्ले मिल जाता है यह यह तो कॉंग्रेस के लिए और राहुल गांधी जी के लिए लाइंप पढ़ना चाहूं एक अकेला पार्त कड़ा है एक अकेला पार्त कड़ा है भारत वर्ष बचाने को एक अकेला पार्थ खडा है भारत वर्ष बचादे को सभी कॉरव साथ खड़े है केवल उसे गिराने को बाकी सब पांड़ों के साथ है महाबारत आपने अच्छे से पड़ी नहीं लगता है भक्त दिन को कहें रात तो रात कहो तुम तो भात कहो तुम यह यह होता है चार राइनाब को उसमा रहे हैं राजस्थान की चुनाओं में क्या चलना है पाइलट गहलों तो आपस में लड़ाई चलना है ये करा कौन रहा है केवल पाइलट नहीं है कई सारे से हो रहा है कई लोग है केवल पाइलट नहीं है कई सारे से हो रहा है फलाने है तो मुम्किन है इन्हीं नारे से हो रहा है यह राजस्थान का रायता यूहीं नहीं फैला यह सब चालक जी के इसारे से हो रहा है कि हाथ की उंगलियों को बांधनी थी मुठी जब मुठी नहीं बांधी बस अंगूठे ही दिखाए है और हाथ और प्रयोग देखना हाथ को न सूज रहा हाथ और इसमें भी कई हाथ वालों ने ही हाथ आजुमाई है गन्ने की मसीन से गुजरता है गन्ना कोई कांग्रेस के बीदे को ऐसे दिन आए है और पाइलेट जी भी इसमें सही योग कर रहे है लास्ट में फसाने वाला नी बुले के आए हैं तो और ज़्यादा ऑठ जो चिंटा कर रहे है बाजपा के तरफ से जैसे अजय जी को चिंटा नहीं मुझे भी ज्यादा चिंटा नह हर बार चुनाओं से पहले कोई ना कोई एक ऐसा बयान आता है कैसा स्टेटमेंट आता है वहीं से पूरा रुख पलट जाता है तब सुनिए क्या है कि स्वाद जीत का तो सदा मेहनस से मिलता है जीत ये समोसा नहीं इडली न डोसा है कांगरेसियों ने कई बार भाजपाईयों को अपने ही हातों से लड़ू जीत का परोसा है और कयास तोड़ हवा मोड बयान वीर नया नेता उमीद है कि जरूर अपने पाला और पोसा है तैयार हो रहा होगा कोई इलेक्शन से ठीक पहले भाजपा जिताउ टाइब देगा वो बयान हमें पूरा यह भरोसा है यह तो फैक्ट है यह तो फैक्ट है ना कई बयान ऐसे आ जाते हैं जो ऑपोजिशन या बीजेपी अपने साथ अपने फिवर मिले जाती है देखे बयान तो दोनों तरफ से होत अधाल ही में चला प्रधानमंत्री जीने इतना बड़ा जूट बोला कि सोन्या गांधि जी न्यारेली में जाके ऐसे ऐसे कहा है कहीं पर वो वीडियो निया मैं चैलेंज करती हूँ और हर रोज हर टिवी चैनल पर जाके मैं ज कोई तो वीडियो दिखा दो ट्विट तो आ पसके सबसे बड़े ऑर्योन जी है उन्हों के सबसे बड़ेश हम्हाई बागी है वाह तो यह तो बयान है यह ट्वीट नहीं था प्रियंका जी ने कहा मुझे लगता है दादी की तरह मुझे भी बड़ी जिम्मेवारी मिलने वाली है लगता है लोगों ने माल लिया है कि राहूल गांधी पांसाल चुनाग नहीं लड़ पाएंगे अयोग हो जाएगे इसलिए द सबसे बड़े दल में हम उबड़े थे चाहे करनाटका हो महराश्ट्रा हो एक सुचार भारती जंता पार्टी के आये थे कॉंग्रेस 78 थी सरकार कॉंग्रेस की बनी ऐसा नहीं है हम जीते हैंगे तब ही हमारी सरकार बनती है हमने क्या कहा हमने इन से सीखा है लेकिन गुरू नहीं एक बड़ा टेंट शुरू हो गया है कि चुनाव में कॉध तना फिरी दे रहा है कौन कितना फिरी दे रहा है अभी क्या है हजार रुपे दे रही थी बाज़पा सरकार यहां पर मद्द परदेस में कांग्रेस करी हम 1500 देंगे कोई वहां पर भी यह हुआ करनाटक में भी यह हुआ बाज़पा कुछ दे रही थी उनके हम और जादा देंगे इसकूटी, लैपटॉप और गैस भी मिलेगी मुफ्त लंबी होती जाती है लिश्ट ना सिमटती है लिश्ट ना सिमटती है लिश्ट ना सिमटती और बोट बेंक खिसका तो भटने लगी है चाती बोट बेंक खिसका तो भटने लगी है चाती चाती नहीं भटती तो ये सौगात नहीं भटती के थाली लोटा बजाए मन की भी बात सुनी थाली लोटा खूप बजाए मन की भी बात सुनी फिर भी ये सोतन महगाई नहीं गटती और जनता भी तो लाल ची गरल फ्रेंड हो चुकी है जनता भी तो लाल ची गरल फ्रेंड हो चुकी है बीना गिफ्स दिये अब ये भी नहीं पटती कि मुफ्त खोर तुम्हें हमें बनाकर ऐसे ना भरमाओ और ये चुनाव जयाद है प्यारे इससे हमें बचाव आपके फ्री और दूसरों के फ्री में फर्क है देखिए सबसे पहली बात कि फ्री रेवडी कल्चर हमारा नहीं है इंपावर्मेंट का कल्चर है हमारा आज की तारीक में अगर असी करोड लोगों को पिछले तीन साल से अनाज दिया जा रहा है पांच किलो तो वो इसलिए नहीं कि उस अनाज की उनको जरुरत है वो इसलिए कि उनको एक मजबूत एक संबल मिले कि आपके पीछे सरकार खड़ी है कोरोना हुआ तीन महीने लोग हर चीज बंद रहा फर्स्ट वेव में सेकंड वेव में फिर तीन महीने बंद रहा इमाजिन कीजिए वो रेडी पट्री वाला जो घूम रहा है वो क्या खाता होगा जो दुकान पर कोक्ष का बेचता है जो हम लोग खाते है जा सोची एक घर ओन करने की फिलिंग क्या होती है कि आप घर के मालिक बन गे उस घर पर आप लोन ले सकते हो उस घर से आप व्यवसाई कर सकते हो 4 करोड़, 7,4 करोड़ लों नगर हमने घर दीए हैं, बेघरों को घर, तो ये free नहीं है, लेकिन अगर आप घोशना करते हैं किन 3,000 रुपय भत्ता देंगे, भेरुजगारी भत्ता किस बात को भत्ता बνहें? साड़े तीन अजार रुप्य हम इंसको देंगी किस बात के भत्ता आप दे रहें एक अंतिम बात बोल की खतम करूंगा अगर हमारी नीतिया इतनी खराब होती नौ साल से देश बरबाद हो गया था लोगतंत्र खतम हो गया था मीडिया गोदी मीडिया हो गई थी जैसा ही लो आत्म विश्वास से जूट बोलना मोदी नीति है अब यह कह रहे है कि यहां पर आपने फ्री की बात करी इनको बड़ा दुख था यह बूल जाते हैं प्रदान मंत्री जी ने किस तरीके से रेवडी कल्चर की उपर हमला किया था और कितनी रेवडी यह उन्होंने करनाटक में बांटी है और कितने इनके मेले और उनके साथी पकड़े गए हैं और क्या-क्या बांटा है जाके देखिए करनाटक की अगर आप कैमपे दन पहले की खबर है बंगलूरू में कॉग्नीजंट कंपनी ने 36 लोगों को बेरुज़गार कर दिया तो वेरोज़गारी का बजार ही लगाया वाई और ये कहते हैं हम गन बना रहे हैं गन बना रहे हैं अजी गन से क्या हमारे घर में राशन आ जाता है ये गोली चलाते हैं तो क्या उससे हमारे वहाँ पे घर में जो आटा है उसके दाम कम हो जाएंगे सिलिंडर के दाम कम हो जाए लेकिन नौकरी के लिए तो लोग आज भी घूम रहे हैं दो करोड नौकरी देने का वादा था आज तक आप हिसाब नी दे पाए आप ही के लोग पार्लिमेंट में जवाब देते हैं कि नहीं दी गई फिर बोलोगी महंगाई चरम पे है क्या फाइदा उस देश में अगर गन बन रही है ये बन रही है अगर आम जनता को रोटी सबजी तेल गैस खरीदने के लिए नॉर्मल जिंदेगी जिताने के लिए भी संघर्ष करना पड़ रहा है वह गन से पेट भरा जाएगा क्या अभी आप जिस पार्टी में पहले से सर उस पार्टी के जो राश्ट्री अध्यक्ष है आदरणी नितिश कुमार जी इस समय वो अच्छा अभी ललन सिंग जी के जो पार्टी है आपके मुख मंत्री जो रहे वो अभी भुबनेश्वर गए नवीन पतनाइक जी इसको मनान के लिए कि वही एक प्रधान मंत्री पत्र का कैंडिडेट मैं भी हूँ इसमें भी पे जा गौर लगाया कि जिएगा जोंकि बहुत सारे गूम रहे हैं नवीन जी ने क्या संदेश दिया नितिश जी को वो सुनिएगा पतना और भुबनेश्वर प्रतीक हैं कि पतना से मैं नहीं पटना ओ पतना छल हतना पतना यक नहीं रपटना ओ पतना हम मोदी के कायल है मत समझो हम पागल है यार आसा नहीं ने पतना पतना से नहीं मैं पतना चल हटना पतना से मैं नहीं पतना पतना पतीग रेगी का द्रश बनाया है के यारी की सवारी मेरी गारी में न कर बेकार लटकना गठ बंधन की राह में घट नहीं जाए दुर घटना अभी दूर बहुत है दिल्ली मत उडवा लेना खिली तुम्हारा काम है पलटना तुम्हारा काम है पलटना पतना से मैं नहीं पतना ओए पतना चल हटना नवीन जी ने कहा कि ये अपने बेहार भवन के लिए जमीन खोजने आये हैं अब मुझे ये नहीं पता कि वे दिपपसरी आये अपनी जमीना टरसने के लिए आये आये हैं जमीन को तलाशने तो प्लीस करें को इखट पटना नाच नहीं जाने और आंगन भी तेड़ा हो तो काहे का मटकना अरे नाच नहीं जाने और आंगन भी तेड़ा हो तो काहे का मटकना हम तो इगनोर करेंगे, फो कतना शोर करेंगे कटक वालों से ना अटकना, पतना से मैं नहीं पतना पतना यकना ही रपतना वह बढ़ी अधर से भी नवीन जी ने इग्नोर कर दिया है इस पूरी महिम को देखे हमारा स्टांड बिल्कुल फ्लियर है कॉंग्रेस पार्टी हर उस पार्टी के साथ लड़ेगी जो देश के लिए सबसे पहले लड़ेगे जो देश में अभी अत्याचार हो रहा है तो देश में भ्रहष्टा चार हो रहा है इस बात पर मैं भी कुछ लिखके लाइए कि आज देश की स्थिती क्या है जोटी योजनाओं के नाम पर माया जाल बुना जा रहा है बेरुजगारी के बजार का मुनाफा बढ़ता जा रहा है महेंगाई के दलदल में आम इनसान फस्ता जा रहा है सत्ता की लालश के चक्कर में सरकार का रुप्य से भी जादा इमान गिरता जा रहा है देश की अर्थ्व्यवस्था का काम तमाम है तो इन मुद्दो को मद्दे नजर रखते वे जो साथ मिलकर देश को सबसे पहले रखकर, देश की जनता को सबसे पहले आगे रखकर साथ मिलकर लड़ना चाहेगा उन सबका स्वागत है और जो मोदी सरकार बार बार कहा जाता है कि हमें मोदी जी से नफरत है हमें किसी से नफरत नहीं है हमें किसी से प्रॉब्लम नहीं हमें प्यार सिर्फ देश की जनता से है और उनका हित सर्वो परे है तो देश की जनता का हित और इन मुद्दों के खिलाफ जो लड़ेगा उन सभी भी पक्छी एक हुए हैं इनकी मीटिंग से डरियो ये मिलके बहुमत पालेंगे तुम देखते रही हो अखलेस का गुसा भारी है हर दल से मिलना जारी है हर दल से मिलना जारी है पटना वाले बाबुजी की पटना एक से भी यारी है एन सीपी की शिव सेना से मिलकर अच्छी तैयारी है प्लानिंग रेडी अब सारी है गठ बंदन लगता भारी है और जिसको समझ रहे हो धुलमुल ऐसे राहुल से डरियो ये मिलके बहुमत पालेंगे तुम देखते रही हो अंध्रा मेरे डी के सी यार तूफान बनाए बैठे है चेन नई वाले इस्टालिन जी लुंगी को उठाए बैठे है एडी के सताए बैठे है सब शक्ति जुटाए बैठे है और यह पंग्दी कम कर देना च्छमता ऐसी माया ममता से डरियो यह मिलके बहुमत पालेंगे तुम देखते रही हो इसका इलाज है कुछ सर आपके इडी के सताएं सारे बहुमत क्या हुआ है क्या कि मिलके बना लेंगे सब खालेंगे अच्छा आप चुदाव में जाते हैं और उसके बाद लड़ते हैं किस मामले में लड़ियेगा क्या बोल के लड़िगा हां जी हम प्रश्टा चार कर रह आप दो तीन बाते देखो जहां पर बैठे हैं उससे ठीक 10 किलोमेटर दूर दिली शुरू हो जाता है हां जी हम कसम खाते हैं जी दो रूम से ज़्यादा के कमरे में नहीं रहेंगे जी हां जी हम इंडिया करप्शन है रेवलूशन के पार्टी हम निकले हैं जन में पैदा हैं करप्शन के अन्नः की चाती बैटके अन्ना की कमाई खाने वाले आज एक सो एक सब्छान करोड़ के बगले अ को सबके लिए इस देश में इंस्पिरेशन फोर सबके लिए कॉंग्रेसी रहती है गलत कारणों के लिए मैं बता दे रहा हूं सर ये कॉंग्रेस की स्थिति क्या चल रही है इसमें राजस्थान पर सबकी नजर है सचिन पाइलेट अशोक गहलोत के बीच में खीचा तानी चल रही है सचिन जी ने अपना एक मौर्चा खोल लिया है अब कवीता सुनिया आनन लीजिए के लगता है अपने लिए कुरसी का रास्ता खोज करके मानेंगे एक सचिन वो हैं जो ओपनिंग करते थे एक ये हैं जो कांग्रेस का दफ्तर क्लोज करके मानेंगे कि मेरे नेता जो है वो राहुल सोनिया गांधी है तब सुनिये आप ये बयान सुनकर खड़गे जी सोचते होंगे कि जान बूज कर मुझे चिढ़ाया है क्या अगर नेता राहुल सोनिया ही है तो मुझे एकजिट पोल के फोटो के लिए अद्येक्स बनाया है क्या अद्येक्स बनाया है क्या और एक मज़े की पंक्ति आलोग सर दाली बजाईएगा आप इस पे बनाया है क्या शायद दोनों नेता शायद दोनों नेता बीजेपी से प्रभावित होकर मचल रहे हैं दोनों एक दूसरे के लिए न खाऊंगा न खाने दूंगा की थेयोरी पे चल रहे हैं इस तरह तो बना बनाया प्रेस्टीज खो जाएगा ऐसे आपसी संघर्ष से विकास का तो पता नहीं पर सत्ता वापसी के सपने का ना सो जाएगा ना सो जाएगा और राजस्थान में चुनाओ है आप सोचेंगे कि विरोधियों के छक्के छुडा देंगे पर गहलोजी जादूगर हैं उन्हें अपना पत्ता साप होने का शक भी हुआ तो पार्टी का कबूतर बनाके उडा देंगे जो परिवर्तन चा रहा वो जनता बहुत गुनी होगी सोच समझ के लोगों ने अपनी सरकार चुनी होगी आप सोच रहे करनाटक ने क्यों कांग्रेश को जिता दिया क्योंकि वहां के लोगों ने सायद मन की बात सुनी होगी चार पंक्तिया आपका और सुना रहा हूं बीजेपी की खिड़की और बंद किया है फाटक को जनता ने इग्नोर किया भक्तों के हरनाटक को बहुत रहलिया कि तुमने जोक दिया सब ताकत को फिर भी बोलो कैसे तुम हार गए करनाटक यह करें जो चुनावी राजनिती में होता है तो हार जीत लगे जती है अटल जी कि यह कविता है ना हार में न जीत में किंचित नहीं भैवीत में, संघर्षपत पे जो मिला यह भी सही, वो भी सही. इसे हम तो संघर्षपत हैं, बिछले बार भी करनाट कान नहीं इन लोगों ने मिलके सरकार बना ली थे. जब भी सार आरते हो, यही वाली करता सुनें. अलोग जी, अभी यूपी में एक स्टेट्मेंट आया, सफा सरकार से, श्योपाद सिंग जी का, चाचा जी का, कि यूपी में जो मंत्री है न, उनकी इतनी भी हैसियत नहीं कि बाबू ये चपरासी का ट्रांसफर करा सक हैं. तो मुझे एकदम से, उनके कारिकाल में, चाचा जी की सक्तियों का एहसास हुआ, मैंना देखी, बड़े करीब से देखी, उनके पास इतनी सक्तियां थी, कि अकेले नी समलती थी, उनके कई बतीजे समालते थे, जितने भी युवानेता सब उनको सगा चाचा बताते थे, ख एक बोला, आज तेरी आफथ ही आई है, यह असली शक्ति, पुलिस वाले को अड़का दिया, तीन लड़कों को जब पुलिस ने रोका तब, एक बोला, आज तेरी आफथ ही आई है, चाचा जी का हूँ सगा बतीजा जानता नहीं क्या, बाइक भी ये खुद चाचा नहीं तो पोलिस वाला बोला तो पोलिस वाला बोला चल साइड में लगा ले बाई जानता हूं तूने सारी बात' ये बनाई है तेरे जैसा ही बती या चाचाजी का मैं भी तो हूं मेरी नौकरी भी चाचा नाइस में लगवाज had और रही बाद गटबंदन की जो चल रहा है तो मैं एक मुक्त तक सुनाता हूं चोटा सुनिए कई बार गटबंदन बने और हर बार फेल हो जाते हैं जैसे आज़कल क्या होता ना IPL पर टीम बनती हैं ऐसे हम कई लोग बनाते हैं उसमें प्लेयर और कैपटन चुनते हैं लेक कई बार हुआ सुनिये दो बुख बबुबवा नहीं चलते यूथ आएकन नहीं चलता भाजपाक के आगे कोई बिगटबंधन नहीं चलता बनाते हैं ये हर सीजन किम IPLC पर कभी प्लेयर नहीं चलते कभी कैपटन नहीं चलता कभी प्लेयर अब प्लेयर और कैपटन हम भी टीम बदला सें जल्दी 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 ये सब बॉस्टि में जाना पूंचा नियों जाना पूंचारी बाते हुए लेकिन करनाटक चुनाब ने बता दिया किया जन्ता का क्या देश का क्या मूड है 24 का इशारा है कि सुनो-सुनो BJP वालो सुनो-सुनो BJP वालो चाहे जितना जोड लगा लो सबसे आगे होंगे राहुल गांधी अरे हमने कहा है तुम भी सुनो वाँ बारिया वाँ बारिया हमने सहा है तुम भी सुनो के 24 एलेक्षन का केवल इशारा है समझो ना कमजो अच्छा इतनी जल्दी पलट हुआ आपने किसी को देखा है लोट कर आये थे लोट कर फिर से आएंगे अब ये कर नाटका से ही करके दिखाएंगे तब भी कहा था अब भी सुनो अरे सुनो सुनो भी जेपी वालो चाहे जितना जोड लगा लो सबसे आगे होंगे राहुल गांधी गांधी के सबसे पुराने हैं दल्लोक शाही के यूही बेखरते नहीं तपते नहीं आच मैं जो कभी सोने जैसे निखरते नहीं ना डरे थे कभी आगे भी डर न पाएंगे वक्त की आच से हम तपके निखरते जाएंगे तब भी कहा था अभी सुनो यह पॉजिटिविटी कॉंग्रेस के अंदर है जो जो तो लगाया काफी लगाना भी चाहिए पता मान रहे कि पहले से जोर ही नहीं लगाते थे अब लगाने लगे लेकिन वह जो अब जो उस जोर का यह इस बार वैसा रिजल्ट क्यों नहीं देखिए ऐसा है कि पिछले बार भी मैंने कहा कि सबसे बड़ी पार्टी हम लोग बने थे लेकिन सरकार इन लोग ने बना ली उसके एक साल के बाद लोगसभा चुना हुए हमारा 38% से वोट चला गए 51% 28 में से 26 हम ले गए बाकी लोग टापते रहे गए यह भी फैक्ट है कि वो जो राज्य में रिजल्ट पंड़ा तहरो पलड जाता है लोग सवा पेसे couch ने बोलोंगी क्योंकि जो चीज होनी नीए उसंपर बोलना क्या इनकी सरकार बंनी नहीं ना नेगेटिव बात करनी नहीं जो होना ही निए जो जो चीज होनी में सब के पताए कि सरकार हमारी नको थोड़ा सार अउमीद इसके निकाए चुनावों के परिणाम सुनी है। साइकिल की किल-किल रह गई है सपा पर किल-किल अट गई साइकिल की किल-किल सपा पर रह गई योगी जी निकाल साइकिल की साह ले गई साइकिल की साह ले गई साइकिल की साह ले गई योगी जी निकाल साइकल की साह ले गए और उसके हैंडल पर तांगा है कमंडल मित्र और उसके हैंडल पर तांगा है कमंडल केरियर पर बिठाके बावा गाहे ले गए जिआ है है यहाथ घंड़ पंप हाती हांथ हात मलते रहे हैंड़ पंप हाती हात मलते रहे जोर जार जीत करके बाय बाय ले गए जोड़ार जीत करके और अब ताजिदाना जोड़ार जीत करके बाई बाई ले गए और लगता है चौबीस में ऐसे ही जीतेंगे यह जैसे अब जीत करके निकाहे ले गए अब बढ़िया जीता है यह चंद भी मुझसे चिड़कर बोला बंद करो यह लिखना और जिन पर लिखते उनका खुद ही बंद हो गया देखना अब ही पीछे क्या हुआ आपने देखा होगा कि बीजेपी के बहुत सारे भाषण आपको सुनने को मिले होंगे उनको जड़ा ध्यान से उसकी समीक्षा कीजिए तो आप क्या पाएंगे बीजेपी के भाषणों में क्या होता है वही कवीता सुनना अब बीजेपी के भाषण में क्या होता है इतिहास की बात विपक्ष पर आरोप बयानों पर हाई हाई खुशहाली का वादा जैसे कोई चिप्स का पैकेट हो काम की चीज कम और हवा सबसे ज़्यादा हाँ हवा सबसे ज़्यादा ठीक है राजनीती है गर्म तवे पर दो रोटियां फाल्तू भी सेक लीजिए सस्ते डाटा की चर्चा तो हो गई अब महंगा दूद तेल आटा भी देख लीजिए पर फुरसत कहां होगी जीत के तरीके खोजने में लगे होंगे 24 वाले चुनाओं के लिए राइमिंग वर्ड्स वाले नए नारे सोचने में लगे होंगे क्योंकि अच्छे दिनों वाली गठरी अब खोल नहीं सकते और अगली पंक्ती लोजिकल लग जाए तो एक बार दोरदार ताली बजाना क्योंकि अच्छे दिनों वाली गठरी अब खोल नहीं सकते और पुराने नारों में से एक भी नारा दो बारा बोल नहीं सकते दो बारा बोल नहीं सकते और रहा सवाल बार बार क्या कहते हैं तो जनता हमको क्यों जिता रही है तो हम कैसे जीत रहे हैं तो उस पर कहता हूं रहा सवाल बार बार जीतने का तो कमल कोई अपने आप नहीं खिल रहा है बस कोई विकल्प तैयार होने तक टेंप्रोरी बेनिफिट मिल रहा है बहुत बढ़ी है बहुत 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 धन्यवाद है क्या कवी सहाब कि स्विकार रोकती है कोई विकल्प ही नहीं है अजनता आजकल यही गाना गा रही है रब झोड़ी बनाई है जनाव मोदी भिलाजवाब और देखो राहुल हो या हो खड़गे मोदी पे रोज भड़के पहले तो गाली काफी फिर मांगते हैं माफी सत्ता के बन के रोगी हर बार हार भोगी मुश्किल बहुत ही होगी मोदी के बाद योगी ब्रस्टों के हाल होगे फिर ज्यादा और खराब मोदी भिला जबाब है और कांग्रिस क्या किया है अपनी सुना न पाए मुद्दे भुना न पाए जब जब जुबान भटकी इसलिए 24 का पल खिलेगा भगवे का दल खिलेगा भारत अटल खिलेगा फिर से कमल खिलेगा अर ये जो ना गठ बंधन गठ बंधनों के मुख से हाए गठ बंधनों के मुख से हट जाएंगे नकाब मोदी भी लाजवाब है योगी भी लाजवाब और यही प्रणाम हुआ कि उत्तर पुदेश में निकाय चुनाओ योगी जीत गई और उसके बात क्या हुआ सुनो विपक्षी अब जिद छोड़ो मालो मेरी बात यूपी की जनता है योगी बाबा के साथ कबसे बीमार बैठा हाती बेचैन है अपने पहियों में उलजी साइकिल की चैन है अब केवल कोस ना ही इन सब का काम है जनता के होटों पे तो जै जै श्री राम है जनता के होटों पे तो जै जै श्री राम है राहुल जी भी घूम रहे हैं अरे राहुल जी भी घूम रहे हैं लेकर खाली हाथ यूपी की जनता है योगी बाबा के साथ तो बाबा करते क्या हैं? जब इसमें फिर करेगी जनता वोटों की बरसाथ। यूपी की जनता है योगी बाबा के साथ। बाबा धन्यवाद, शुक्रिया। खला होगी, कि करना स्टोर सीखो अपने नेताओं को गेरों से भी ज्यादा अब निज की जरूरत है, बोशिंग मशीन के भरों से मत बैठो अब चौविस में बाजपा को फिरिज की जरूरत है। तर आखरी मुक्तक में सुना रहा हूं इतनी देर से करनाटक करनाटक ना हो गया जिसे ब्रह्मांड जीत लिया हो तुम नहीं है उत्तर प्रदेश ही प्रधान मंत्री तैकरता है असी लोग सबा है यूपी में कांग्रेस का ना पूछो किस पार गए हैं आये थे चौथे करनाटक पर क्यों चर्चा हो रही है क्योंकि जैसा मैंने कहा था संकट मोचन का अपमान किया बजरंग बली जी का अपमान किया करनाटक में जवाब मिला और बजरंग बली जी किसके सबसे भड़त भक्त है रामलला के है ना अब उसके बाद अगला जवाब राम जी देंग तो देखते जाईए करनाटक से शुरुआत हुई है उत्तरवदेश पे जाएगी कॉंग्रेस की मेमरी ऐसी हो गई है कि यूपी का फुल फॉर्म भूल गया आप कहा रहें कि लोग सभाजी तेंगे देखिए राम भगवान का अपमान किया तो एक वेक्टी अमेठी से वाइड़नाट पहुंगे अब बजरंग बली का अपमान इनुम बजरंग दल के साथ जोड़के किया जो मान सिकता हिंदू विरोधी मान सिकता इसो लेगे कब तक ढोएंगे ढोते रहने दीजे किस तरफ पहले शुरुआत करेंगा मैं तो यह देखो प्यार महबत की बात से सुरू करूंगा और मुझे अलोग जी से बहुत प्यार है और मेरी बात भी मानते है पिछले बार जब वह आए थे जे डि ंसे तो मैंने का आप जलदी भाजपा में जाने वाले और वू चले गई तुझ यह कह रहा हूं सर आलोग जी यह कह रहे थे क्यों चलेगे क्यों चलेगे क्या बात है मैंने कि यारब वोई जगे ऐसी है कैसी हर आदमी को पता होता है अपने कर्मों का कि बरना गंगा में बीड़ ऐसी थोड़ी होती है है अच्छा है अलोग जी गहन विचार मतराम चलेगे मैं खोल देता हूं इसके के कल युग में भाजपा का रामराज जी आया है पिटने को चूजिए कडोन कर लीजिए पिटने को चूज एक डौन कर लीजिए और धरती का निरीय प्राणी खुद को समझिए मांगते विकारी वाली टौन कर लीजिए कि आख बंद करो यहां कुछ नहीं देखना है आख बंद करो यहां कुछ नहीं देखना है बोल यह भी नहीं पूरा मौन कर लीजिए पूरा मौन कर लीजिए और जान भी बचानी है और जेल नहीं जाना है तो फटा फट बीजेपी जॉइन कर लीजिए अच्छा यह एक ही जगह है यह कैसी कि घूटा लो की बैतरनी से पार लगाने वाला गूटा लो की बैतरनी से यह पार लगाने वाला और यही सुरक्षा का बचह है प्यारे जान बचाने वाला आप तो खुद डॉक्टर हैं मैं वही कह रहा हूं कि अब थोड़ा इंका इलाज करते हैं यह सुदीब से बोलते हैं करने के लिए आपने भाई सब मैं एक खतम कर लूँ आपने कहा कि यहां पर आके बिलकुल चुप हो जाई है ना मुझे तो बोलने के लिए लाए गया है तो चुप भी नहीं आपने कहा एक डॉन चूस कर लीजिए आप देखिए देश भर में कि मीतने मीतने दॉन चूस कर लिए अब घुटलों में बचना होताए यहां आ जाईये डे मंई जब तो जब फीजिग्व पे जा रहे हैं जेल के वाई है घुटाला वालो और बिडिय परशाद चढ़ाते हैं रेवडी उनको कम से कम एक छोटी मोटी रेवडी दे देते तो कम से कम इस लेवल पे ना आते वह मैं सुनाता हूं एक आरती सुना देता हूँ आरती गाते हैं हमारे भी कम होंगे हो पाइलट बोले जनावे आली गहलोत लेकर थाली किसकी उतारें देखो आरती हो मया भाती वे रोधी उन्हें पारती उनका बयान है कि गहलो जी किसको ज्यादा मान सम्मान देते हैं सौनिया जी को दे रहे हैं अब सुन्द्रा जी को बेगाने अपने लगते हैं और अपने बेगाने जिसको छपन भोग थे मिलने मिले न सूखे दाने याने मारें वो फूक करारी हो मया जोत पे मारी दुश्मन से आरी बंता धारती हो मया देखो ओतारें किसकी आरती गहलो जी ने भी कुछ कमी नहीं छोड़ रखी के कभी कहें गदार निकमा कभी कहें कोरोना अर जादू गर पे किया है जाने कैसा जादू तोना है रोना मैडम उनको ना भाती रानी मा लागे साथी सी एम की कुरसी निहारती ओ मैया देखो ओतारें किसकी आरती और आखरी देखिएगा वो अब क्या करने जा रहे हैं जनसंग घर्ष करेंगे और अभी क्या बतलाएं क्या आगे वर्ष करेंगे जन्ता इतनी ना भोली भाली रोटी पलटने वाली रोटी पलटने वाली कुरसी पलट के है तारती ओ मैया देखो ओतारें किसकी आरती बोल सेरा बाली मैया की अलोग जी सर कांग्रेस के एक नेता ने दावा किया है कि भाजपा के कई नेता संपर्क में हैं और जैसे मद्द प्रदेश के दीपक जोसी कई-कई बड़े नेता बड़े भाजपा के जा रहे हैं और जिस तरह जा रहे हैं मुझे क्या लग रहा है सुनिएगा बीजेपी के घर संकट आने वाले है सब धीरे धीरे छोड़के जाने वाले है क्यों क्याते क्या हैं बाजपा तो हर जाई है अपनों के लिए ही खाई है बाहर वाले को मलाई है अंदर वाले को खटाई है इसलिए राहुल के घर पे खाट बिछाने वाले हैं सब धीरे धीरे छोड़के जाने वाले हैं सब धीरे धीरे छोड़के जाने हैं सिंधिया पे आँख लगाए थे बंगाल में इडी फसाए थे अब आपके नेता बहके हैं तुमने उनके बहकाए थे तुमने उनके बहकाए थे जो बोया वो ही काटके खाने वाले हैं और यही प्रणाम करनाटक की तस्मीर बता रही है 24 की तस्मीर लेगिन क्या ना कॉंग्रेस बहुत होशियार हो गई है बतारों पंक्तिया सुनना आप कि कॉंग्रेस गठबंधन का गोला देकर सबको भरमा रही है पी-म तो बनाएगी अपना और मेहनत नितीश कुमार से करवा रही है और नितीश जी ने क्या कहा है मुझे पी-म नहीं बनना तब पंक्तियां कहता हूं आनद लेना कौन सत्ता में आएगा नहीं आएगा ये तो किसमत का लेखा है कुछ बनने के लिए कोशिश करना तो सुना था कुछ नहीं बनने के लिए मेहनत करना पहली बार देखा है पहली बार देखा है और बता रहना भी पटनायक जी ने इंट्रेस्ट नहीं दिखाया क्यों नहीं दिखाया होगा पंक्तियां सुनना कुछ लोग अपनी बात पे कायम रहने वालों पर विश्वास जताते हैं और अगली पंक्ति आ रही है बात पसंद आ जाया तो उठा लेना कुछ लोग अपनी बात पे कायम रहने वालों पर विश्वास जताते हैं सिमरन भी दो बार पलट पलट बोलने पे पलटी थी ये तो बिना बोले ही पलट जाते हैं पलट जाते हैं और कॉंग्रेस का शाही अंदाज कम नहीं हुआ आखिर दशकों शासन का स्वाद चखा हुआ है लोगों के घर घर जाके बतियाने के लिए पार्टी ने सीम रखा हुआ है पार्टी ने सीम रखा हुआ है लेकिन एक बात तो सिद्ध हो गई के महत्व कांख्षा पूरी हर एक नहीं हो सकती है जब तक अपना स्वार्थ सिद्ध नहों विपक्ष की पार्टीयां एक नहीं हो बहुत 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 धन्यवाद बहुत आवाद लाएक कव बन सकते यहीं है कोई भी बन सकता यहीं तो हमारे देश की यहां पर डिमोकरिसी है वह डिमोकरिसी जिसको ये दबाने की कोषिश कर रहे है वह डिमोकरिसी कुछ नहीं बनने के लिए महनत कर रहा है क्यों हमारे देश में लाखों लोगों ने अपनी जान दे दी ताकि आज हम लोग खुले आसमान के नीचे स्वतंतता से बोल सके और हमें आजादी मिले उनको क्या मिला बदले में मौत तो वो किस चीज के लिए लड़ रहे थे आपक पर ये जुमलों की बारे शोरी है तो इसमें बुरा क्या है और आखिर में रहेंगे श्री कृष्ण ने भी तो कहा है कि कार ये करे जाओ फल की इच्छा मत करो अधू मत की दिशे है तो का करी ये रहें उन प्तर कुर है पूल मिल जाता है कलिए एक लाइम पढ़ना चाहूंगे एक अकेला पार्थ खड़ा है भारत वर्ष बचाने को एक अकेला पार्थ खड़ा है भारत वर्ष बचाने को सभी कौरव साथ खड़े है केवल उसे गिराने को बाकी सब पांड़ों के साथ है महाबारत आपने अच्छे से पड़ी नहीं लगता है भक्त दिन को कहें रात तो रात कहो तुम इसे बहस की तो पस्ताओगे जरूर कि सब्सक्राइब भात तो भात कहो तुम यह यह होता है चार रेनाप को समना रहेरे राजस्थान की चुरौं में क्या चला है पाइलट गहले वहाँ आपस में लड़ाई चल लई है यह करेल कौन रहा है है केवल पाइलट नहीं है कई सारे से हो रहा है फ़लाने है तो को मुम्किन है इन्हीं नारे से हो रहा है यह राजस्थान का रायता यूहीं नहीं फैला यह सब चालक जी के इसारे से हो रहा है कि हाथ की उंगलियों को बांदनी थी मुठी जब मुठी नहीं बांदी बस अंगुटे ही दिखाए हूं और प्रयोग देखना हाथ को ना सूज रहा हाथ और इसमें भी कई हाथ वालों ने ही हाथ आजमाई है गन्ने की मसीन से गुजरता है गन्ना कोई कांग्रेस के बीदे को ऐसे दिन आये हैं और पाइलट जी भी इसमें सही योग कर रहे हैं लास्ट में फसाने वाला नी बुले के आये हैं और ज्याNO है और ज्यादा जास्ता और जो चिंता कर रहे हैं बाज़पा के तरब iक सजी को चिंता नीं मुझे भी जादा कि यह दा चिंटा केंग्रेस क्या करेगीaler का अपने आप में अपन अपने हार के लिए वोता क्या है यह बार चुनाओ कोई ना कोई एक ऐसा बयान आता है कैसा स्टेटमेंट आता है वहीं से पूरा रुख परड़ जाता है तब सुनिए क्या है कि स्वाद जीत का तो सदा मेहनत से मिलता है जीत ये समोसा नहीं इडली न डोसा है कांगरेसियों ने कई बार भाजपाईयों को अपने ही हातों से लड़ू जीत का परोसा है और कयास तोड़ हवा मोड बयान वीर नया नेता उमीद है कि जरूर आपने पाला और पोसा है तयार हो रहा होगा कोई इलेक्शन से ठीक पहले भाजपा जिताउ टाइब देगा वो बयान हमें पूरा यह भरोसा है यह तो फैक्ट है कि कई बयान ऐसे आ जाते हैं जो ऑपोजिशन या बीजेपी अपने साथ अपने फिवर मिले जाती है देखिए बयान तो दोनों तरफ से होते हैं ऐसा नहीं है कि भारतिय जंता पार्टी के नेता आप उनको भुना नहीं पते अब जूट को भुनाना तो जैसे अब धाली में चला प्रधान मंत्री जी ने इतना बड़ा जूट बोला कि सोनिया गांधी जी ने रैली में जाके आपके ऐसे ऐसे कहा है कहीं पर वीडियो निया मैं चैलेंज करती हूं और हर रोज हर टीवी चैनल पर जाके मैं बोलती हूं कि कोई तो वीडियो दिखा दो त्वीट तो आपके इतना जिसमें लिखा था देखिए अब बयान की बात हो रही है ना मोदी जी ने अब मैं यह सत्ता सारी की सारी साफ हो गई राम जी के इनके सबसे बड़े आराध्य जो हम सब के आराध्य है राम जी जिनके सबसे बड़े भक्त हनुमान जी है उन्होंने बदला राम जी की उपर राजनीती करने का भी ले लिया करनाटक से शुरुवात हो गई है ऐसी पूरा देश भ देश को भी इंतजार रहेगा प्रियंका की आंधी का आजकल दोनों में competition होगी ये करनाटिका चुनों में बोला तु नहीं हो सुनाओग ये तो बयान है ये tweet नहीं था प्रियंका जी ने कहा मुझे लगता है दादी की तरह मुझे भी बड़ी जिम्मेवारी मिलने वाली है ल सदाजी एक मिनट इस बात पर बात कहूंगा कि 2018 में सबसे बड़े दल में हम उभड़े थे चाहे करनाटका हो महराश्ट्रा हो 104 भारती जंता पार्टी के आए थे कॉंग्रेस 78 थी सरकार कॉंग्रेस की बनी ऐसा नहीं है हम जीते हैंगे तब ही हमारी सरकार बनती है हमने क् इस नहीं से सीखा है लेकिन गुरू तो यहीं है ना एक बड़ा टेंड सुरू हो गया है कि चुनाव में कौन कितना फिरी दे रहा है कौन कितना फिरी दे रहा है अभी क्या है हजार रुपे दे रही थी बाज़पा सरकार यहां पर मद्ध पर देश में कांग्रेस करी हम 1500 कोई वहां पर भी यही हुआ करनाटक में भी यही हुआ बाज़पा कुछ दे रही थी उनके हमें और ज्यादा देंगे इस कूटी लैप टॉप और गैस भी मिलेगी मुफ्त लंबी होती जाती है लिश्ट ना सिमटती है लिश्ट ना सिमटती और बोट बेंक खिसका तो भटने लगी है चाती चाती नहीं भटती तो यह सौगात नहीं भटती हाँ बात है यह थाली लोटा बजाए मन की भी बात सुनी थाली लोटा भूब बजाए मन की भी बात सुनी फिर भी यह सोतन महगाई नहीं गटती हाँ पर भी यह सोतन महगाई नहीं गटती और जनता भी तो लाल ची गरल फ्रेंड हो चुकी है जनता भी तो लाल ची गरल फ्रेंड हो चुकी है बेना गिफ्ट दिये अब यह भी नहीं पटती के मुफ्त खोर तुम्हें हमें बना कर ऐसे न भरमाओ और यह चुनाव जयाद है प्यारे इससे हमें बचाओ आपके फ्री और दूसरों के फ्री में फर्क है देखिए सबसे पहली बात कि फ्री रेवडी कल्चर हमारा नहीं है इंपावर्मेंट का कल्चर है हमारा आज की तारीक में अगर असी करोड लोगों को पिछले तीन साल से अनाज दिया जा रहा है पांच किलो तो वो इसलिए नहीं कि उस अनाज की उनको जरुरत है वो इसलिए कि उनको एक मजबूत एक संबल मिले कि आपके पीछे सरकार खड़ी है कोरोना हुआ तीन महीने लोग हर चीज बंद रहा फर्स्ट वेव में सेकेंड वेव में फिर तीन महीने बंद रहा इमाजिन कि यह वो रेडी पट्री वाला जो घूम रहा है वो क्या खात है वो उसका खाना खर्चा कैसे चलता होगा उसको उने कंटिनिव कर तो यह फ्री नहीं है बस सरकार का संबल है पांच किलो में कोई अमीर नहीं बन जाता है घर अगर हम दे रहे हैं बेघरों को अभी तक सवाचार करोड़ घर दे चुके हैं पूरे देश भर में औरतों के नाम से रेजिस्ट्री हो रही है जा सोचिए घर ओन करने की फिलिंग क्या होती है कि आप घर के मालिक बन गए उस घर पर आप लोन ले सकते हो उस घर से आप विवसाय कर सकते हो चार करोड़ सवाचार करोड़ लोन अगर हमने घर दिये हैं बेघरों को घर तो यह फ्री नह अगर हमारी नीतिया इतनी खराब होती नौ साल से देश बरबाद हो गया था लोगतंत्र खतम हो गया था मीडिया गोदी मीडिया हो गई थी जैसा यह लोग कहते हैं अगर इनी केसा आप से चले तो भाईया पांचनी अर्थवेवस्था कैसे बन के जर्मनी को पीछे हचार कि कैसे बन गया है एवडिया रिकॉर्ड हमारे हां कैसे आ गया जरा बताइए तो आज तक हम एक बंदूक नहीं बनाते थे आज हम एक 47 कैसे बना रहे है आज हम हेलिकॉप्टर कैसे बना रहे है यह सवाल है कवियों निकाल लिए इसको हवाई फाहर को आगे ले जाते है अगर जूट बोलना पाप है तो आत्म विश्वास से जूट बोलना मोदी नीती है अब यह कह रहे है कि यहाँ पर आपने फ्री की बात करी इनको बड़ा दुख था यह भूल जाते है प्रदान मंतरी जी ने किस तरीके से रेवडी कल्च जाने का काम किया उनके घर पे अलग-अलग फ्रीबी स्पोर्च आने का काम किया और वादों में भी बहुत बड़ी-बड़ी बात और आपको कहां समझ आएगा जी बेरोजगारी आप लोगों ने बेरोजगारी का बजार तो लगा दिया है करनाटक में बोल रहे थे कि यह हमारे घर में राशन आ जाता है ये गोली चलाते है तो क्या उससे हमारे वहाँ पे घर में जो आटा है उसके दाम कम हो जाएंगे सिलिंडर के दाम कम हो जाएंगे इतनी फैक्टरी लग गई ये हो गई लेकिन नौकरी के लिए तो लोग आज भी घूम रहे हैं दो करोड न टैस खरीदने के लिए नॉर्मल जिंदेगी जताने के लिए भी संघर्ष करना पड़ रहा है वह गन से पेट भरा जाएगा क्या अभी आप जिस पार्टी में पहले थे सर उस पार्टी के जो राश्ट्री अध्यक्ष है आदरणी नितिश कुमार जी इस समय वो अच्छा अभी ललन सिंग जी के जो पार्टी है आपके मुख मंत्री जो रहे वो अभी भुबनेश्वर गए नवीन पतनाईक जी इसको मनाने के लिए कि वह एक प्रधान मंत्री पत का केंडिडेट मैं भी हूं इसमें भी पे जा गौर लगाया कर कीदिएगा जोंकि बहुत सारे ग के पतना से मैं नहीं पतना ओए हटना तो समर्चन बढ़ाई लेगा अचा है अरे पतना से मैं पतना से मैं नहीं पतना ओए हटना चल हटना पतना यक नहीं रपतना ओए पतना बटना हम मोदी के कायल हैं मत समझो हम पागल हैं यार आसा नहीं ने पटना पटना से नहीं मैं पटना पटना से मैं नहीं पटना प्रतीक देगी का द्रश बनाया है के यारी की सवारी मेरी गारी में नकर बेकार लटकना गठ बंधन की राह में घट नहीं जाए दूर घटना अभी दूर बहुत है दिली मत अडवा लेना खिली तुम्हारा काम है पलटना तुमारा काम है पलतना, पतना से मैं नहीं पतना, ओए पतना, चल हटना नवीन जी ने कहा कि ये अपने बिहार भवन के लिए जमीन खोजने आये हैं अब मुझे ये नहीं पता कि वो बिहार भवन के लिए जमीन खोजने आये थे, अपनी जमीन तरसने के लिए आये आये हैं जमीन को तलाशने तो प्लीज करें कोई खट पटना नाच नहीं जाने और आंगन भी तेड़ा हो तो काहे का मतकना हम तो इगनोर करेंगे फो कतना शोर करेंगे कटक वालों से ना अटकना पतना से मैं नहीं पतना पतना यक नहीं रपतना वह बड़े अधर से भी नवीन जी ने इगनोर कर दिया है इस पूरी महिम को देखे हमारा स्टांड बिल्कुल फ्लियर है कॉंग्रेस पार्टी हर उस पार्टी के साथ लड़ेगी जो देश के लिए सबसे पहले लड़ेगे जो देश में अभी अत्याचार हो रहा है तो देश में भ्रहष्टाचार हो रहा है इस बात पर मैं भी कुछ लिखके लाईऊ कि आज देश की स्थिती क्या है जोटी योजनाओं के नाम पर माया जाल बुना जा रहा है बेरुजगारी के बजार का मुनाफा बढ़ता जा रहा है महेंगाई के दलदल में आम इंसान फस्ता जा रहा है सत्ता की लालश के चकर में सरकार का रुपे से भी जादा इमान गिरता जा रहा है देश की अर्थव्यवस्था का काम तमाम है, मुद्दों की बाद दूर, जुम्लों का आलम सरयाम है धरम के नाम पर शोर सुभा शाम है, बेरुजगारी, ब्रश्टाचार है हर जगा, बड़ी बातों का ताम जाम है तो इन मुद्दों को मद्दे नजर रखते वे जो साथ मिलकर देश को सबसे पहले रखकर देश की जनता को सबसे पहले आगे रखकर साथ मिलकर लड़ना चाहेगा उन सबका स्वागत है और जो मोदी सरकार जो बार बार कहा जाता है कि हमें मोदी जी से नफरत है हमें किसी से अफरत नहीं है हमें किसी से प्रॉब्लम नहीं हमें प्यार सब देश की जनता से है और उनका हित सर्वो परे है तो देश की जनता का हित और इन मुद्दों के खिलाफ जो लड़ेगा उनके साथ हम मिलकर सरकार के लिए लड़ेंगे यह जो मीटिंग हो रहे हैं इनको हलके मतलों बहुत हलके मिले रहे हैं काम बिगड़ जाएगा भाई साब सुनिए गालोग जी सभी विपक्छी एक हुए हैं इनकी मीटिंग से डरियो यह मिलके बहुत पालेंगे तुम देखते रहे हैं अखलेस का गुसा भारी है हर दल से मिलना जारी है पटना वाले बाबुजी की पटना एक से भी यारी है एनसीपी की शिव सेना से मिलकर अच्छी तैयारी है प्लानिंग रेडी अब सारी है गठ बंदन लगता भारी है और जिसको समझ रहे हो ढुलमुल ऐसे राहुल से डरियो यह मिलके बहमत पालेंगे तुम देखते रहे हैं अंध्रा मेरे डी के सियार तूफान बनाए बैठे हैं चैन नई वाले इस्टालिन जी लुंगी को उठाए बैठे हैं इडी के सताएं बैठे हैं सब शक्ति जुटाएं बैठे हैं और यह पंग्दी कम कर देना च्छमता ऐसी माया ममता से डरियो यह मिलके बहमत पालेंगे तुम देख दे रही हो इसका इलाज है कुछ सरा आप इडी के सताएं सारे बहमत क्या हुआ है क्या कि मिलके बना लेंगे सब खालेंगे अच्छा आप चुदाव में जाते हैं और उसके बाद लड़ते हैं किस मामले में लड़िएगा क्या बोलके लड़िगा हां जी हम प्रष्टाचार का रहे थे इनोंने एडी हमारे पीछे लगा दीसले में बहम पारता है इंडिया इंडिया के पार्टी निकले हैं पैदा है करप्षिन के अनना की कमाई खाने वाले आज एक सोग्रेशन को सबके लिए इस देश में इंस्पिरेशन फोर्स सबके लिए गलत कारणों के लिए मैं बता दे रहा हूँ सर ये कॉंग्रेश की स्थिति क्या चल रही है इसमें राजस्थान पर सबकी नजर है सचिन पाइलेट अशोक गहलोत के बीच में खीचा तानी चल रही है सचिन जी ने अपना एक मोर्चा खोल लिया है अब कविता सुनिया आनन लीजिए कि लगता है अपने लिए कुर्सी का रास्ता खोज करके मानेंगे एक सचिन वो हैं जो ओपनिंग करते थे एक ये हैं जो कांगरेश का दफ्तर क्लोज करके मानेंगे कि मेरे नेता जो है वो राहुल सोनिया गांधी है तब सुनिये आप ये बयान सुनकर खड़गे जी सोचते होंगे कि जान बूज कर मुझे चिढ़ाया है क्या अगर नेता राहुल सोनिया ही है तो मुझे एकजिट पोल के फोटो के लिए अद्येक्स बनाया है क्या और एक मजे की पंक्ति आलोग सर दाली बजाईएगा आप इस पे बनाया है क्या शायद दोनों नेता अशोक जी सची जी शायद दोनों नेता बीजेपी से प्रभावित होकर मचल रहे हैं दोनों एक दूसरे के लिए ना खाऊंगा ना खाने दूंगा की थेयोरी पे चल रहे हैं इस तरह तो बना बनाया प्रेस्टीज खो जाएगा ऐसे आपसी संघर्स से विकास का तो पता नहीं पर सत्ता वापसी के सपने का ना सो जाएगा ना सो जाएगा और राजस्थान में चुनाओ है आप सोचेंगे कि विरोधियों के छक्के छुडा देंगे पर गहलोजी जादूगर हैं उन्हें अपना पत्ता साप होने का शक भी हुआ तो पार्टी का कबूतर बनाके उडा देंगे जो परिवर्तन चा रहा वो जनता बहुत गुनी होगी सोच समझ के लोगों ने अपनी सरकार चुनी होगी आप सोच रहे करनाटक ने क्यों कांग्रेश को जिता दिया क्योंकि वहां के लोगों ने सायद मन की बात सुनी होगी चार पंक्तिया आपका और सुना रहा हूं बीजेपी की खिड़की और बंद किया है फाटक को जनता ने इग्नोर किया भक्तों के हरनाटक को बहुत रहे लिया कि तुमने जोक दिया सब ताकत को फिर भी बोलो कैसे तुम हार गए करनाटक परिणाम को लेकर जो भी चुनावी राजनीती में होता है तो हारा जीत लगे जती है अटल जी कि एक कविता है ना हार में ना जीत में किंचित नहीं भैवीत में संगर्षपत पे जो मिला ये भी सही वो भी सही विससे हम तो संगश्रत हैं पिछले बार भी करनाटकान ने लोगों ने मिलके सरकार बना ली जब भी जरारते हो यही वाली कवता सुनाओं ने यह जीत में भी एक जीत में जबी में एक स्टेटमेंट आया सफाज सरकार से स्योपाद सिंग जी का चाचा जी का कि यूपी में जो मंत्री है ना उनकी इतनी भी हैसियत नहीं कि बाबू सकतियां थी कि अकेले नहीं समलती थी उनके कई बतीजे समालते थे जितने भी युवा नेता सब उनको सगा चाचा बताते थे खुद को बतीजा बताते हैं अब ऐसे ही दो बतीजे आपस में टकराए एक चौराये पे मिले उनके बीच में क्या बातचीत भी सुनिए कि तीन लड़कों को जब पूलिस ने रोका तब एक बोला आज तेरी आफ़त ही आई है चाचा जी का हूं सगा बतीजा जानता नहीं क्या बाइक भी ये खुद चाचा नहीं दिल लवाई है तो पूलिस बाला बोला अब दूसरा बतीजा अब सकतिया असली पता चलेगी तो पूल अगल वाइब दो जो चल रहा है तो मैं एक मुक्तक समाता हूं चोटा सुनिए कई बार गटबंदन बने और हर बार फेल हो जाते हैं जैसे आजकल क्या होता ना IPL पर टीम बनती हैं ऐसे हम कई लोग बनाते हैं उसमें प्लेयर और कैप्टन चुनते हैं लेकिन कोई जीता नह जानकारी में तो कोई नहीं जीतता ऐसे ही कई बार हुआ सुनिए बुआ बबुआ नहीं चलते यूथ आइकन नहीं चलता भाजपा के आगे कोई बिगटबंदन नहीं चलता बनाते हैं ये हर सीजन में टीम IPLC पर कभी प्लेयर नहीं चलते कभी कैप्टन नहीं चलता कभी प्लेयर अब प्लेयर और कैप्टन हम भी टीम बदल से हैं जल्दी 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 यह सब बॉस्टी में जा रहा है करनाटक चुनाब ने बता दिया किया जनता का क्या देश का क्या मूड है 24 का इशारा है कि सुनो सुनो भी जेपी वालो सुनो सुनो भी जेपी वालो चाहे जितना जोड लगा लो सबसे आगे होंगे राहुल गांधी अरे हमने कहा है तुम भी सुनो बहुत बरिया वालो बहुत बरिया हमने सहा है तुम भी सुनो के 24 एलेक्षन का केवल इशारा है समझो ना कमजो अच्छा इतनी जल्दी पलट हुआ आपने किसी को देखा है के 24 एलेक्षन का केवल इशारा है समझो ना कमजोर है दो दिन की सत्ता से इतने ना फूलो तुम अपने रहे दौर है लोटकर आये थे लोटकर फिर से आएंगे अब ये कर नाटका से ही करके दिखाएंगे तब भी कहा था अब भी सुनो अरे सुनो सुनो भी जेती वालो चाहे जितना जोड लगा लो सबसे आगे होंगे राहुल गांधी के सबसे पोराने हैं दलोक शाही के यूही बेखरते नहीं तपते नहीं आच मैं जो कभी सोने जैसे निखरते नहीं ना डरे थे कभी आगे भी डर न पाएंगे वक्त की आच से हम तब के निखरते जाएंगे तब भी कहा था अब भी सुनो वालो चे तो यह पोजिटिविटी कॉंग्रेस के अंदर है जो जो तो लगाया काफी लगाना भी चाहिए पता मान रहे का कि पहले से जोर ही नहीं लगाते ते अब लगाने लगे लेकिन वो जो अब जो उस जोर का ये इस बार वैसा रिजल्ट क्यों नहीं देखी ऐसा है कि पिछले बार भी मैंने कहा कि सबसे बड़ी पार्टी हम लोग बने थे लेकिन सरकार इन लोग ने बना ली उसके एक साल के बाद लोग चुना हुए हमारा 38 परसेंट से वोट चला गए 51 परसेंट 28 में से 26 हम ले गए बाकी लोग टाप सार उमीद थी कि शायद इनकी बन जाएगी जो मैं बात पर क्लियर हूँ जब जो चीज होनी नहीं है उसमें बात पर चर्चाई क्या करने यह लपेटे में नेता जी कारकरम है और आप प्रताब फोजदार से उत्तर प्रदेश के निकाय चुनावों के परणाम सुनी है साइकल की किल किल सपा पर रह गई योगी जी निकाल साइकल की साही ले गई और उसके हैंडल पर तांगा है कमंडल मित्र और उसके हैंडल पर तांगा है कमंडल केरियर पर बिठाके बावा गाय ले गई हाँ अधाँ पाजी वक्ति वाल है कमंडल पंप हाती हाथ हाथ मलते रहे हैंड पंप हाती हाथ हाथ मलते रहे जोरजार जीत करके बाई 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 ले गए जोरजार जीत करके और अब ताजिदा ना जोरजार जीत करके बाई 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 ले गए और लगता है 24 में ऐसे ही जीतेंगे ये लगता है चौबीस में ऐसे ही जीतेंगे यह जैसे अब जीत करके निकाह ले गए अब बढ़िया अब बढ़िया अब यह चंद भी मुझसे चिड़ कर बोला बंद करो यह लिखना और जिन पर लिखते उनका खुद ही बंद हो गया देखना अब पीछे क्या हुआ आपने देखा होगा कि बीजेपी के बहुत सारे भाषन आपको सुनने को मिले होंगे उनको जरक ध्यान से उसकी समीक्षा कीजिए तो आप क्या पाएंगे बीजेपी के भाषनों में क्या होता है वही कविता सुनना अब बीजेपी के भाषन में क्या होता है इतिहास की बात विपक्ष पर आरोप बयानों पर हाई हाई खुशहाली का वादा जैसे कोई चिप्स का पेकेट हो काम की चीज कम और हवा सबसे ज़्यादा हाँ हवा सबसे ज़्यादा ठीक है राजनीती है गर्म तवे पर दो रोटियां फालतू भी सेख लीजिए सस्ते डाटा की चर्चा तो हो गई अब महंगा दूद तेल आटा भी देख लीजिए पर फुरसत कहां होगी जीत के तरीके खोजने में लगे होंगे 24 वाले चुनाओं के लिए राइमिंग वर्ड्स वाले नए नारे सोचने में लगे होंगे यह तुख बंदी सोचने में लगे होंगे क्योंकि अच्छे दिनों वाली गठरी अब खोल नहीं सकते पर पुराने नारों में से एक भी नारा दोवारा बोल नहीं सकते तो बारा बोल नहीं सकते हैं और रहा सवाल बार बार क्या कहते हैं तो जनता हमको क्यों जिता रही है तो हम कैसे जीत रहे हैं तो उस पे कहता हूं रहा सवाल बार-बार जीतने का तो कमल कोई अपने आप नहीं खिल रहा है बस कोई विकल्प तैयार होने तक टेम्परोरी बेनिफिट मिल रहा है क्या बात बढ़ी आप कवी सहाब कि सुक्रार रोखती है कोई विकल्प नहीं है मतलब आपने जीरो कर दी आयार कॉंग्रेस पाटी एसारे विपक्ष को एसी तो करते हैं कांग्रेस वाले यहिए यहीए नारा ऐसा है ना जिसको आप भी मरते वक्त तक लेते जाएंगे और मै रबने भी खूब जोडी बनाई है जनाब मोदी भिला जवाब है योगी भिला जवाब और देखो पहले तो गाली काफी फिर मांगते हैं माफी सत्ता के बन के रोगी हर बार हार भोगी मुश्किल बहुत ही होगी मोदी के बादी होगी मोदी के बादी होगी ब्रष्टों के हाल होगे फिर जादा और खराब मोदी बिला जबाब है योगी बिला जबाब और कांग्रेश क्या किये अपनी सुना न पाए मुद्दे भुना न पाए जब जब जुबान भटकी मोदी से खाई पटकी इसलिए 24 का पल खिलेगा भगवे का दल खिलेगा भारत अटल खिलेगा फिर से कमल खिलेगा फिर से कमल खिलेगा फिर से कमल खिलेगा और यह जो ना गठ बंधन गठ बंधनों के मुख से हाए गठ बंधनों के मुख से हट जाएंगे नकाब मोदी भीला जवाब है योगी भीला जवाब और यही प्रणाम हुआ कि उत्तर पुदेश में निकाय चुनाओ योगी जी जीत गई और उसके बात क्या हुआ? सुनो विपक्षी अब जिद छोड़ो सुनो विपक्षी अब जिद छोड़ो मालो मेरी बात यूपी की जनता है योगी बाबा के साथ कब से बीमार बैठा हाती बेचैन है अपने पहियों में उलजी साइकिल की चैन है अब केवल कोस ना ही इन सब का काम है जनता के हौटों पे तो जैजै श्रीराम है राहुल जी भी घूम रहे है अरे राहुल जी भी घूम रहे है लेकर खाली हाथ यूपी की जनता है योगी बाबा के साथ तो बाबा करते क्या है होता इलाज अब तो गुंडों का रोज है बाबा के पास में हर दम बुल्डो जर्डोज है और तुमके वल माफिया के मरने पे चीख लो कैसे सरकार चलाते बाबा से सीख लो चौबिस में फिर करेगी जनता और चौबिस में फिर करेगी जनता वोटों की बरसाथ यूपी की जनता है योगी बाबा के साथ बाबा धन्यवाद शुक्रिया कि स्टंपिंग के चांस हैं समहाल कर खेलिएगा लांगी नहीं जाए ऐसी क्रीज की जरूरत है करना स्टोर सीखो अपने नेताओं को अपने नेताओं को गैरों से भी जादा अब निज की जरूरत है बोशिंग मशीन के भरोसे मत बैठो अब 24 में बाज़पा को फिरिज की जरूरत है ऐसी लोग सवा है यूपी में कांग्रेश का ना पूछो किस पार गए हैं आये थे चौथे नंबर पे वैसे ही इस बार गए हैं ये कंडीशन है इनकी मत पूछो तो अच्छा है कल रात में सपना देखा था उसमें भी यहार गए कर मतर क्यूंश टेखां को रहे हैं कि आपया सकत मिली जी का अपमान किया करनाटक में जवाब मिला और बजरंग बली जी किसके सबसे भड़क भक्त है रामलला के हैा न अब उसके बाद अगला जवाब राम देंगे और उत्तर प्रदेश से आएगा तो देखते जाए करनाटक से शुरुवात हुई है उत्तर प्रदेश पे जाएगी कॉंग्रेस की मेमरी ऐसी हो गई है कि यूपी का फुल फॉर्म भूल गया आप कहा रहें कि लोग सभाजी तेंगे राम भगवान का अपमान किया त प्यार महबत की बात से सुरू करूंगा और मुझे आलोग जी से बहुत प्यार है और मेरी बात भी मानते हैं पिछले बार जब वो आए थे जेडी उसे तो मैंने का आप जल्दी भाजपा में जाने वाले और वो चले गई तो यह कह रहा हूं सर आलोग जी यह कह रहे थे क् मैंने कि यारब वो ही जगह ऐसी है कैसी हर आदमी को पता होता है अपने कर्मों का बरना गंगा में भीड़ ऐसी थोड़ी होती है अच्छा है अच्छा है अलोग जी गेंड विचार मुद्राम चले हैं मैं खोल देता हूं इसके के कल योग में बाजपा का रामरा जी आया है अच्छा है पिटने को चूज एक डौन कर लीजिए और धरती का निरीय प्राणी खुद को समझिये मांगते विकारी वाली टौन कर लीजिए के आख बंद करो यहां कुछ नहीं देखना है आख बंद करो यहां कुछ नहीं देखना है बोल यह भी नहीं पूरा मौन कर लीजिए और जेल नहीं जाना है तो फटा फट बीजेअपी जोर्णा हरे ग्यानर कर ले ere अध्या मौन खुच ए एक ही जर्णायए यह कैसी के घूटा लो की बैतरनी से पार लगाने वाला और यही सुरक्षा का बच्चा है प्यारे जान बचाने वाला आप तो खुद डॉक्टर हैं मैं वही कह रहा हूं कि अब थोड़ा इंका इलाज करते हैं यह सुदीब से बोलते हैं करने के लिए आपने भाई सब मैं एक खतम कर लूँ आपने कहा कि यहां पर आके बिलकुल चुप हो जाई है है ना मुझे तो बोलने के लिए लाया गया है तो चुब भी नहीं आपने कहा एक डॉन चूस कर लीजिए आप देखिए देश भर में कितने डॉन चूस कर लिए हमारी पाटी ने कहां से कहां चले गया उत्तर प्रदेश बिहार अब बिहार तो अगरवडा रहा है उसको भ अब घुटालों में बचना हो तो यहां आ जाईए घुटाले वाले तो जपनी जगर पे जा रहे हैं जेछिए यहां कहा कोई आरहा रहा गोटाले वाला अब इसके आगे जंता को तैक करने दीजिये एक बेरोजगार की चंता आप भी कर लीजिए वह बिचाय सचिन पाईल उनको कम से कम एक छोटी मुटी रेवरी दे दे थे तो कम से कम इस लेवल पर ना आते वो मैं सुनाता हूँ एक आरती सुना देता हूँ तो नो गुरूली आरती गाते हैं आप अमारे भी कम होंगे ओ पाइलट बोले जनावे आली गहलोत लेकर थाली किसकी उतारें देखो आरती हो मैया भाती वे रोधी उने पारती उनका बयान है कि गहलो जी किसको ज़्यादा मान सम्मान देते हैं सोनिया जी को दे रहे हैं अब सुन्दरा जी को बेगाने अपने लगते हैं और अपने बेगाने जिसको छपन भोग थे मिलने मिले न सूखे दाने याने मारें वो फूक करारी हो मैया जो तपे मारी दुश्मन से आरी बनता धारती हो मैया देखो ओतारें किसकी आरिश्वामुचे सुनना गहलो जी ने भी कुछ कमी नहीं छोड़ रखी के कभी कहें गदार निकमा कभी कहें कोरोना अर जादू गर पे किया है जाने कैसा जादू तोना है रोना मैदम उनको ना भाती रानी मा लागे साथी सी एम की कुरसी नहारती ओ मैया देखो ओतारें किसकी आरिश्वामुचे और आखरी देखिएगा वो अब क्या करने जा रहे हैं जनसंग घर्ष करेंगे और अभी क्या बतलाएं क्या आगे वर्ष करेंगे जन्ता इतनी ना भोली भाली रोटी पलटने वाली रोटी पलटने वाली कुरसी पलट के है तारिश्वामुचे देखो उतारें किसकी आरे की बोल सेरा बाली मया की आलोग जी सर कांग्रेस के एक नेता ने दावा किया है कि भाजपा के कई नेता संपर्क में है अजयसे मद्दपर्देश के दीपक जोसी कई बड़े नेता बड़े भाजपा के जा रहे हैं और जिसतरे जा रहे हैं मुझे क्या लग रहा है सुनिएगा कि बीजेपी के घर संकट आने वाले हैं बीजेपी के घर संकट आने वाले हैं सब धीरे धीरे छोड़ के जाने वाले हैं क्यों कि बाजपा तो हर जाई है अपनों के लिए ही खाई है बाहर वाले को मलाई है अंदर वाले को खटाई है इसलिए राहुल के घर पे खाट बिछाने वाले हैं सब धीरे धीरे छोड़ के जाने वाले हैं सब दीरे दीरे छोड़के जाने और ये सब होता क्यों है बाजबा को भी देखना चाहिए सिंधिया पे आँख लगाए थे बंगाल में इडी फसाए थे अब आपके नेता बहके हैं तुमने उनके बहकाए थे तुमने उनके बहकाए थे जो बोया वो ही काटके खाने वाले हैं सब दीरे दीरे छोड़के जाने और यही प्रणाम करनाटक की तस्वीर बता रही है 24 की तस्वीर लेगिन क्या है ना कॉंग्रेस बहुत होशियार हो गई है साब कैसे होशियार हो गई है बतारों पंक्तिया सुनना के कॉंग्रेस गठबंधन का गोला देकर सबको भरमा रही है पी-म तो बनाईगी अपना और मेहनत निती इसकुमार से करवा रही है और निती इसकुमार से कर मुझे PM नहीं बनना, तब पंक्तियां कहता हूँ आनन लेना, कौन सत्ता में आएगा, नहीं आएगा, यह तो किसमत का लेखा है, कुछ बनने के लिए कोशिश करना तो सुना था, कुछ नहीं बनने के लिए मेहनत करना पहली बार देखा है, तटाय, तर्सक्ता राजी हो, या पंक्तियां सुनना, कुछ लोग अपनी बात पे कायम रहने वालों पर विश्वास जताते हैं, और अगली पंक्ति आ रही है, बात पसंद आजा तो उठा लेना, कुछ लोग अपनी बात पे कायम रहने वालों पर विश्वास जताते हैं, सिमरन भी दो बार पलट पलट बोलन पे पल्टी थी ये तो बिना बोले ही पलड जाते हैं और कॉंग्रेस का शाही अंदाज कम नहीं हुआ आखिर दशकों शासन का स्वाद चखा हुआ है लोगों के घर घर जाके बतियाने के लिए पार्टी ने पार्टी नें सीएम रखा वगा है लेकिन एक बात तो सिद्ध हो गई कि महत्त्य कांगशा पूरी हर एक नहीं हो सकती है जब तक अपना स्वार्ठ सिद्ध नहों, विपकष की पार्टीयं एक नहीं था करै hour बहुत बहुत दन्यवाद बहुत आता बाद नितिश जी पीम बन सकते हैं या नीश इस देश में कोई भी प्रधान मंतरी बन सकता है। मेहनत कर रहा है क्यों हमारे देश में लाखों लोगों ने अपनी जान दे दी ताकि आज हम लोग खुले आसमान के नीचे स्वतंतता से बोल सके और हमें आजादी मिले उनको क्या मिला बदले में मौत तो वो किस चीज के लिए लड़ रहे थे आपके और हमारे आने वाली पी और आखिर में एक बात बहुंगी श्री कृष्ण ने भी तो कहा है कि कार या करे जाओ फल की इच्छा मत करो तो कामकारी नहीं रहे हैं कि कंता सुपी रहे हैं तर प्ल मिल जाता है पूल मिल जाता है करिए एक लाइम पढ़ना चाहूंगी एक अकेला पार्थ खड़ा है भारत वर्ष बचाने को सभी कौरव साथ खड़े है केवल उसे गिराने को बात था दूसरी पार्टियों में खड़े है कौरव की तो भारती जंता पार्टी की पार्टी है कौरवों की बाकी पार्टी के साथ है महावारत आपने अच्छे से पड़ी नहीं का। मेरी हुआ बsten को कहें रात तो रात कहो तुम धुलत बहेश की तो पस्ताओगे जरूर कि सब्जी को कहे भात तो भात कहो तुम यह होता है चार रैनाप को और सुना रहे हैं राजे स्थान की चुनाओं में क्या चला है पाइलट गए